तो इस कहानी की शुरुआत एक वॉर से होती है। ये वॉर किसी क्लैन के बीच नहीं हो रही थी, बल्कि ये लड़ाई सिर्फ एक लड़के की थी। वो यहाँ सेवन ग्रेट नेशन से अकेले लड़ रहा था। इस लड़ाई को आज करीबन तीन दिन हो चुके हैं। इस लड़ाई के दौरान उस लड़के ने अकेले ही तकरीबन 20 लाख लोगों को खत्म कर दिया है, लेकिन अभी तक वो हारा नहीं है। आज इस लड़ाई को तीसरा दिन था। सभी वॉरियर्स डरे हुए थे क्योंकि उन्हें नहीं लग रहा था कि वो उस लड़के को हरा पाएंगे, मगर किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था, क्योंकि लड़ाई के दौरान अचानक से एक वॉरियर अपना खंजर उस लड़के को मार देता है, जिसकी वजह से अब वो लड़का लड़ने की हालत में नहीं था। वैसे यही इस कहानी का मेन कैरेक्टर यूचे है, जिसे अब इतनी चोट लग चुकी थी कि वो लड़ नहीं सकता। वैसे ये लड़ाई सिर्फ एक पिल के लिए हो रही थी। इस पिल को हेवनली पॉइजनस पर्ल कहा जाता है। ये पर्ल यूनचे को उसके मास्टर ने दी थी, जो कि उसके ग्रैंडफादर थे, पर उन्हें इन लोगों ने मार दिया। साथ ही युनचे जिस लड़की से प्यार करता था उसे भी इन लोगों ने नहीं छोड़ा। अभी ये लोग युनचे पर हमला करने वाले थे, मगर इतने में ही युनचे अपनी एनर्जी को रिलीज करता है। लेकिन अब युनचे और लड़ने की हालत में नहीं था। वो जानता था कि वो अगर ऐसे ही लड़ता रहा तो वो हेवनली पॉइजनस पर्ल को प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। साथ ही यहाँ और भी लोग आते जा रहे थे। ये देखते हुए यूचे वहाँ उस पहाड़ से नीचे खाई में कूदने का फैसला करता है। यहाँ कूदते वक्त उसने हेवनली पॉइजनस पर्ल को खा लिया था, जिससे वो किसी को ना मिले। अभी एक सेकंड के लिए यूचे को लगता है कि वो अब नहीं बचेगा, लेकिन इतने में ही उसके गले में एक आर्टिफैक्ट एक्टिवेट हो जाता है और अचानक से उसकी सोल को वहाँ से टेलीपोर्ट कर देता है। अब जब यूचे की आंख खुलती है तो वो किसी अनजानी जगह पर था। वैसे यूचे अभी इस जगह को पहचान नहीं पा रहा था, लेकिन तभी वो अपने सामने एक लड़की को देखता है। हमें जानने को मिलता है कि ये लड़की असल में यूचे की आंटी है और उसका नाम लिंसी है। यहाँ अभी यूचे को कुछ भी समझ नहीं आता क्योंकि उसने उस लड़की को कभी देखा तक नहीं था। पर तभी लिंसी बताती है कि आज यूचे की शादी होने वाली है, लेकिन सुबह खाना खाते हुए वो अचानक से बेहोश हो गया, जिस वजह से वो सभी उसकी चिंता कर रहे थे। यूचे हैरान था, वो तुरंत उठकर बैठ जाता है, लेकिन तभी अचानक से उसे अपने सोल सी के अंदर वो सारी मेमोरीज दिखना चालू होती हैं जो कि अभी उसकी करंट बॉडी की है। असल में यूचे किसी और की बॉडी में आ चुका है, क्योंकि जिस टाइम यूचे की डेथ हुई थी तब इस वाली बॉडी की भी डेथ हुई थी। वैसे यूचे को पता लगा था कि उसके पास अभी भी हेवनली पॉइजनस पर्ल की पावर्स है। उसे जानने को मिलता है कि इस लाइफ में उसके पेरेंट्स नहीं है, उसे उसके ग्रैंडफादर ने ही पाला है, उन्होंने ही उसका ख्याल रखा है। लेकिन बचपन में ही यूचे की मिस्टिक वेन्स डिस्ट्रॉय हो गई थी। असल में मिस्टिक वेन्स एक प्रॉपर्टी होती है जिसके थ्रू कल्टीवेटर्स कल्टीवेशन कर पाते हैं। मिस्टिक वेन्स के डिस्ट्रॉय होने से अब यूचे कल्टीवेशन नहीं कर सकता।
अब ये बात जानकर यूचे बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया था। साथ ही वो उतना ही दुखी भी था क्योंकि अब वो कल्टीवेशन नहीं कर सकता। साथ ही पिछली लाइफ की जो पर उसके पास थी वो भी अब उसके पास नहीं है। बस अभी एक चीज की उसे खुशी थी कि उसके पास अब भी हेवनली पॉइजनस पर्ल है जो कि अब उसके सोल सी के साथ भी कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ हमें ये भी जानने को मिलता है कि असल में यूचे को इस लाइफ में किसी ने पॉइजन दे दिया था, जिस वजह से यहाँ भी उसकी सेम टाइम पर डेथ हुई थी। अभी उसे नहीं पता कि उसे ये पॉइजन किसने दिया था। अब जब उसे ये सब समझ आ रहा था तभी वहाँ पर उसके ग्रैंडफादर आते हैं। वो यूचे को ठीक देखकर बहुत ज्यादा खुश थे। वैसे वो यूचे से तैयार होकर नीचे आने को कहते हैं। यहाँ यूचे भले ही उनसे पहली बार मिल रहा है, लेकिन उसे इनकी फीलिंग अच्छी तरह पता है और साथ ही वो ये भी जानता है कि उसके बेहोश होने के बाद उसके ग्रैंडफादर को उसकी कितनी चिंता हो रही थी। अब इस वजह से वो उनसे कहता है कि आपको आज से मेरी चिंता करने की जरूरत नहीं, मैं जानता हूँ कि आपने बचपन से मेरा कितना ख्याल रखा है, लेकिन अब मेरी बारी है, अब से मैं आपका ख्याल रखूंगा। ये बात सुनकर यूचे के ग्रैंडफादर तो बहुत ही ज्यादा हैरान हो गए थे क्योंकि यूचे का बर्ताव पहले जैसा था। उसके हिसाब से वो 180 डिग्री में बात कर रहा है। वो कह रहे थे कि फाइनली तुम बड़े हो ही गए। वैसे इसके बाद वो लिंजी से यूचे को तैयार करने को कहकर वहां से चले गए थे। यहाँ लिंजी उसे तैयार करते हुए कहती है कि अब तो तुम्हारी शादी भी होने वाली है, उसके बाद तो तुम हमें भूल ही जाओगे। लेकिन इस पर यूचे कहता है कि चिंता मत कीजिए, मैं आप दोनों को कभी नहीं भूलने वाला और वैसे भी मैं कहीं और जा थोड़ी ना रहा हूँ। वैसे अब यहाँ से सीन चेंज होता है। हम देखते हैं कि अब वो लोग वहाँ से निकलने लगे थे। यहाँ पर अभी बहुत सारे सोल्जर्स भी थे क्योंकि यूचे के ग्रैंडफादर इस स्मॉल जियाओ सेक्ट के थर्ड ग्रेट एल्डर हैं। यहाँ अभी बहुत सारे लोग थे। तभी यूचे को एक घोस्ट दिखता है। अब उसे उसी पर बैठकर जाना था, लेकिन अब वो उस पर बैठता है तो नीचे गिर जाता है। वो हैरान था कि इस लाइफ में उसकी बॉडी कितनी ज्यादा वीक है। अब तभी वहाँ पर एक लड़का आता है जिसका नाम यू लॉन्ग है और इसे यूचे का कजन ब्रदर कह सकते हैं क्योंकि ये स्मॉल जियाओ सेक्ट के फर्स्ट ग्रेट एल्डर का बेटा है। यहाँ यू लॉन्ग अभी यूचे से मिलने आया था। वैसे तो यूचे को याद आ गया था कि यही वो लड़का है जिसने उसे जहर देकर मारने की कोशिश की थी क्योंकि ये यूचे से जलता है, लेकिन फिर भी यूचे यहाँ उससे अच्छे से बात करने का नाटक करता है। यू लॉन्ग के जेलस फील होने का बस एक कारण है। असल में यूचे की शादी इस पूरे सेक्ट के सबसे सुंदर लड़की से होने वाली है। वैसे अब जब ये लोग यहाँ से निकल जाते हैं तब यू लॉन्ग अपने साथी पर गुस्सा करता है क्योंकि उसके साथी ने ही यूचे को जहर दिया था और ये जहर इतना बेकार था कि यूचे को मार नहीं पाया। वैसे इसके बाद यहाँ से सीन चेंज होता है। हम देखते हैं कि यूचे और बाकी सभी अब सिटी से होते हुए जा रहे थे।
यहाँ सभी यूजे को देखकर हैरान थे। लड़के सोच रहे थे कि आखिर इस बेवकूफ से लड़की की शादी किंग यू के साथ कैसे हो सकती है, पर अभी बाकी लड़कियां सोच रही थी कि यूजे कितना हैंडसम है। अब हमें जानने को मिलता है कि क्विंग यू जिससे यूजे की शादी हो रही है, असल में यूजे के ग्रैंडफादर ने उसकी जान बचाई थी। इसी वजह से क्विंग यू इस चीज का एहसान चुकाने के लिए यूजे से शादी कर रही है। तभी हम देखते हैं कि अचानक से इनके सामने एक एलिफेंट बीस्ट आ जाता है, जो कि उस सिटी के एक बहुत ही अमीर आदमी का पेट है। वो अमीर आदमी भी नहीं चाहता था कि यूजे की शादी क्विंग यू के साथ हो। इसी वजह से वो शादी में रुकावट खड़ी करने के लिए अपने पेट को यहाँ लेकर आया है। अब सभी लोग उस जायंट एलिफेंट से डर रहे थे, पर यहाँ यूजे सबसे आगे खड़े होते हुए अभी बिल्कुल नहीं डरा था। अब यूजे अकेला ही आगे बढ़ता है और अपने घोड़े की आंखों के सामने एक रुमाल रख देता है, जिसे वो घोड़ा उस बीस्ट को देखकर डरे ना। यहाँ पासा बिल्कुल उल्टा पड़ गया था, क्योंकि जब वो आदमी अपने एलिफेंट बीस्ट को यूजे की तरफ भेजता है तो वो एलिफेंट ही यूजे से डरते हुए पीछे आने लगा था। असल में उस एलिफेंट को यूजे के अंदर वही हमारा पुराना यूजे दिखाई दे रहा है, लेकिन अपनी बेइज्जती होते दे वो आदमी अपने पेट को मारते हुए आगे बढ़ने को कहता है, जिसके बाद वो एलिफेंट सीधा यूजे पर हमला करने लगा था। अब यूजे भी पूरी तरह तैयार था। उसने अपने हेवनली पॉइजनस पर्ल की एनर्जी को एक्टिवेट भी कर लिया था और अब हमें हेवनली पॉइजनस पर्ल की असली पार्ट देखने को मिलने ही वाली थी। लेकिन इतने में वहाँ एक दूसरा लड़का आ जाता है जिसने उस एलिफेंट बीस्ट को बड़े ही आराम से रोक लिया था। इस लड़के का नाम युआन बाओ है। असल में ये क्विंग यू का भाई है और अभी ये यूजे को लेने आया था, क्योंकि यूजे और बाकी सभी ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके हैं। अब युआन बाओ यूजे और उस घोड़े को अपने हाथ पर उठाकर ले जाता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि यूजे और क्विंग यू की शादी हो चुकी है और आज इनकी पहली नाइट थी। अब यूजे कमरे में जाता है तो यहाँ पर आकर उसके सामने क्विंग यू दिखती है। वो एक दूसरे से पहली बार मिल रहे हैं। अब यूजे आगे बढ़कर क्विंग यू को टच करने ही वाला था, पर तभी क्विंग यू तुरंत ही अपनी पार से उसके हाथ को जमा देती है, क्योंकि उसके पास आइस एलिमेंट की पास है। यूजे ये देखकर समझ चुका था कि क्विंग यू लेवल टेन पर है। साथ ही हमें ये जानने को मिलता है कि क्विंग यू असल में आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस की एक डिसाइपल बनने वाली है। अभी क्विंग यू तो ये देखकर शौक थी कि यूजे को आखिर इतनी ज्यादा चीजें कैसे पता, क्योंकि उसने तो यूजे के बारे में सुना था कि वो कुछ करता धरता नहीं है, बल्कि वो एक बहुत आलसी लड़का है और आवारागर्दी करता है। अब यूजे फिर क्विंग यू के पास आते हुए कह रहा था कि तुम्हें और भी कई चीजें नहीं पता, क्या तुम जानना चाहोगे? पर क्विंग यू फिर से उसे दूर कर देती है और यूजे को भी डर लग रहा था क्योंकि क्विंग यू सच में ताकतवर है। क्विंग यू उससे कहती है कि वो आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस की डिसाइपल है, इस वजह से उसे फिजिकल रिलेशनशिप बनाने की परमिशन नहीं है। ये बात सुनकर यूजे हैरान था। वो कहता है कि इसका मतलब हम हमेशा ऐसे ही रहेंगे। इस पर क्विंग्यू कहती है कि हमेशा नहीं, क्योंकि वो एक महीने बाद यहाँ से आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस जाने वाली है और फिर वो लौट कर भी नहीं आएगी। अब यूजे ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया था, पर हिसाब से अभी एक महीने का समय बहुत है क्विंग्यू को अपने प्यार में डालने के लिए। वैसे अभी तो यूजे को वहाँ से बाहर जाना था क्योंकि उसे यहाँ पर बोर बोर सा लग रहा था। अब जब वो बाहर आता है तो अचानक से आसमान से एक स्टार वहाँ उसके सामने वाली पहाड़ी पर गिर जाता है। यहाँ यूजे के पास कोई काम धंधा तो था नहीं, इस वजह से वो तुरंत ही उस तरफ निकल पड़ता है देखने के लिए कि आखिर वो क्या चीज है। वैसे इस तरह अभी क्विंग्यू के पास आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस से एक मास्टर आती है जो कि उसे यहाँ से ले जाने के लिए आई थी, पर क्विंग्यू उसे मना करते हुए कहती है कि उसने अभी अभी शादी की है, इस वजह से वो एक महीने तक यहाँ से नहीं जा सकती, क्योंकि ऐसा करने से यूजे के ग्रैंडफादर को बहुत बुरा लगेगा, इसलिए अब वो एक महीने का टाइम मांगती है, जिस पर उसकी मास्टर उसे हाँ करके वहाँ से चली जाती है। अब अगले सीन में हम यूजे को देखते हैं जो उस पहाड़ी पर आता है और उसे वहाँ बहुत सारी ऐसी मेडिसिन्स मिलती हैं जो कि बहुत रेयर हैं। नॉर्मली शायद किसी को इनके बारे में पता नहीं, इस वजह से इन्हें कोई लेकर नहीं गया। वैसे अब तभी उसे सामने एक लड़की दिखती है। असल में वो जो टूटा तारा था वो यही थी। अब इसकी बॉडी से कुछ ब्लैक फ्लेम्स निकल रही थी। यूजी उसके पास आता है और हमें जानने को मिलता है कि इसका नाम जास्मीन है। अभी यूजे जब उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है तो अचानक से यूजे की हेवनली पावर एक्टिवेट हो जाती है और उस ब्लैक ऑरा को खींचने लगती है और अब कुछ ही देर में इससे वो लड़की ठीक हो गई थी। वो जैसे ही होश में आती है तो उसे पता चल जाता है कि यूजे के पास हेवनली पॉइजनस पर्ल है। ये बात पता चलते ही वो बहुत ही ज्यादा शौक थी, पर अब वो तुरंत ही यूजे के हाथ पर बाइट करती है और खून पीने लगती है। अब अचानक से जैस्मिन सीधा ही यूजे के सोल सी के अंदर आ गई थी। यहाँ यूजे को समझ नहीं आ रहा था कि वो उसके सोल सी में कैसे आ गई, लेकिन अब तभी वहाँ पर लिंसी आ जाती है। वो थोड़ा अकेला फील कर रही थी, इसलिए वो यहाँ ऐसे ही आई थी। पर अब वो यूजे को यहाँ देखती है तो उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जिस पर यूजे कहता है कि कुछ नहीं, मैं तो बस ऐसे ही यहाँ घूमने आया था। लेकिन यहाँ लिंसी को लगता है कि शायद उसे क्विंग्यू ने घर से निकाल दिया है। वैसे अब वो दोनों बैठकर बातें कर रहे थे, पर तभी वहाँ पर क्विंग्यू आती है और वो उन्हें देख लेती है। अब अगले दिन जब यूजे की नींद खुलती है तो वो उसी पहाड़ी पर था। यहाँ उसके पास में लिंजी सो रही थी और अभी उन्होंने कंबल ओढ़ रखा था जो कि असल में उन्हें क्विंग्यू ने उड़ाया है। अब इस चीज से यूजे बहुत टेंशन में आ गया था। उसे लग रहा था कि कहीं क्विंग्यू कुछ गलत ना समझ ले। वैसे अब वो वापस जब घर आता है तो क्विंग्यू को बुलाता है, क्योंकि आज उन दोनों को ही यूजे के ग्रैंडफादर से मिलने जाना है।
आज उनकी शादी के बाद का पहला दिन है, जिस वजह से उन्हें आज खाना उनके साथ ही खाना है। यहाँ क्विंग्यू बहुत ज्यादा अच्छे से तैयार हुई थी। वैसे यूजे भी कुछ कम नहीं लग रहा था। वैसे अब ये दोनों वहाँ पहुँचते हैं और खाना खाते हैं। अभी क्विंग्यू ऐसा दिखा रही थी जैसे वो दोनों ही बहुत खुश हैं, पर यूजे यहाँ इसी मौके का फायदा उठाता है और क्विंग्यू के कंधे पर टच करता है। अब क्विंग्यू को इस चीज का बहुत गुस्सा आ गया था। वो तुरंत ही वहाँ यूचे का हाथ जमा देती है, पर यहाँ ग्रैंडपा ने ये सब नहीं देखा था। वैसे अब ये बात यहीं खत्म नहीं होती, क्योंकि घर आने के बाद भी वो यूजे पर बहुत गुस्सा करती है और कहने लगती है कि तुमने बहुत बड़ी गलती की है। अब यूजे माफी मांगता है और कहता है कि वो बस उसके ग्रैंडफादर को दिखाने के लिए ऐसा कर रहा था। कुछ देर माफी मांगने के बाद अब क्विंग्यू उसे माफ कर देती है और अपनी कल्टीवेशन करने में बिजी हो जाती है, पर यूजे उसके पास आकर उसे ही देख रहा था। इस पर वो पूछती है कि अब क्या हुआ, तो इस पर यूजे बताना चालू करता है कि उसने जब कल क्विंग्यू की नर्व्स चेक की थी तो उसे पता चला था कि क्विंग्यू को एक बीमारी है। अब ये बात सुनकर क्विंग्यू हैरान थी क्योंकि उसने इस बीमारी के बारे में किसी को नहीं बताया है। यूजे उसे उसकी बीमारी के बारे में इतनी डिटेल में बताता है जितना क्विंग्यू को खुद भी नहीं पता था। यहाँ यूजे ये भी कहता है कि अगर क्विंग्यू ये परमिशन दे तो वो उसका इलाज भी कर सकता है। यहाँ यूजे की इतनी नॉलेज और कॉन्फिडेंस को देखकर क्विंग्यू उसे परमिशन दे देती है। अब यूजे उसके हाथ पर प्रेजेंट एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पर कुछ नीडल्स अप्लाई करता है, जिसके बाद अचानक से क्विंग्यू की बॉडी में वो कल्टीवेशन एनर्जी सही तरह से फ्लो होने लगी थी। साथ ही इस प्रोसेस के बाद अब वो बहुत फ्रीली कल्टीवेशन कर पा रही थी। अब यूजे उसे बताता है कि इससे हम थोड़े बड़े लेवल पर भी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए क्विंग्यू को अपने कुछ कपड़े उतारने होंगे, क्योंकि इस बार यूजे को और भी कई नीडल्स लगानी होंगी जो कि क्विंग्यू की लगभग पूरी बॉडी पर लगेंगी। वैसे थोड़ा सोचकर क्विंग्यू भी हाँ कर देती है। अब यूजे उसकी पूरी बॉडी पर नीडल्स लगाना शुरू करता है, लेकिन लास्ट में ये प्रोसेस काम कर जाती है और अब क्विंग्यू बहुत ज्यादा हैरान थे कि आखिर यूजे को इतनी अच्छी मेडिकल स्किल्स कैसे आती हैं, क्योंकि यहाँ क्विंग्यू समझ गई थी कि यूजे की वजह से उसके कुछ मेरिडियन पॉइंट्स अनलॉक हो चुके हैं जो कि उसे आगे कल्टीवेशन में लाइफ टाइम हेल्प करेंगे। यूजे उससे कहता है कि वो और भी ज्यादा अच्छी तरह उसका इलाज कर सकता है, लेकिन अभी उसके पास बिल्कुल एनर्जी नहीं बची क्योंकि उसकी मिस्टिक वेन्स खराब हैं और इसी वजह से वो कल्टीवेशन नहीं कर सकता। वो कहता है कि अब बाकी का इलाज वो कल करेगा। अब यूजे वहां से जाने लगा था, लेकिन क्विंग्यू उसे परमिशन देती है कि वो उसके बाजू में सो सकता है।
इस पर यूजे तो बहुत खुश हो गया था। अब दोनों सो चुके थे और यूजी अभी एक सपना देख रहा था जो कि उसके हिसाब से बहुत अच्छा था, लेकिन अचानक से एक बहुत ही तेज बेल की आवाज आती है। असल में उसे फर्स्ट ग्रेट एल्डर ने बजाया, जिससे कि वो बाकी एल्डर्स को वहाँ पर बुला सके। अब वहाँ पर जब यूजे के ग्रैंडफादर मतलब थर्ड एल्डर आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि असल में उनका जो जियाओ सेक्ट है उससे बड़ा भी जियाओ नाम से सेक्ट है। आपने अगर मार्शल यूनिवर्स सीरीज देखी है तो ये भी सेम उसी तरह स्मॉल ब्रांच की तरह है। वैसे अभी उस मेन जियाओ सेक्ट का यंग मास्टर इनसे मिलने आ रहा है। ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि हमें जानने को मिलता है कि वो अपने साथ किसी एक डिसाइपल को भी लेकर जाने वाला है अपने मेन जियाओ सेक्ट का ऑफिशियल डिसाइपल बनाने के लिए। अब थर्ड एल्डर चाहते थे कि उनका ग्रैंडसन मतलब यूजे को उसके साथ भेजा जाए, पर यहाँ वो सेकंड एल्डर पहले ही यूजे की बेइज्जती करने लगता है और कहता है कि उसकी मिस्टेक वेन भी ठीक नहीं है और वैसे भी वो तो बस लेवल वन पर है, उसे वहाँ भेजने का कोई फायदा नहीं है। अब इतना सुनकर थर्ड एल्डर को गुस्सा आ जाता है और वो तुरंत अपनी एनर्जी रिलीज करते हैं। अभी फर्स्ट एल्डर को उनकी पार के बारे में पता था, इस वजह से वो उन्हें समझाते हैं कि ऐसा करना ठीक नहीं होगा और वैसे भी किसे यंग मास्टर के साथ जाना है या किसे नहीं, ये तो वही आकर बताएगा। अब इसके बाद थर्ड एल्डर वहाँ से चले गए थे। अगले सीन में हम देखते हैं कि यू लॉन्ग भी यूजे के घर पर आया था यूजे से मिलने के बहाने से, जिससे कि वो क्विंग यू से कुछ बात कर सके, पर क्विंग यू उससे कहती है कि यूजे घर पर नहीं है। इसके बाद वो कहने लगता है कि ठीक है तो मैं तुम्हें तुम्हारी ट्रेनिंग में मदद करता हूँ, लेकिन अब ट्रेनिंग के दौरान वो बहुत बुरी तरह से पिटता है और वहाँ से सीधा बाहर की तरफ फेंक दिया जाता है। यहाँ अभी यूचे भी घर पर लौट आया था। यूचे जब उससे यहाँ आने की वजह पूछता है तो वो बहाना बना देता है कि वो बस कल्टीवेशन कर रहा था और उसकी कल्टीवेशन अचानक से डिस्टर्ब हुई और ब्लास्ट की वजह से वो यहाँ आकर गिर गया। वैसे यूजे तो सब समझ गया था, लेकिन वो बस हंसता है और कुछ नहीं कहता। वैसे अगले सीन में हम देखते हैं कि वो यंग मास्टर अब इनके सेक्ट में एंटर कर चुका था, लेकिन अब वो यहाँ पर आकर इनके सेक्ट की बुराई कर रहा था और कह रहा था कि तुम्हारा सेक्ट सच में कितना छोटा है, पर इनमें से कोई भी उसे कुछ नहीं कहता क्योंकि वो बहुत बड़े सेक्ट से आया है और यहाँ पर उनके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है। साथ ही ये बंदा अपने साथ एक एलिक्सर भी लाया है जो कि बहुत रेयर है और इसकी खासियत ये है कि ये किसी भी मिस्टेक वेन को रिपेयर कर सकता है। इसका मतलब यूजे भी पूरी तरह से ठीक हो सकता है। अब इतना सुनकर लिंसी बहुत खुश थी, उसे ये एलिक्सर किसी भी कीमत पर चाहिए था। अब तभी यंग मास्टर वहाँ से जाने वाला था तो उसकी नजर यहाँ लिंसी पर पड़ती है और अब इसके बाद वो लिंसी के पास आकर उसे छेड़ रहा था, लेकिन ये चीज यूजे के ग्रैंडफादर को बिल्कुल पसंद नहीं आती और उन्हें इससे बहुत गुस्सा आ जाता है। पर जब वो आगे बढ़ने वाले थे तभी सेकंड एल्डर उन्हें रोक देता है, लेकिन इतने में ही यूजे भी वहाँ पर आ गया था। वो यहाँ आकर यंग मास्टर को रोक देता है और कहता है कि आप बहुत थक चुके होंगे, मैं आपकी मदद करता हूँ। मगर इतने में ही वहाँ पर यंग मास्टर के साथ आया हुआ एल्डर उससे कहता है कि हमें यहाँ से चलना चाहिए। साथ ही इसके बाद वो उसे जबरदस्ती वहाँ से ले गया था। अब अगले सीन में वहाँ यंग मास्टर को अभी बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन इतने में ही वहाँ पर यू लॉन्ग आता है और उसे क्विंग के बारे में बताता है। इसके बाद वो दोनों ही वहाँ से सीधा यूजे के घर आ गए थे, जहाँ अभी वो दोनों ही क्विंग को छुपकर देख रहे थे। क्विंग इतनी सुंदर है कि वो यंग मास्टर तो पहले ही शौक था, पर जब उसे ये पता चलता है कि इसकी शादी एक लेवल वन के कल्टीवेटर के साथ हो चुकी है तो वो और ज्यादा हैरान हो जाता है। लेकिन इसके बाद वो दोनों ही एक प्लान बनाते हैं। वैसे रात को अभी यूजे क्विंग्यू की बॉडी पर एक्यूप्रेशर पॉइंट के थ्रू उसका इलाज कर रहा था और उसके सारे मेरिडियन पॉइंट्स अनलॉक कर रहा था, पर इस प्रोसेस के यहाँ कंप्लीट होते ही यूजे वहीं बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। लेकिन अब क्विंगी भी उसे हील करती है और उसकी पार के बारे में पूछती है। इस पर यूजे बताता है कि उसके मास्टर एक ग्रेट डॉक्टर थे और यूजे ने उनसे ही ये सारी कला सीखी है। अब ये सुनकर क्विंग्यू कहती है कि इसका मतलब तुम किसी भी मेडिकल सेक्ट में तो आराम से ज्वाइन कर सकते हो। यूजे कहता है कि हाँ, लेकिन उसे ऐसा नहीं करना है। अब उसी रात हम देखते हैं कि अभी लिंजी उसी इन्वेंट्री की तरफ बढ़ रही थी जहाँ पर वो एलिक्सर रखा हुआ है। शायद उसे वो यूजे के लिए चाहिए था, लेकिन अब यहाँ से सीन चेंज होता है और अगले दिन हम देखते हैं कि वहाँ मेन हॉल में वो यंग मास्टर सभी से कहता है कि वो एलिक्सर वो खुद उसे देगा जिसे उसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। अब वहाँ पर फर्स्ट एल्डर घुटनों के बल आते हुए उसे बताते हैं कि वो एलिक्सर ऑलरेडी चोरी हो चुका है। इस बात को सुनकर अभी सब हैरान थे। साथ ही यहाँ यंग मास्टर भी थोड़ा हैरान लग रहा था। वो कहता है कि चिंता की बात नहीं है, हम उसका पता लगा सकते हैं। इसके बाद अब वो अपने असासन को भेजता है क्योंकि उसका असासन उस एलिक्सर की स्मेल से उसका पता लगा सकता है। यहाँ उस असासन ने बहुत ही जल्द उस एलिक्सर का पता लगा लिया था। यहाँ पर आकर वो बताता है कि ये उसे उस कमरे से मिला जिस कमरे में लिंजी रहती है। अब इतना सुनकर सभी शौक हो गए थे और यहाँ लिंजी खुद भी शौक थी क्योंकि असल में उसने ये चोरी नहीं की है। अब जो फर्स्ट एल्डर थे वो यहाँ यंग मास्टर से माफी मांगने लगते हैं। वो कहते हैं कि उसे माफ कर दीजिए, उसने शायद ये चोरी यूजे के लिए ही की होगी। वैसे यहाँ लिंसी कह रही थी कि उसने चोरी नहीं की, लेकिन वहाँ फर्स्ट एल्डर फिर भी उसे बस यही कह रहे थे कि अगर उसने ऐसा किया भी होगा तो बस यूजे के लिए ही किया होगा। अब उनकी बातों से लग रहा था जैसे कि उन्हें पूरा भरोसा है कि ये चोरी लिंजी ने ही की है। अब वो यंग मास्टर कहने लगता है कि इस चीज की सजा तो मिलनी ही चाहिए, भले ही लिंजी ने ऐसा किसी के लिए भी क्यों ना किया हो। वो कहता है कि इसकी सजा हम इसे जियाओ सेक्ट ले जाकर ही देंगे। असल में ये सब उसकी और यूलोंग की चाल है। वैसे अब जब वो इतना कह रहा था तभी अचानक से यूचे खड़ा होता है और कहने लगता है कि बेशक आप इसे ले जा सकते हो, पर उससे पहले मेरे कुछ क्वेश्चंस रहेंगे। अब पहला क्वेश्चन तो वो फर्स्ट एल्डर से पूछता है। वो कहता है कि आखिर आपने इतनी कीमती चीज इस तरह से नॉर्मल एलिमेंट्री के अंदर क्यों रखी?
उसकी बात सुनकर सभी लोग हैरान थे, क्योंकि यूजे सीधा सीधा फर्स्ट एल्डर पर ही इल्जाम लगा रहा था। पर फर्स्ट एल्डर इसका जवाब देते हुए कहते हैं कि उसे लगा नहीं था कि उनके सेक्ट में कोई चोर छुपा होगा। इसके बाद यूजे सामने आते हुए पूछने लगता है कि चलो मैं आपकी ये बात मान लेता हूँ, लेकिन हम इसकी स्मेल से भी तो पता लगा सकते हैं कि इसे सच में लिंजी ने चोरी किया भी है या नहीं। असल में सेक्ट में हर कल्टीवेटर लगभग अलग-अलग तरह की कल्टीवेशन करता है, इस वजह से उस बॉक्स पर अलग-अलग स्मेल हो सकती है। अभी यहाँ उस बॉक्स को यूजे को नहीं दिया जा सकता था, इस वजह से किसी और को ही उसकी स्मेल चेक करनी होगी। अब तभी यंग मास्टर अपने पर कुल्हाड़ी मारते हुए कहता है कि मैं उसे स्मेल कर कर बताऊंगा। तो अब जैसे ही यंग मास्टर उसे लेता है तो यूजे बताता है कि अगर इसमें से हल्की स्वीट खुशबू आ रही है तो इसका मतलब इसे हमारे सेक्ट में से ही किसी ने चुराया है। अब यंग मास्टर स्मेल करके बताता है कि हाँ, इसमें से वैसे ही सेम खुशबू आ रही है जैसी तुमने बताई। अब इतना सुनते ही यूचे बात पलट देता है और कहता है कि असली चोर पकड़ा गया, मैंने आपको झूठ बताया, असल में ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि हमारे यहाँ की मेडिसिन अलग तरह की है। यहाँ इस बात से यंग मास्टर को गुस्सा आ गया था और अब उसका साथी तुरंत ही हमला करने लगता है। ये आदमी असासिन लेवल पर है, इस वजह से वो बहुत ताकतवर है और ये पक्का है कि यूजे उसे लड़ नहीं सकता। इस वजह से यहाँ यूजे के ग्रैंडफादर सामने आकर उस असासिन को दूर फेंक देते हैं। अब एक दूसरा असासिन और आता है लड़ने के लिए, लेकिन वो भी हार रहा था। ये देखते हुए जियाओ सेक्ट का वो एल्डर जो उस यंग मास्टर के साथ आए थे, वो कहते हैं कि हमें लड़ाई नहीं करनी चाहिए और शांति से बात कर लेनी चाहिए। अब यूजे के ग्रैंडफादर बताते हैं कि मैं इस सेक्ट का थर्ड एल्डर हूँ, मैंने कभी किसी से झूठ नहीं बोला, मैं सच कह रहा हूँ कि चोरी लिंजी ने ही की है, वो उसे लेने के लिए गई थी पर मैंने उसे रोक दिया था। अब तभी यूलोंग खड़ा होता है और कहता है कि आप फिर से झूठ कह रहे हो क्योंकि इससे पहले भी आप बहुत सी बड़ी बातें हमसे छुपा चुके हो। वो यहाँ पर यूजे के बारे में पूरी बात बताता है कि असल में यूजे थर्ड एल्डर का असली ग्रैंडसन नहीं है, बल्कि वो इस सेक्ट से बिलोंग ही नहीं करता। अब ये सब सुनकर सभी हैरान थे और यहाँ खुद यूजे भी बहुत ज्यादा हैरान लग रहा था। वो अपने ग्रैंडफादर से पूछता है कि क्या ये बात सही है, तो इस पर वो कुछ नहीं कह रहे थे। इस वजह से यूजे समझ जाता है कि यही सच है। वैसे अब तभी यंग मास्टर के ऑर्डर से यूजे को इस सेक्ट से निकालने को कह दिया जाता है क्योंकि वो इस सेक्ट से है ही नहीं। यहाँ यूजे को भी ना चाहते हुए वहाँ से जाना पड़ रहा था, लेकिन अब जब वो जा रहा था तभी यूलोंग कहने लगता है कि अब जब तुम जा ही रहे हो तो तुम्हें क्विंग्यू को भी आजाद कर देना चाहिए। उसका मतलब यही है कि यूजे उस मैरिज सर्टिफिकेट को फाड़ दे जिससे क्विंग्यू अगर चाहे तो अपनी मर्जी से किसी दूसरे लड़के से शादी कर पाए। अब इतना सुनते ही यूजे उस पर चिल्लाता है और कहता है कि ये तुम्हारा डिसीजन नहीं है, ये क्विंग्यू का डिसीजन है।
अब वो क्विंग्यू को ही वो एग्रीमेंट देते हुए वहाँ से जाने लगता है। वो कहते हुए जाता है कि मेरे जाने के बाद तुम ग्रैंडफादर और लिंसी का ख्याल रखना। अब यूजे के वहाँ से जाते ही यहाँ यू लॉन्ग क्विंग्यू से ही लेटर को फाड़ने के लिए कहता है, पर क्विंग्यू उसे नहीं फाड़ती और यू लॉन्ग को ही दूर हटा देती है। अब इतने में एक असासिन क्विंग्यू की तरफ हमला करता है, जिसे क्विंग्यू ने बहुत ही आराम से दूर फेंक दिया था, पर फिर वो असासिन अपनी बहुत ज्यादा पावर का इस्तेमाल करते हुए क्विंग्यू पर हमला करने लगता है, लेकिन इतने में ही बहुत तेज धमाका होता है, इस वजह से वो असासिन वहीं मर जाता है। ये धमाका असल में क्विंग्यू की मास्टर ने किया था। वो यहाँ पर आ चुकी थी और वो एक इमॉर्टल कल्टीवेटर है। इसका मतलब जितने भी लोग यहाँ हैं उनमें वो सबसे ज्यादा ताकतवर है। साथ ही वो आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस के सेवन इमॉर्टल्स में से एक है। वैसे वो बस क्विंग्यू को यहाँ से ले जाने के लिए आई थी। अब जब वो क्विंग्यू को ले जा रही थी तभी क्विंग्यू पीछे मुड़कर देखती है, क्योंकि वो जानती थी कि उसके यहाँ से जाने के बाद यूजे के ग्रैंडफादर और लिंजी को ये लोग परेशान करेंगे। वैसे उसे चिंता में देखकर उसकी मास्टर रुकती है और कहती है कि अगर लिंजी ने सच में चोरी की है तो उसे इसी सेक्ट में सजा देनी चाहिए ना कि किसी और दूसरे सेक्ट ले जाकर। अब यहाँ उनकी बात पर कोई भी डिसएग्री नहीं कर सकता था, इसलिए यहाँ यंग मास्टर को तो इस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। अब अगले सीन में हम यूजे को देखते हैं जो कि उदास बैठा था। वो सोच रहा था कि उसके साथ इस लाइफ में भी वैसे ही सब हो रहा है जो उसके साथ पहले हुआ था। वैसे अभी वो जब उदास था तभी अचानक से उसके हाथ में से एक लाइट निकलती है और एक पिल सामने आती है, जिसे खाते ही वो अचानक से इनविजिबल हो चुका था। ये पिल उसी हर्ब से बनी थी जो यूजे को वहाँ पहाड़ी से मिली थी। अब इसके बाद सीन चेंज होता है और हम यूलोंग को देखते हैं जो कि इस वक्त सो रहा था और क्विंग्यू के बारे में ही सोच रहा था। अब तभी यूजे वहाँ इनविजिबल होकर आ जाता है और यूलोंग को चाकू मार देता है। इसे यूलोंग चीखता है और उसकी आवाज सुनकर उसका फादर वहाँ पर आता है। अब जैसे ही वो यूलोंग को देखता है तो बहुत हैरान हो जाता है, लेकिन इतने में ही वहाँ दूसरी तरफ यूजे ने वहाँ के ट्रेजर पवेलियन में आग लगा दी थी। अब उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, इसलिए वो दो गार्ड्स को वहीं यूलोंग के पास छोड़कर ट्रेजर पवेलियन की तरफ चले जाते हैं। लेकिन अब इतने में ही यूजे अपने पॉइजन से इन दोनों गार्ड्स को खत्म करते हुए यूलोंग को भी खत्म कर देता है और इसके बाद यूजे वहाँ से सीधा यहाँ स्मॉल जियाओ सेक्ट के पीछे वाले माउंटेन पर आ गया था, क्योंकि यही उसके ग्रैंडफादर और लिंसी को एक केव में बंद रहने की सजा मिली है। उन्हें यहाँ पंद्रह साल के लिए रखा जाएगा। यहाँ आकर यूजे उन दोनों से मिलता है तो उसके ग्रैंडफादर उससे माफी मांगते हुए कहते हैं कि मुझे माफ कर दो, मैंने तुमसे ये बात इतने सालों तक छुपा कर रखी। वैसे यूजे तो उनसे बिल्कुल गुस्सा नहीं था, बल्कि वो उन्हें थैंक यू बोलता है, क्योंकि ये जानते हुए भी उन्होंने अब तक उसका ख्याल रखा। वैसे यहाँ पर ग्रैंडफादर उसे बताते हैं कि उसके गले में जो लॉकेट है वो असल में उसके पेरेंट्स का है। उसके पेरेंट्स बहुत महान कल्टीवेटर्स थे। उसके पास एक हेवनली ट्रेजर था जिसे पाने के लिए कई लोग उनके दुश्मन बने।
अब उन्हें कहीं जाना था, इस वजह से उन्होंने यूजे को थर्ड एल्डर के बेटे के पास छोड़ दिया। लेकिन जिसने भी यूजे के पेरेंट्स पर हमला किया था उसने ही थर्ड एल्डर के बेटे को भी मार दिया। इसके बाद थर्ड एल्डर ने डिसाइड किया कि वो यूजे का ख्याल रखेंगे और तभी से लेकर आज तक यूजे उनके साथ है। यूजे इस बात से खुश था। वैसे अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि यूजे के पेरेंट्स मारे जा चुके हैं, क्योंकि वो जब यहाँ से गए थे तभी वो साथ थे और फिर इनकी कोई खबर नहीं मिली कि वो जिंदा है भी या नहीं। इन्हें बस ये पता है कि उन पर हमला हुआ था। यूजे कहता है कि मैं स्ट्रॉन्ग बनूंगा और उन्हें ढूंढ कर रहूंगा। अब यूजे वहाँ से चला गया था। अगले सीन में हम क्विंग्यू को देखते हैं जो कि अपने मास्टर के साथ खड़ी थी। वो अभी आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस की तरफ निकलने वाले हैं। अभी क्विंग्यू की मास्टर कह रही थी कि तुमने एक बार वहाँ पर ज्वाइन कर लिया तो उसके बाद तुम तब तक वापस लौट कर नहीं आ पाओगी जब तक तुम्हारी ट्रेनिंग पूरी तरह से कंप्लीट ना हो जाए। क्विंग्यू ये बात पहले से ही जानती है। अब उसकी मास्टर उसकी पार बढ़ाने के लिए जब उसके हाथ को टच कर रही थी तभी उसे पता चला था कि क्विंग्यू के 54 मेरिडियन अनलॉक हो चुके हैं। ये देखकर क्विंग्यू की मास्टर शॉक थी, क्योंकि जो आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस है वहाँ पर सिर्फ 5 ऐसे लोग हैं जिनके साथ मेरिडियन पॉइंट्स अनलॉक हुए हैं, लेकिन यहाँ क्विंग्यू के पूरे 54 जो कि total number of meridian points है वो पूरे ही अनलॉक हो चुके हैं। जब वो क्विंग्यू से पूछती है कि आखिर ऐसा कौन एक्सपर्ट डॉक्टर है, अब क्विंग्यू बात छुपाती है क्योंकि यूजे ने मना किया था इस बात को किसी से भी बताने के लिए। अब उसकी मास्टर भी इस बात को समझती है और कहती है कि ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊंगी और तुम्हें भी मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि वो कौन था। अब इसके बाद वो दोनों भी वहाँ से निकलने लगी थी और किसी कंपटीशन के बारे में बात कर रही थी जो कि बहुत बड़ा कंपटीशन है, लेकिन क्विंग्यू की मास्टर को पूरा भरोसा है कि क्विंग्यू इस कंपटीशन में आराम से जीत सकती है। अब यहाँ से सीन चेंज होकर यूजे के पास आता है। यहाँ अभी उसके पीछे यंग मास्टर का भेजा हुआ एक असासन पड़ा हुआ था यूजे को खत्म करने के लिए, लेकिन यूजे उससे बचता हुआ जंगल में अच्छा खासा अंदर आ गया था। लेकिन भागते हुए अचानक से यूजे किसी पॉइजन ग्रास के ऊपर हाथ रख देता है, जिस वजह से उसकी बॉडी में पॉइजन फैल सकता था, लेकिन हेवनली पॉइजनस बल उसे बचा लेती है। अब यूजे उस पॉइजन को सामने उस असासिन के ऊपर फेंक देता है, जिस वजह से उस असासिन को अपना हाथ काटना पड़ता है, वरना पॉइजन उसके ब्लड में मिल जाता। लेकिन अब इससे उसे गुस्सा आ गया था, वो हमला करने वाला था, लेकिन इतने में ही यूजे के सोल सी के अंदर से अचानक से जैस्मीन बाहर आ जाती है, जो कि अटैक करते हुए उस असासिन को वहीं खत्म कर देती है। यहाँ यूजे उसे देखकर हैरान था। वैसे तभी एक और असासिन वहाँ आने वाला था, लेकिन इतने में जैस्मीन ने उसे भी खत्म कर दिया था।
अभी जैस्मिन यूचे पर हमला करते हुए उससे पूछ रही थी कि आखिर यूचे को हेवनली पॉइजनस पर्ल कहाँ से मिली। यूचे कहता है कि मुझे नहीं पता। वैसे यूचे कहता है कि तुम मुझे खत्म नहीं कर सकती क्योंकि तुम अब मुझ पर डिपेंडेंट हो। बिना हेवनली पॉइजनस पर्ल के तुम जिंदा नहीं रह सकती और मेरे बिना हेवनली पॉइजनस पर्ल की एनर्जी तुम्हें नहीं मिलेगी। साथ ही यूचे कह रहा था कि मैं तुम्हें प्रोटेक्ट भी कर सकता हूँ। अब ये सुनकर जैस्मीन हंसने लगती है और कहती है कि तुम्हारी मिस्टिक वेन्स ऑलरेडी खराब हैं और तुम खुद लेवल वन पर हो, तुम मुझे कभी प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। इस पर यूजे कहता है कि मैं मिस्टिक वेन्स ठीक करूंगा और ताकतवर बनूंगा। अब जैस्मीन कहती है कि ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करने को तैयार हूँ, बस इसके लिए मेरी तीन कंडीशंस है। पहली कंडीशन में वो कई तरह की चीजों का नाम बताती है जो कि इस पूरे सेक्ट में उन्हें मिल ही नहीं सकती क्योंकि ये सब दूसरे कॉन्टिनेंट की चीजें हैं। यूजे सोच रहा था कि वो इतनी चीजें लाएगा कहाँ से, पर फिर भी उसे ये शर्त माननी पड़ती है क्योंकि जैस्मीन ने कहा है कि इसके बाद वो यूजे को बहुत स्ट्रॉन्ग बना देगी, प्लस वो उसकी मिस्टिक वेन्स को भी रिकवर कर सकती है। अब दूसरी शर्त ये थी कि, कि यूजे को एक टॉप लेवल पर पहुंचना है, वो भी तीस साल के अंदर, जो कि अभी तक कोई नहीं कर पाया। यूजे इस पर भी हाँ कर देता है। इसके बाद तीसरी शर्त में यूजे को जैस्मीन को अपना मास्टर बनाना होगा और अपना सर झुकाकर उससे बात करनी होगी। यूजे ऐसा नहीं करना चाहता था, इसलिए जैस्मीन बस मास्टर वाली बात मनवा लेती है। अब इसके बाद वो एक दूसरे को अपने बारे में बताते हैं। यहाँ हमें जानने को मिलता है कि जैस्मीन किसी से बचकर भाग रही थी। असल में वो लोग जैस्मीन के पास से एक ब्लड ड्रॉप लेना चाहते हैं क्योंकि ये ब्लड ड्रॉप किसी इविल गॉड की है। जैस्मीन जानती है कि इसके अंदर बहुत ज्यादा पावर्स है, लेकिन अब ये उसके किसी काम की नहीं क्योंकि वो इससे कल्टीवेट नहीं कर सकती। अगर उसने उसका यूज किया तो उसकी मिस्टिक वेन्स पूरी तरह से इविल गॉड के मिस्टिक वेन्स में बदल जाएंगी। इससे उसे फिर से कल्टीवेशन करनी पड़ेगी। इसलिए अब वो इसे यूजे को दे रही थी क्योंकि यूजे ऑलरेडी लेवल वन पर है और उसकी मिस्टिक वेन्स पहले से ही खराब है। अब यूजे तो तुरंत ही मान जाता है, पर वो पूछता है कि क्या सच में ये इविल गॉड की ब्लड ड्रॉप असली है? तो इतने में ही जैस्मिन उस ब्लड ड्रॉप को यूजे को खिला देती है। अब यूजे की बॉडी से अचानक से एनर्जी निकलने लगी थी और उसे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था। अब कुछ देर तक ऐसा ही चलता है। यूजे से वो दर्द सहन नहीं हो रहा था, लेकिन वो किसी तरह से उसे सहता रहता है क्योंकि इससे उसकी मिस्टिक वेन्स ठीक हो सकती हैं। अब कुछ देर में ही ये प्रोसेस पूरी हो चुकी थी। यूजे पूरी तरह से सही हो गया था और उसकी मिस्टिक वेन्स भी ठीक हो चुकी थी। पर अब जब वो उठता है तो उसे अपने सोल सी के अंदर एक ट्री दिखाई देता है जहाँ पर उसे सेवन स्टार दिखते हैं। जब वो जैस्मीन से इस बारे में पूछता है तो जैस्मीन बताती है कि ये सेवन स्टार असल में कल्टीवेशन की एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के काम करते हैं। जब यूजे अपने लेवल पर ब्रेक थ्रू करना स्टार्ट करेगा तो धीरे-धीरे उसका पहला स्टार कंप्लीट हो जाएगा।
साथ ही इविल गॉड की मिस्टिक वेन की वजह से यूजे की कल्टीवेशन पहले से ज्यादा तेज होगी। इस वजह से वो अपनी ट्रू स्ट्रेंथ को रिवील करते हुए अपनी एनर्जी रिलीज करता है। इसकी वजह से वो तीनों ही वहां से दूर फेंक गए थे और साथ ही यहाँ यूचे भी अब विजिबल हो गया था, पर किसी तरह से बचते हुए वो तुरंत उस गुफा में अंदर की तरफ भागता है। मगर जैस्मिन ये नहीं चाहती थी, पर फिर भी उसे यूचे के साथ जाना ही पड़ता है। अब अंदर आने पर वो देखते हैं कि वहाँ बहुत सारी फायर हर्ब उगी हैं। ये बहुत ही रेयर होती हैं। वैसे असल में ये बस उस ड्रैगन का खाना है, पर अब ये ना जानते हुए यूचे उन सभी को लेने लगता है और अंदर से जो एनर्जी निकलती है वो धीरे-धीरे कम हो रही थी, क्योंकि यूचे उन्हें अपनी स्टोरेज में रखते जा रहा था। इसलिए इस चीज का वहाँ उस ड्रैगन को भी पता चल जाता है। वो समझ जाता है कि उसकी गुफा में कोई है। इससे उसे और ज्यादा गुस्सा आता है और वो फिर से उन तीनों पर हमला करने लगा था। अब यहाँ गुफा के अंदर जैस्मीन यूजे से कह रही थी कि तुम्हें जो करना है जल्दी करो, क्योंकि हमें यहाँ से जल्दी निकलना होगा। वो बताती है कि शायद अब तक तो उस ड्रैगन को इस चीज के बारे में पता भी चल चुका होगा। यूजे उससे कहता है कि ठीक है, लेकिन तभी यूजे को सामने एक बॉक्स दिखता है। वो पहचान गया था कि यही वही बॉक्स है जिसके अंदर से उसे वो पावरफुल एनर्जी महसूस हुई थी। अब यूजे उसके पास जाता है और उसे ओपन करता है। वो देखता है कि उसके अंदर एक पिल रखी हुई है और अब वो पिल अचानक से यूजे की बॉडी के साथ कनेक्ट भी होने लगी थी। यूजे इस चीज से थोड़ा हैरान था। वो जानता था कि ये पिल उसे ही बुला रही थी। अब जैसे ही इस बात का पता वहाँ बाहर उस ड्रैगन को चलता है तो वो और ज्यादा गुस्से में आकर अपनी पूरी पावर रिलीज कर कर उन तीनों को मारने लगता है, क्योंकि पहले उसे उन तीनों को ही यहाँ से भगाना था। अब वो तीनों डर गए थे और वहाँ से भागने लगे थे, इसलिए वो ड्रैगन उन्हें वहीं छोड़कर सीधा अपनी गुफा के अंदर आ जाता है। यहाँ वो यूचे और जैस्मिन को देखता है। अभी वो उनसे कह रहा था कि तुम्हारी हिम्मत की तो दाद देनी पड़ेगी, मेरी गुफा के अंदर आकर मेरे ट्रेजर को मुझसे चुराने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए। इस पर यूजे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें यहाँ से एक एनर्जी महसूस हुई थी जो हमें यहीं बुला रही थी। लेकिन यहाँ उस ड्रैगन को यूचे पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था और वैसे भी वो ड्रैगन जानता था कि यूचे बहुत कमजोर है, इसलिए वो तुरंत ही यूचे के ऊपर हमला करता है। पर इतने में ही जैस्मिन यूचे को बचा लेती है और अब जैस्मिन की पार देखकर वो ड्रैगन थोड़ा हैरान था, लेकिन उसे लगा था कि जैस्मिन ज्यादा ताकतवर नहीं हो सकती क्योंकि उसकी एज बहुत कम है। लेकिन अब अचानक से जैस्मिन अपनी पूरी पावर को रिलीज करते हुए उस ड्रैगन को ही खत्म कर देती है। ये सब इतनी जल्दी हुआ था कि वो ड्रैगन बचने की कोशिश भी नहीं कर पाया था। वैसे अब ज्यादा पावर का इस्तेमाल करने की वजह से जैस्मिन की हालत खराब हो चुकी थी, क्योंकि पहले ही उसने अभी तक पूरी तरह से रिकवर नहीं किया था।
अब जैस्मीन को लग रहा था कि वो मरने वाली है, लेकिन यूजे उसे मरने नहीं दे सकता था। इस वजह से वो उसे नीचे लेकर आता है। और अब वैसे तो जैस्मीन बेहोश हो चुकी थी, पर यूजे अपने हाथ पर कट लगाते हुए उसे अपना ब्लड पिलाने लगता है, जिससे कि वो ठीक हो सके, क्योंकि पहले भी हेवनली पॉइजनस पर्ल ने अपनी पार से जैस्मीन को ठीक कर दिया था, पर अब इस बार ये ट्रिक काम नहीं आती, क्योंकि जैस्मीन बेहोश हो चुकी है। इस हालत में उस ब्लड को पी भी नहीं सकती, पर फिर यूजे उसे अपने मुंह के थ्रू वो ब्लड पिलाता है। इसके बाद अगले दिन हम देखते हैं कि जैस्मीन को होश आ चुका था। वो हैरान थी कि आखिर यूजे ने उसकी जान क्यों बचाई। अब तभी यूजे भी होश में आ जाता है, जो कि ज्यादा ब्लड पिलाने की वजह से खुद बेहोश हो गया था। अब यूजे उसे जिंदा देखकर बहुत ही ज्यादा खुश था। अब जैस्मिन यूजे से उसे बचाने की वजह पूछती है तो यूजे बताता है कि अब जैस्मिन उसकी मास्टर है और उसने यूजे की हेल्प भी तो की है। वैसे इस पर जैस्मिन कहने लगती है कि उसने कई लोगों को मारा है और यूजे को उसके बारे में अभी कुछ नहीं पता, लेकिन यूजे के हिसाब से उसने कुछ गलत नहीं किया है। वो कहता है कि उसे उस पर पूरा भरोसा है कि जैस्मिन ने किसी अच्छे इंसान को नहीं मारा होगा। वैसे इसके बाद अब टॉपिक चेंज करते हुए जैस्मिन यूजे से उसके पर्ल के बारे में पूछती है, जो कि उन्हें अभी भी उस ड्रैगन के उस बॉक्स से मिली थी। अब यूजे उस पर्ल को दिखाता है, जिसके बाद जैस्मिन उसे पहचानते हुए कहती है कि ये फाइव एलिमेंट्स में से एक एलिमेंट की पिल है। असल में यूजे को इसकी एनर्जी इसलिए महसूस हो रही थी क्योंकि ऐसे पांच एलिमेंट की पिल्स को इविल गॉड ने ही बनाया था, पर उसने इन्हें धरती पर अलग-अलग जगह भेज दिया था। ये उनमें से ही एक है और ये यहाँ सबसे नजदीक वाली पिल थी। यूजे की इसका मैं क्या करूँ, तो इस पर जैस्मिन उसके मुंह में इस पिल को भी डाल देती है। अब यूजे के अंदर अचानक से फायर एलिमेंट की पार फैलने लगी थी और पिछली बार की तरह उसे इस बार भी बहुत ही ज्यादा दर्द का सामना करना पड़ता है, लेकिन अंत में उसके पास फायर एलिमेंट की पार आ चुकी थी। अब उसे आग से डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि अब वो आग को कंट्रोल भी कर सकता है। वैसे इसके बाद यूजे उस ड्रैगन की बॉडी को अपने पास रख लेता है और वो लोग अपने आगे के सफर के लिए निकल पड़ते हैं। अभी यहाँ से बहुत पास एक दियान जुआन नाम की सिटी है। वो दोनों अब वहीं आ गए थे। यहाँ यूजे अभी एक शॉप पर आया था जहाँ कल्टीवेशन रिलेटेड या फिर रेयर ट्रेजर को खरीदा या बेचा जाता है। यहाँ आते हुए यूजे ने अपना भेस बदल लिया था। वो किसी ओल्ड मास्टर की तरह लग रहा था। अब उस शॉप का जो ओनर है वो यूजे के पास आता है और पूछता है कि वो यहाँ पर किस लिए आया है। यूजे बताता है कि उसे असल में कुछ सेल करना है। वो उस शॉप के ओनर के सामने बहुत सारी फायर ग्रास रख देता है। ये फायर ग्रास देखकर शॉप ओनर बहुत ही ज्यादा हैरान था। वो कहता है कि इसके लिए तो मैं आपको पूरे 300 पर्पल कॉइन दे सकता हूँ। ये सुनकर जैस्मिन यूजे से कहती है कि ये तो बहुत कम है, लेकिन यूजे बताता है कि नहीं, ये बहुत ही ज्यादा है क्योंकि उनके यहाँ की करेंसी अलग-अलग कलर्स के कॉइन में डिवाइडेड है।
डील अच्छी थी, इसलिए यूजे हाँ कर देता है। इसके बाद यूजे उस ड्रैगन की स्पिरिट पिल को भी सामने रख देता है, जिसे देखकर वो आदमी और ज्यादा हैरान था। जैस्मिन उसे मना करती है कि इसे सेल करना बेवकूफी होगी, पर यूजे कहता है कि उसे बस इसकी कीमत जाननी है। अब वो आदमी माफी मांगते हुए कहता है कि वो इसे नहीं खरीद सकता क्योंकि उनके सिटी में किसी भी शॉप के पास इतना पैसा ही नहीं होगा कि वो एक फ्लेम ड्रैगन के स्पिरिट पिल को खरीद सके। इसके बाद अब यूचे वहाँ से जाने लगा था, लेकिन तभी उसे एक ड्रेस दिखती है जो कि जैस्मिन पर अच्छी लगेगी। इस वजह से यूचे उसकी कीमत पूछता है। अब वैसे तो वो महंगी है, लेकिन शॉप ओनर वो ड्रेस यूजे को फ्री में दे देता है क्योंकि वो यूजे के साथ उस फ्लेम ड्रैगन स्पिरिट की डील नहीं कर पाया था। यूजे इस बात से खुश था, पर अब इसके बाद वो सीधा वहाँ के मेन सेक्ट हॉल के लिए निकल पड़ा था। कुछ देर में यूजे वहाँ के सेक्ट लीडर के पास पहुँचता है। असल में वो यूजे के ग्रैंडफादर के दोस्त हैं। यहाँ आते हुए जैस्मिन उससे पूछती है कि हम यहाँ क्या करने आए हैं, तो इस पर यूजे उसे बताता है कि हम इस सेक्ट को ज्वाइन कर सकते हैं जिससे मैं अपनी कल्टीवेशन को जल्द बढ़ा सकता हूँ, क्योंकि ऑफिशियली किसी सेक्ट का डिसाइपल होने से कल्टीवेटर्स को बहुत सी पर्क्स मिलती हैं। यूजे किसी बड़े सेक्ट में ज्वाइन नहीं कर सकता, इस वजह से वो यहाँ आया है। अभी सेक्ट लीडर यूजे को देखते ही पहचान जाता है। वो उससे मिलकर बहुत खुश थे। अब वो यूजे की पावर चेक करते हैं और कहते हैं कि हाँ, तुम नॉर्मली ठीक लेवल पर हो, तुम हमारे सेक्ट को ज्वाइन कर सकते हो। अब जब यूजे वहाँ से जाने वाला था तभी वहाँ पर युआन बाओ आ जाता है। वो अभी यूजे को यहाँ देखकर बहुत ही ज्यादा खुश था। वो बताता है कि वो इसी सेक्ट में रहता है, इसलिए अब वो यूजे को वहाँ से लेकर जाता है अपने दोस्त और बाकी जगह दिखाने। अब जब वो बाहर आते हैं तो उन्हें दो डिसाइपल ट्रेनिंग करते हुए दिखते हैं। वो दोनों ही बहुत स्ट्रांग हैं। यहाँ उस लड़की का नाम मिस लान है और लड़के का नाम मोरोंग है। अब यूजे तो मिस लान को देखकर बहुत हैरान था क्योंकि वो बहुत सुंदर है, लेकिन अब जब जैसे ही ट्रेनिंग खत्म होती है तो युआन बाओ दोनों को यूजे से इंट्रोड्यूस कराता है। वो बताता है कि यूजे उसके ब्रदर इन लॉ है। अब इस बात से मिस लैन हैरान थी क्योंकि यूजे की एज इतनी ज्यादा नहीं लगती। वैसे जब वो दोनों वहाँ से चली जाती हैं तो यहाँ यूजे युआन बाओ पर बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि तुम्हें ये बात सभी को बताने की जरूरत नहीं है। वैसे आज एक खास दिन है क्योंकि हर साल आज के ही दिन कई सारे सेक्ट यहाँ एक मीटिंग के लिए आते हैं। वो लोग साथ में खाना पीना करते हैं, जिस बीच डिसाइपल एक दूसरे को चैलेंज कर कर अपनी पार भी दिखा सकते हैं। अब मीटिंग स्टार्ट होती है और यूजे भी अभी वही युआन बाओ के साथ बैठा हुआ था। वो देखता है कि यहाँ आसपास के कई सारे सेक्ट्स आए हुए हैं। युआन बाओ ने अभी यूजे को चैलेंज वगैरह के बारे में भी बता दिया था। अब तभी वहाँ के सेक्ट का लड़का खड़े होते हुए सभी को चैलेंज करने लगता है। उसका लेवल अच्छा खासा है, इस वजह से कोई दूसरा उससे लड़ने नहीं उठ रहा था। वैसे यहाँ उससे ज्यादा पावरफुल लोग भी बैठे हुए हैं, लेकिन वो नहीं उठे थे क्योंकि उन्हें खुद को साबित करने की जरूरत नहीं है और वो इससे ज्यादा लेवल पर हैं।
अब तभी यहाँ एक लड़का खड़ा होने लगता है, पर उसे दूसरे मास्टर रोक देती हैं। वो कहते हैं कि तुम्हें इससे नहीं लड़ना चाहिए, ये बस तुम्हें फालतू में भड़का रहा है। अब तभी वो सामने वाला लड़का देखता है कि कोई उसका चैलेंज एक्सेप्ट नहीं कर रहा और उसे खुद की ताकत भी साबित करनी थी। इस वजह से वो खुद ही किसी को चैलेंज करने के लिए ढूँढने लगता है। वो वहाँ युआन बाओ को देखता है और उसे ही चैलेंज कर देता है, क्योंकि वो उनमें थोड़ा ताकतवर दिख रहा था, जबकि युआन बाओ की एज अभी सबसे कम है। युआन बाओ तो चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था, पर वो दूसरा लड़का जो अभी लड़ाई के लिए खड़ा हुआ था, वो युआन बाओ से कहता है कि हमारी सेक्ट की इज्जत अब तुम्हारे हाथ में है, तुम इस तरह से डर नहीं सकते। अब इस वजह से युआन बाओ को खड़ा होना पड़ता, मगर युआन बाओ उस लड़के से लड़ भी पाता, क्योंकि उस लड़के को युआन बाओ से बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, इसलिए युआन बाओ उससे जाते ही हार गया था। पर वो लड़का अभी रुकता नहीं है, बल्कि वो युआन बाओ को और ज्यादा मारता है। ये देखते हुए यहाँ यूजे को बहुत गुस्सा आ गया था। वो तुरंत ही युआन बाओ के पास आकर उसे संभालता है, लेकिन वो लड़का अभी भी युआन बाओ की बेइज्जती किए जा रहा था। इस वजह से यूजे को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो पहले मिस लैंड से युआन बाओ को ले जाने के लिए कहता है और इसके बाद वो सामने उस लड़के को चैलेंज करता है। अभी वो लड़का कह रहा था कि तुम बहुत कमजोर हो, मैं तुम जैसे से लड़ना नहीं चाहता। इस पर यूजे कहता है कि शायद तुम हार से डर रहे हो। अब इससे उस लड़के को थोड़ा गुस्सा आ जाता है और वो कहने लगता है कि ठीक है, तो तुम्हें एक मौका देता हूँ, तुम तीन बार अटैक करो, अगर तुम्हारा एक भी अटैक मुझे टच हो जाता है तो मैं हार मान लूंगा। इस पर यूजे कहता है कि ठीक है। वैसे अभी जैस्मिन यूजे से कह रही थी कि तुमने फालतू में इससे पंगा लिया, हमें इससे लड़ने की जरूरत नहीं थी। इस पर यूजे कहता है कि नहीं, इसने युआन बाओ को चोट पहुंचाई है, मुझे इसे सबक तो सिखाना ही होगा। अब इसके बाद यूजे बहुत ही तेज स्पीड के साथ आगे बढ़ता है और उस लड़के को जोर से थप्पड़ मारते हुए दूर फेंक देता है। सभी लोग हैरान थे, साथ ही उस लड़के का जो मास्टर था वो भी हैरान था। वैसे उस लड़के ने अभी हार नहीं मानी थी। वो खड़ा होता है और कहने लगता है कि अभी तो मेरा ध्यान नहीं था, तुम एक और बार हमला करो, मैं तुम्हें अपनी पूरी पार दिखाता हूँ। लेकिन अब यूजे फिर से आगे बढ़ते हुए उसे थप्पड़ मारता है और दूर फेंक देता है। सभी लोग फिर से हैरान हो चुके थे और यहाँ वो लड़का भी अभी समझ नहीं पा रहा था कि यूजे की स्पीड आखिर इतनी तेज कैसे है, जबकि यूजे तो उससे कम लेवल पर है। लेकिन अब उस लड़के को भी बहुत गुस्सा आ गया था, इस वजह से वो अपनी जितनी भी पार है सभी एक साथ रिलीज करता है। वो यूजे पर बहुत खतरनाक अटैक करने वाला था, पर तभी यहाँ जैस्मिन यूजे से कहती है कि इस लड़के ने बहुत बड़ी गलती कर दी है, ये अपनी पूरी पार का इस्तेमाल कर रहा है। अगर तुम इसके मिस्टिक वेन की एनर्जी को ही ब्रेक कर लो तो ये अपने आप ही हार जाएगा। इसके बाद यूजे फिर से स्पीड से आगे बढ़ता है और उस लड़के के चेस्ट पर अटैक करते हुए उसकी मिस्टिक वेन्स की पार को ही डिस्ट्रॉय कर देता है। अब ये देखते हुए उस लड़के का मास्टर गुस्सा होकर आगे आता है और यूजे पर चिल्लाने लगता है, साथ ही वो सेक्ट मास्टर पर चिल्ला रहा था और कह रहा था कि आपको अपने डिसाइपल को सजा देनी ही होगी। वैसे यहाँ सेक्ट मास्टर तो अभी बहुत ही ज्यादा खुश थे क्योंकि इस लड़के ने उनके सेक्ट का मजाक उड़ाया था, लेकिन अब फिर भी वो डायरेक्ट तो ये चीज नहीं दिखा सकते। इस वजह से वो उस मास्टर से कहते हैं कि चिंता मत कीजिए, आपके डिसाइपल की चोट का खर्चा हमारा सेक्ट उठाएगा। इस चीज से उस मास्टर को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कुछ कह नहीं सकता था। और तभी यूजे भी कहने लगता है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है क्योंकि वो लड़का ही सभी को चैलेंज कर रहा था। यूजे ने तो बस चैलेंज को एक्सेप्ट किया था। अब वो मास्टर भी जानता था कि इसमें उस लड़के की ही गलती है, इस वजह से वो कुछ नहीं कहता और वहाँ से चला जाता है। और यूजे बाकियों से भी कहता है कि क्या कोई और भी है जो मुझसे लड़ना चाहता हो। और तभी एक दूसरा लड़का आकर यूजे के चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए कहता है कि मैं तुमसे लड़ना चाहता हूँ। इस लड़के में भी पहले वाले लड़के की तरह बहुत एटीट्यूड था। अब इन दोनों में लड़ाई शुरू होती है, जिस दौरान ये लड़का अपनी फायर पावर का इस्तेमाल कर रहा था, पर उसे नहीं पता था कि यूजे को तो आग से कुछ नहीं होता। और अब इसी वजह से उस लड़के के क्रिएट किए गए फायर स्नेक्स को यूजे बहुत ही ज्यादा आराम से डिस्ट्रॉय कर देता है। इसके बाद यूजे उस पर हमला करते हुए उसे भी हरा देता है और इस लड़के का भी मास्टर आकर उसे ले जाता है। उस मास्टर को भी अभी बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, पर अब वो कुछ नहीं कह सकता था। अब यहाँ यूजे फिर से बाकी लोगों से कहने लगा था कि किसी और को मुझसे नहीं लड़ना है। असल में वो ऐसा इसलिए कह रहा है क्योंकि लड़ने से उसकी स्किल इम्प्रूव हो रही है। अब यहाँ एक और लड़का आता है, वो यूजे से चार लेवल आगे है। इस वजह से वो पहले यूजे से पूछता है कि क्या यूजे उससे भी लड़ना चाहता है। यूजे ये देखकर थोड़ा हैरान था क्योंकि ये लड़का यूजे से अच्छे से बात कर रहा था। अब यूजे भी अच्छे से कहता है कि तुमसे लड़ना मेरे लिए प्राउड की बात होगी। अब उनमें लड़ाई शुरू होती है। ये लड़का सच में ताकतवर है, लेकिन लड़ाई के दौरान ही अचानक से यूजे के सोल सी में इविल गॉड की पावर एक्टिवेट होना स्टार्ट हो जाती है। यूजे पहली बार इस पावर को महसूस कर रहा है। अब तभी जैस्मीन उससे थोड़ा संभाल कर रहने को कहती है। अब यूजे की जब तक पावर एक्टिवेट हो रही थी तब तक वो लड़का सामने थोड़ी देर रुक गया था। वो यूजे पर हमला नहीं कर रहा था जिससे कि यूजे की पूरी पावर पहले एक्टिवेट हो जाए। अब पावर एक्टिवेट होने के बाद उनमें लड़ाई शुरू हो जाती है, जो कि बहुत ही जल्द खत्म भी हो जाती है। और सामने उस लड़के को ज्यादा चोट नहीं लगी थी, पर वो कह रहा था कि तुम सच में ताकतवर हो, मैं हार मानता हूँ, तुमसे लड़के मुझे अच्छा लगा। इसके बाद उन दोनों में दोस्ती भी हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मिस लान अभी यूजे की पार देकर उससे बहुत ही ज्यादा इम्प्रेस थी। वैसे इतने में ही एक दूसरा डिसाइपल जिसका नाम जेंग है वो आगे आता है और कहने लगता है कि क्या तुम मुझसे भी लड़ना चाहते हो।
ये लड़का अभी तक आए सभी लोगों में सबसे ज्यादा लेवल पर है और इसका मानना है कि ये यूचे को बहुत आराम से हरा देगा, लेकिन अब उसके लेवल को देखने के बाद भी यूचे उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। अब उनमें जब लड़ाई शुरू होती है तो हम देखते हैं कि जेंग बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, लेकिन यूचे की इविल गॉड की पावर अब एक्टिवेट हो चुकी है, जो कि धीरे धीरे अब और ज्यादा बैठे जा रही थी। यहाँ उसका फर्स्ट लगभग पूरी तरह कंप्लीट होने ही वाला था और इसके बाद यूचे अपने फायर पंच का इस्तेमाल करता है। उसके फायर पंच इतना ज्यादा ताकतवर था कि जेंग की बॉडी में आग लग चुकी थी और वो नीचे गिर गया था। तभी उसके मास्टर वहाँ आते हैं और यूचे उनसे कहता है कि इसे जल्द से जल्द ले जाया जाए वरना ये जिंदा नहीं बचेगा। साथ ही यूचे उन्हें कई सारी मेडिसिन के नाम भी बताता है जिससे जेंग पूरी तरह ठीक हो सकता है। वैसे अभी यूचे को भी हल्की सी चोट आई थी, इसलिए मिस लैन वहाँ आती है और यूचे को पट्टी लगा देती है। वैसे वो यहाँ कह रही थी कि क्या तुम अभी भी लड़ोगे? इस पर यूचे कहता है कि हाँ, जब तक मैं यहाँ के सारे वॉरियर्स को हरा नहीं देता या फिर वो खुद हार नहीं मान लेते तब तक मैं लड़ाई नहीं रोक सकता। अब इतना सुनते ही एक और बंदा वहाँ आगे आता है। ये असल में इनके नेबर सेट के लीडर का बेटा है, मतलब ये लू लॉन्ग सेट का यंग मास्टर है और इसका नाम जियाओ लू है। अब यहाँ यूचे ने उसके चैलेंज को भी एक्सेप्ट कर लिया था। तभी जैस्मिन उससे कहती है कि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, अभी तक तुमने जितनों से भी फाइट की है उनमें से ये सबसे ज्यादा ताकतवर है और इविल गॉड की ज्यादा पावर इस्तेमाल करने की वजह से अब तुम्हारे पास ज्यादा एनर्जी नहीं बची है, तुम ज्यादा से ज्यादा इस पावर को एक मिनट यूज कर पाओगे। इस पर यूचे कहता है कि कोई बात नहीं, इतना मेरे लिए काफी है। अब इसके बाद लड़ाई शुरू होती है और ये लड़ाई सबसे कम टाइम चलती है क्योंकि यहाँ जब जियाओलू यूचे पर हमला कर रहा था तो यूचे पहले उसके अटैक से बचता है और इसके बाद अपना फाइनल अटैक करते हुए उसे एक ही अटैक में वहाँ से दूर फेंक देता है। साथ ही साथ अटैक इतना ज्यादा खतरनाक था कि इसकी वजह से जियाओलू की मिस्टिक वेन्स पूरी तरह डैमेज हो चुकी थी, मतलब अब वो कल्टीवेशन नहीं कर पाएगा। ये देखते हुए लू लॉन्ग सेट का एक एल्डर आगे आता है और यूचे पर चिल्लाने लगता है, लेकिन यूचे कहता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, इसकी हालत बहुत खराब है, अगर आपने अभी इसका ट्रीटमेंट नहीं कराया तो ये जिंदा भी नहीं बच पाएगा। अब मजबूरन उस एल्डर को वहाँ से जाना पड़ता है, लेकिन सभी समझ चुके थे कि यूचे ने बहुत बड़ी गलती कर दी है क्योंकि अब लू लॉन्ग सेक्ट उसे छोड़ेगा नहीं। अब जब सब वहाँ से जा रहे थे तभी वो लड़का जिससे अभी-अभी यूचे की दोस्ती हुई है वो यूचे के पास आता है। इसका नाम ताई हैंग है। ये यहाँ आकर यूचे से कहता है कि तुमने थोड़ी सी गलती कर दी, उसका लू लॉन्ग सेक्ट तुमसे बदला लेने जरूर आएगा, पर फिर भी अगर तुम्हें कभी मेरी मदद की जरूरत हो तो तुम मुझे बता सकते हो। और अब इतना कहकर वो वहाँ से चला गया था। जिसके बाद सेक्ट लीडर अकेले में यूजे से कहते हैं कि तुमने आज हमारे सेक्ट की इज्जत बढ़ा दी, तुमने उन सभी को हरा दिया, जबकि हमारा सेक्ट अभी तक उन सभी से कमजोर माना जाता है। पर अभी मुझे टेंशन है कि अब तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा खतरा आ सकता है, पर चिंता मत करो, हम तुम्हें प्रोटेक्ट करेंगे। वैसे अब वो उससे ये भी पूछते हैं कि तुम इतने पावरफुल हो, फिर हमारे सेक्ट में ज्वाइन क्यों हुए? तुम्हें तो कोई भी पावरफुल सेक्ट एक्सेप्ट कर सकता है। इस पर यूजे बताता है कि उसे बस एक सेक्ट की जरूरत थी जिससे कि वो जल्द से जल्द अर्थ मिस्टिक लेवल तक पहुंच सके। ये सुनकर सेक्ट लीडर बहुत ही ज्यादा हैरान हो गए थे। वो कहते हैं कि उन्हें अर्थ मिस्टिक लेवल तक पहुंचने में पूरे 28 साल लगे थे, तुम वहाँ 3 साल में नहीं पहुंच सकते। इस पर यूजे कहता है कि नहीं, मैं पहुंच कर दिखाऊंगा। और इसके बाद अब वो वहां से चला गया था। जिसके बाद हम उसे उसके रूम में देखते हैं कि अभी जैस्मिन उससे कह रही थी कि तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी है, तुम्हें उस लड़के के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। इस पर यूजे कहता है कि मैं अपनी पावर को सहन नहीं कर पाया, मैं तो इतना पावरफुल अटैक यूज करना भी नहीं चाहता था, पर इविल गॉड की पावर अचानक से मेरे ऊपर हावी हो गई। ये सुनकर जैस्मिन कहती है कि तुमने देखा, एक स्टार की पार आते ही तुम्हारे अंदर इतनी पार आ गई कि तुम अब तुमसे करीबन 6 लेवल आगे के वॉरियर को भी हरा सकते हो। अब यूजे कहता है कि हाँ, तुमने सही कहा। वैसे अगले सीन में हम सेक्ट लीडर को देखते हैं जो अभी किसी लेडी से बात कर रहे थे। वो लेडी उनसे कह रही थी कि यूजे सच में पावरफुल है, वो आगे चलकर हमारी मदद कर सकता है। इस पर सेक्ट लीडर कहते हैं कि हाँ, मैं उसका पूरा ख्याल रखूंगा। अब इतने में ही उन्हें न्यूज मिलती है कि बाहर लू लॉन्ग सेक्ट का लीडर आया है और वो कह रहा है कि उन्हें यूजे चाहिए और अगर उन्हें यूजे नहीं मिला तो वो इस सेक्ट को तबाह कर देंगे। अब तभी सेक्ट लीडर वहां पर पहुंचते हैं और उन्हें साफ मना कर देते हैं, लेकिन जियाओलू का फादर उन्हें बताता है कि जियाओलू की शादी असल में ग्रेट सेक्ट के लीडर की बेटी के साथ होने वाली थी, लेकिन अब जियाओलू को इतनी चोट लगी है कि इस चीज से ग्रेट एल्डर को भी गुस्सा हो सकता है, इसलिए अगर तुम यूचे को हमारे हवाले नहीं करते हो तो उनके गुस्से के लिए तैयार रहना। अब सेक्ट लीडर को भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, पर फिर वो उससे कहते हैं कि अभी हम यूजे को तुम्हारे साथ नहीं भेज सकते क्योंकि अभी वो हमारे सेक्ट का डिसाइपल है और अगर ऐसे में तुम उसे कुछ भी करते हो तो इससे हमारे सेक्ट की बदनामी होगी। उनकी बात सही थी, इस वजह से जियाओलू का फादर मान जाता है। सेक्ट लीडर कहते हैं कि हम किसी तरह से उसे इस सेक्ट से निकाल देंगे और तुम्हें बता देंगे। अब जियाओलू का फादर उन्हें 10 दिन का टाइम देकर वहाँ से चला जाता है। वैसे सेक्ट लीडर ने डिसाइड कर लिया था कि अगर उन्हें यूचे को बचाने के लिए लू लॉन्ग सेक्ट से लड़ना भी पड़ा तो भी वो पीछे नहीं हटेंगे, पर अभी किसी ने उनकी ये सारी बात सुन ली थी। मगर इसके बाद हम यूचे को देखते हैं, वो अभी एक लो लेवल स्पिरिट पिल पर काम कर रहा था।
उसने एक ऐसी पिल बनाई है जो बिल्कुल उस फ्लेम ड्रैगन की स्पिरिट पिल की तरह दिखती है। वैसे अब वो अपनी स्पिरिचुअल वर्ल्ड में आकर जास्मीन को वो पिल दिखाना चाहता था, पर जब वो वहाँ आता है तो देखता है कि जास्मीन अभी सो रही है और उसे थोड़ी ठंड भी लग रही थी। इस वजह से वो उसे जाकर कंबल उड़ाता है, लेकिन इतने में ही जास्मिन की आंख खुल जाती है और वो थोड़ा गलत समझ लेती है और यूजे को लात मारते हुए वहाँ से दूर फेंक देती है। पर यूजे उसे रोकते हुए कहता है कि ये तुम क्या कर रही हो, मैं तो तुम्हें कुछ बताने के लिए आया था। इसके बाद यूजे उसे वो पिल दिखाने लगता है और अपने प्लान के बारे में बताता है, पर तभी गेट पर कोई नॉक करता है, इसलिए यूजे को वापस बाहर आना पड़ता है। वो देखता है कि अभी मिस लैन उससे मिलने आई है। वो यहाँ यूजे को वही सारी बातें बताने आई है क्योंकि उसने सेक्ट लीडर की हर बात सुन ली थी। यूजे ये सब सुनकर कहता है कि कोई बात नहीं, इसकी टेंशन तुम्हें लेने की जरूरत नहीं है। पर इस पर मिस लैन कहती है कि नहीं, जियाओ लियू का सेक्ट बहुत खतरनाक है, वो लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। अभी मिस लैन को यूजे की बहुत चिंता हो रही थी, पर तभी उसे एक आइडिया आता है। वो कहती है कि तुम मेरे साथ मेरी सिटी चल सकते हो। असल में वो कुछ ही दिन बाद यहाँ से वापस अपने घर जाने वाली है क्योंकि उसके फादर की थोड़ी तबीयत खराब है। वैसे अभी यूजे के पास पूरे दस दिन का समय है, तो वो इतने दिन में कभी भी चुपचाप उसके साथ जा सकता है और किसी को भी इस चीज का पता नहीं चलेगा, इसलिए यूजे उसे हाँ कर देता है। पर वो पूछता है कि आखिर तुम मेरी मदद क्यों कर रही हो, जिस पर मिस लैन कहती है कि कुछ नहीं, बस मैं तुम्हारी सीनियर हूँ इसलिए तुम्हारी मदद कर रही हूँ। इसके बाद अब वो वहाँ से चली गई थी। उसके जाने के बाद जैस्मीन बाहर आती है और यूजे से पूछने लगती है कि मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है, आखिर ये तुम्हारी मदद क्यों करेगी। तो इस पर यूजे कहता है कि चिंता की बात नहीं है, आखिर मैं हैंडसम ही इतना हूँ कि शायद वो मुझे प्रॉब्लम में नहीं देखना चाहती होगी। ये सुनकर जैस्मीन कहती है कि ऐसा सिर्फ तुम्हें लगता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि यूजे बेस बदलकर अभी उसी शॉप पर गया था जहां उसने फायर ग्रास सेल की थी। यहाँ अभी वो अपनी नई बनाई वो पिल को देने आया था। वो इसे देते हुए शॉप ओनर से कुछ कहता है और इसके बाद जब वो वहाँ से जाने लगा था तभी उसे एक और चीज दिखती है और वो उसे भी खरीद लेता है। वैसे बाहर आने के बाद वो एक बोर्ड लेकर हर तरफ घूम रहा था जिस पर लिखा हुआ था कि वो एक ग्रेट डॉक्टर है। तभी उसे दो लोग देखते हैं। असल में ये लू लॉन्ग सेक्ट के गार्ड हैं और इन्हें वहाँ के सेक्ट लीडर ने भेजा था सिटी के सभी डॉक्टर्स को लेने, जिससे वो जियाओ लू को ठीक कर सके। अब यहाँ पर वो लोग यूजे को देखते हैं तो कहते हैं कि ये तो कोई पागल बुढ़ा आदमी है, लेकिन अब उन्हें हर एक डॉक्टर को साथ ले जाना है, इस वजह से वो उसे भी अपने साथ ले जाने लगते हैं। अब अगले सीन में यूजे वहाँ पहुँच चुका था। यहाँ वो देखता है कि यहाँ और भी कई डॉक्टर्स आए हुए थे जियाओ लू का इलाज करने के लिए, लेकिन वो किसी काम के नहीं थे। इस वजह से जियाओ लू का फादर उन्हें गुस्सा कर कर वहाँ से भगा रहा था। अब यूजे वहाँ पर पहुँचता है तो वो यूजे को देखकर उससे भी थोड़ी बदतमीजी से बात करता है और अपने गार्ड से कहता है कि ये तुम किस बेवकूफ को उठा लाए। उसे यूजे कोई अच्छा डॉक्टर नहीं लग रहा था, प्लस यूजे की हरकतें भी बेवकूफों वाली थी। वैसे तभी यूजे सामने एक डॉक्टर को देखता है जिसके हाथ में एक पिल थी जो कि वो अभी जियाओलू के लिए लाया था। यूजे उस पिल की बुराई करते हुए कहता है कि ये पिल किसी काम की नहीं है, इसमें एनर्जी की बहुत कमी है, इससे जियाओलू को कोई फायदा नहीं होने वाला। और इसके बाद अब वो उस डॉक्टर को देखते हुए उसे उसी की बीमारियां गिनाने लगता है। ये देखकर यहाँ सेक्ट लीडर और बाकी सभी वो डॉक्टर भी यूजे से उसकी बीमारियों की दवाई पूछने लगता है, पर फिर उसे वहाँ से निकाल दिया जाता है क्योंकि वो किसी काम का नहीं था। वैसे अब यूजे यहाँ उसी मास्टर को देखता है जो कि जियाओलू के साथ वहाँ उस लड़ाई के दौरान था। इस मास्टर को देखने के बाद यूजे उसकी भी बीमारियां उसे बताता है। वो कहता है कि तुम्हारी बॉडी पर सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स लॉक हो चुके हैं, लगता है तुम्हें कल्टीवेशन करने में बहुत प्रॉब्लम होती होगी। और इसके बाद वो उसकी प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है। ये देखकर सभी हैरान थे। तभी वहाँ पर सेकंड एल्डर आते हुए कहने लगते हैं कि ये तो कोई महान डॉक्टर लगते हैं। अब वो सेक्ट लीडर यानी कि जियाओलू के फादर से कहने लगा था कि हमें इन्हें भी एक मौका देना चाहिए। यहाँ जियाओलू के फादर खुद भी यही चाहते थे। वो तुरंत ही हाँ करता है, जिसके बाद यूजे यहाँ जियाओलू के पास आता है। ये लोग भी आगे बढ़ रहे थे, लेकिन यूजे उन्हें बाहर निकाल देता है। अब वो बाहर इंतजार कर रहे थे। कुछ देर में यूजे बाहर आता है और बताता है कि उसने जियाओलू का थोड़ा सा इलाज कर दिया है, लेकिन बाकी इलाज वो थोड़ा आराम करने के बाद करेगा। अब जब जियाओलू के फादर वहाँ उसके पास आते हैं तो वो देखते हैं कि अभी जियाओलू के चेहरे पर कुछ अजीब सी चीज लगी थी जिससे बहुत बदबू आ रही थी। ये देखकर उसे गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि मैं इस नकली डॉक्टर को छोड़ूंगा नहीं। लेकिन तभी सेकंड एल्डर आगे आते हुए कहते हैं कि आप इस बदबू में ये तो भूल ही गए कि यंग मास्टर को होश आ चुका है। अब ये चीज जैसे ही जियाओलू का फादर नोटिस करता है तो वो हैरान हो जाता है। वो तुरंत ही कहता है कि उस डॉक्टर को जो भी मेडिसिन चाहिए उसे वो दो, हमें उस जैसा डॉक्टर कहीं नहीं मिल सकता। अब यहाँ इस तरफ यूजे तो मजे से खाना खा रहा था, उसे जो चाहिए वो एक बार कहने से मिल रहा था। अब तभी उसके सामने जैस्मिन आती है और पूछती है कि तुमने सच में जियाओलू को होश में ला दिया, आखिर तुम्हें इतनी पावरफुल मेडिसिन बनाना कैसे आती है? इस पर यूजे उसे अपने पास्ट लाइफ के बारे में बताता है, लेकिन जैस्मिन कुछ भी समझ नहीं पा रही थी, इसलिए यूजे उससे कहता है कि कोई बात नहीं, तुम ये समझ लो कि मुझे ये पहले से ही आता था। वैसे अब इसके बाद वो वापस से वहाँ जियाओलू को देखने के लिए जाता है। उसे जानने को मिलता है कि जियाओलू पहले से ठीक हो गया है, लेकिन अब यूजे हैरान होने का, वहाँ से जाने का नाटक करने लगता है।
वो कहता है कि तुमने जियाओलू को बिना मुझसे पूछे कुछ खिलाया है। इस पर उसका फादर हाँ करता है, पर फिर यूचे वहाँ से जाने लगता है और कहता है कि तुमने मेरी परमिशन नहीं ली, इसका मतलब तुम्हें अब मेरी कोई जरूरत नहीं है। अब इस चीज से जियाओलू का फादर बहुत ज्यादा चिंता में आ गया था। वो तुरंत ही माफी मांगता है और कहता है कि अब की बार से हमसे ऐसी गलती नहीं होगी, लेकिन इस बार हमें माफ कर दीजिए। अब यूजे कहता है कि अब इस बार मैं तुम्हें माफ कर देता हूँ क्योंकि जियाओलू मुझे अपने ग्रैंडसन की तरह लगने लगा है। यूजे उन्हें एक नकली बनाई हुई स्टोरी सुनाता है। वो कहता है कि उसका भी जियाओलू की तरह एक ग्रैंडसन था, पर उसे भी इसी तरह की कोई बीमारी थी, लेकिन तब मुझे इस बारे में नहीं पता था कि इसका इलाज क्या है, इस वजह से मैं उसे ठीक नहीं कर पाया और वो मारा गया। ये सुनकर जियाओलू के फादर कहने लगते हैं कि जियाओलू भी आपके ग्रैंडसन की तरह है, जिसके बाद जियाओलू भी वहाँ से यूचे को ग्रैंडपा कहकर बुलाता है और अब यूचे भी ड्रामा करते हुए उसके पास आ जाता है और अब वो छुपकर अपनी एनर्जी का इस्तेमाल जियाओलू पर करता है, जिसकी वजह से यहाँ जियाओलू की भी बॉडी में बहुत पेन हो रहा था और फिर वो चीखने भी लगा था, लेकिन अब यूचे ही उसका इलाज करता है, जिसके बाद जियाओलू की बॉडी भी मूव करने लगी थी, जबकि पहले वो हिल नहीं पा रहा था। ये देखकर जियाओलू का फादर और बाकी सभी बहुत ज्यादा हैरान हो चुके थे। यूजे उनसे कहता है कि मुझे अभी इसका आगे भी इलाज करना है, लेकिन मुझे कुछ मेडिसिन की जरूरत है। इस पर जियाओलू का फादर बताता है कि हमारे ट्रेजर पवेलियन के अंदर बहुत सारे मेडिसिन रखी हुई है, जिसके बाद वो यूजे को वहाँ पर जाने की परमिशन दे देता है और यहाँ उसके साथ सेकेंड एल्डर को भी भेजता है। अब वहाँ पर आने के बाद यूजे अलग-अलग तरह की मेडिसिन देखता है। वहाँ पर कई तरह की स्मेल थी, लेकिन फिर भी यूजे बताता जा रहा था कि किस बॉक्स में कौन सी मेडिसिन रखी हुई है और उसे कौन सी चाहिए। अब जब सभी मेडिसिन मिल जाती हैं तो वो वहाँ से लौटने वाले थे, लेकिन इतने में ही यूचे को एक तलवार दिखती है। सेकंड एल्डर बताता है कि ये तलवार बहुत ही ज्यादा रेयर है, ऐसी दुनिया में सिर्फ एक ही तलवार है और इसके अंदर मिस्टिक टाइगर स्पिरिट की एनर्जी है। साथ ही यूजे यहाँ पर कुछ गन्स और बॉम्ब्स को भी देखता है। यूजे को नहीं पता था कि ये क्या है, लेकिन फिर सेकंड एल्डर उसे उनके बारे में बताता है। अब कुछ दिन इसी तरह बीत जाते हैं। हम देखते हैं कि जियाओलू पहले से ज्यादा ठीक हो चुका था और अब वो चलने भी लगा था। वो यहाँ यूजे के पास आकर उससे कहता है कि मुझे अपनी पूरी एनर्जी वापस चाहिए, जिससे मैं फिर से स्ट्रांग बन सकूं और उस लड़के को सबक सिखा सकूं जिसने मेरा ये हाल किया है। अब इस पर यूजे कहता है कि हाँ, तुम बहुत जल्द स्ट्रांग बन सकते हो, लेकिन उसके लिए हमें ड्रैगन स्पिरिट पिल चाहिए होगी। पर अब इतना सुनकर जियाओलू का फादर कहने लगता है कि ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ड्रैगन स्पिरिट पिल्स हमारे यहाँ मिलना नामुमकिन है। पर अब यूजे उससे कहता है कि ऐसा नहीं है, मैं एक जगह जानता हूँ जहाँ तुम्हें वो पिल मिल सकती है। अब यूजे उस जगह का नाम बताता है और इसके बाद हम देखते हैं कि अब जियाओलू भी वापस से आराम करने चला गया था और जियाओलू का फादर और वो सेकंड एल्डर भी उसी जगह की तरफ जाने लगे थे जिसका पता यूचे ने उन्हें दिया है। मगर अब तभी यूचे उनसे कहता है कि मुझे अभी कुछ और मेडिसिन भी चाहिए, पर इस पर जियाओलू का फादर कहता है कि अभी तो हम ड्रैगन स्पिरिट पिल लेने जा रहे हैं, लेकिन अब वो यूचे को ही चाबी दे देता है और कहता है कि आप खुद ही वो मेडिसिन ले लेना। और इसके बाद जियाओलू का फादर और वो सेकंड एल्डर वहाँ से चले गए थे। अभी यहाँ और कोई भी नहीं था, सिर्फ जियाओलू था जो कि सो रहा था और यूचे था। अब यूचे तुरंत ही वहाँ ट्रेजर पेविलियन के अंदर आ जाता है और हर एक चीज को अपने पास रख लेता है और इसके बाद वो बाहर आता है और जियाओलू को उठाकर कहता है कि मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ। साथ ही यहाँ पर वो अपना रूप एकदम से बदलता है, जिसकी वजह से जियाओलू बहुत डर चुका था। अब अगले सीन में हम जियाओलू के फादर और उस सेकंड एल्डर को देखते हैं जो कि उस शॉप पर पहुंच चुके थे और यहाँ उन्हें वो पिल भी मिल गई थी। असल में यूचे ने उस शॉप ओनर को वो पिल देते हुए कहा था कि मेरा एक आदमी यहाँ आएगा और इस पिल को तुमसे मांगेगा तो तुम उसे ये पिल दे देना। अभी शॉप ओनर को भी नहीं पता कि ये पिल नकली है। यूचे ने ये पिल इसलिए बनाई थी क्योंकि वो इस चीज की पहले से प्लानिंग कर रहा था। अब जब जियाओलू का फादर वापस अपने पैलेस में लौटता है तो उसे यही लग रहा था कि वो पिल असली है, लेकिन अब जब जियाओलू के पास आकर वो देखता है कि जियाओलू की हालत बहुत खराब है। साथ ही एक गार्ड वहाँ पर आकर बताता है कि ट्रेजर पेविलियन के अंदर से सारा ट्रेजर भी गायब हो चुका है। ये सुनकर वो बहुत ही ज्यादा हैरान था। साथ ही उसके हाथ से वो पिल नीचे गिर जाती है और टूट जाती है, जबकि ड्रैगन पिल असल में नहीं टूट सकती। वो समझ जाता है कि ये सब यूजे की ही चाल थी, वो असल में कोई और ही था। साथ ही इस बात से उसे इतना बड़ा झटका लगा था कि इससे वो वहीं गिरकर बेहोश हो गया था। यहाँ बाहर हम देखते हैं कि यूजे अभी उस पैलेस को छोड़कर जा रहा था, लेकिन तभी बाहर उसे वो दूसरा मास्टर मिलता है। वो पूछता है कि आप कहाँ जा रहे हो, तो इस पर यूजे उससे कहता है कि अभी मैंने जियाओलू का इलाज किया है, इसलिए मैं बस थोड़ा टहलने जा रहा हूँ। अब वो मास्टर उसे जाने देता है, लेकिन तभी उस मास्टर को एक मैसेज आता है। वो समझ जाता है कि यूजे ने जरूर कुछ गड़बड़ की है और इसी वजह से वो भाग रहा है। अब वो तुरंत ही यूजे पर हमला करना शुरू कर देता है, पर तभी यूजे एक बॉम्ब ब्लास्ट करता है। यहाँ जैस्मिन यूजे से कहती है कि वो उसकी मदद कर सकती है, लेकिन ऐसा करने से उसकी जान भी खतरे में आ जाएगी, क्योंकि अभी उसके पास इतनी एनर्जी नहीं है कि वो उस मास्टर को हरा पाए। इसलिए अब यूजे कहता है कि कोई बात नहीं, मैं इसे अकेला हरा सकता हूँ। अब यूजे ने वो सारी गन्स भी निकाल ली थी जो उसे वहाँ ट्रेजर पेवेलियन से मिली हैं, लेकिन इससे भी उस मास्टर को रोक पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। अब वो यूचे पर इतना खतरनाक अटैक करता है कि इससे यूचे नॉर्मल रूप में आ चुका था। असल में इस अटैक से उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी डिस्टर्ब हो गई थी, साथ ही वो नीचे भी गिरने लगा था।
मगर अब इतने में वहाँ पर मिस लैन आ जाती है और उसे अपने फ्लाइंग बीस्ट के ऊपर बैठाकर वहाँ से ले जाने लगती है। लेकिन ये देखकर उस मास्टर को गुस्सा आ जाता है, जिसके बाद वो मिस लैन के बीस्ट पर भी हमला करने वाला था। लेकिन ये दोनों किसी तरह से उसके अटैक से बच जाते हैं। अभी वहाँ से निकलते वक्त यूजे मिस लैन से पूछ रहा था कि आखिर वो यहाँ क्या कर रही है, जिस पर मिस लैन बताती है कि सेक्ट में सभी को चिंता हो रही थी कि आखिर यूजे कहाँ चला गया। उन्हें लग रहा था कि शायद लू लॉन्ग से यूजे को उठाकर ले गया, इसलिए वो यहाँ उसे देखने आई थी। अब जब वो वहाँ से थोड़ा हवा में आ गए थे, तभी हम देखते हैं कि वो मास्टर भी अपने स्पिरिचुअल बीस्ट के ऊपर बैठकर इनका पीछा करना शुरू कर देता है। यहाँ वो बार बार मिस लैन के उस स्पिरिचुअल बीस्ट पर हमला कर रहा था, जिस वजह से यूजे भी अपनी गन्स निकाल लेता है और उस मास्टर के स्पिरिचुअल बीस्ट के ऊपर चलाने लगता है। मगर अब इस चीज में यूजे का बैलेंस बिगड़ चुका था और वो नीचे गिरने लगा था, पर तभी मिस लैन उसे बचा लेती है। पर उसी दौरान वो मास्टर यूजे से उसकी गन छीन लेता है। यूजे समझ चुका था कि अगर वो अभी हवा में रहे तो इससे मिस लैन के स्पिरिचुअल बीस्ट को चोट लग सकती है, साथ ही इससे मिस लैन को भी चोट लग सकती है, इसलिए अब वो नीचे कूद जाते हैं। लेकिन अब इतने में ही अटैक उन्हें लग जाता है, इस वजह से नीचे गिरते हुए उनका बैलेंस बिगड़ रहा था और इस चीज में उन्हें ज्यादा चोट भी लग सकती थी। यूजे वैसे तो कुछ नहीं कर सकता था, पर फिर वो जैस्मीन से हेल्प मांगता है। जैस्मीन कहती है कि मैं तुम्हारी हेल्प तो कर सकती हूँ, पर इसमें तुम्हें बहुत खतरा है। अब यूजे कहता है कि कोई बात नहीं, वैसे भी अगर हम यहाँ से गिरते हैं तो हम मर ही जाएंगे। अब जैस्मीन उसकी मदद करती है, वो उसे अपनी कुछ पावर दे देती है, जिसके बाद वो नीचे सेफली लैंड करते हैं। यहाँ पर मिस लैन तो पूरी तरह से ठीक थी, लेकिन यूजे बेहोश हो चुका था। अभी मिस लैन को लग रहा था कि वो मारा गया, इस वजह से वो दुखी थी और वो कह रही थी कि मुझे तुम्हें बचाने के लिए आना ही नहीं चाहिए था। पर तभी यूजे होश में आकर कहता है कि नहीं, वो पूरी तरह से ठीक है। अब वो वहाँ से निकलने वाले थे, पर उन्हें बहुत पावरफुल एनर्जी महसूस होती है। ये एनर्जी किसी हाई लेवल बीस्ट की थी। तभी वो देखते हैं कि दो बच्चे अभी उनकी तरफ भागते हुए आ रहे हैं और उनके पीछे कुछ बीस्ट पड़े हैं। ये बीस्ट अभी यूजे और मिस लैन को वहाँ घेर लेते हैं, लेकिन तभी यूजे अपने पास से उस ड्रैगन पिल को निकालता है, जिसकी एनर्जी इतनी ज्यादा थी कि वो सभी बीस्ट वहाँ से डर कर भाग गए थे। अब वो दोनों बच्चे यूजे और मिस लैन को वहाँ अपने फादर के पास लेकर जाते हैं, लेकिन जब वो वहाँ पहुँचते हैं तो उनका फादर इन दोनों को देखकर गुस्सा होता है और इनके ऊपर हमला करने लगता है। उसे लगा था कि यूजे और मिस लैन दोनों बुरे हैं, पर फिर वो दोनों बच्चे उसे बताते हैं कि यूजे और मिस लैन ने उनकी जान बचाई थी। अब उनके फादर पहले इनसे माफी मांगते हैं और फिर इन्हें अपने विलेज में ले जाने लगते हैं। असल में वो उस विलेज के लीडर हैं। ये विलेज वैसे तो उस जंगल की दूसरी तरफ ही है, लेकिन ये इतना छुपा हुआ है कि इसके बारे में किसी को भी नहीं पता। यहाँ अंदर आते वक्त जैस्मिन और यूजे दोनों को ही एक बहुत पावरफुल एनर्जी महसूस हो रही थी। ये किसी फीनिक्स मिस्टिक बीस्ट की एनर्जी थी। उन्हें नहीं पता था कि ये किसी ट्रेजर की एनर्जी है या खुद वो बीस्ट यहाँ रह रहा है, लेकिन एक चीज वो दोनों ही समझ गए थे कि यहाँ कुछ तो छुपा हुआ है। अब रात के समय यूजे विलेज लीडर से पूछता है कि आप लोग यहाँ इतनी सुरक्षा से रहते हैं, आखिर आप किस चीज को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। साथ ही वो यहाँ फीनिक्स स्पिरिट बीस्ट की भी बात करता है। ये सुनकर विलेज लीडर कहने लगता है कि शायद तुम भी उसी इरादे से आए हो जिस इरादे से सब यहाँ आते हैं। अब यूजे कहता है कि नहीं, वो दोनों यहाँ किसी ट्रेजर के लिए नहीं आए हैं, वो बस किसी से डर कर भाग रहे थे, इस वजह से वो यहाँ पहुँच गए। यूजे उनसे कहता भी है कि अगर आपको हम पर भरोसा नहीं है तो हमें यहाँ से चले जाना चाहिए, लेकिन इस पर विलेज लीडर कहने लगते हैं कि नहीं, मुझे तुम पर भरोसा है, तुम यहाँ रह सकते हो, लेकिन हाँ, अगर तुमने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो हमें तुमसे लड़ना होगा। अब अगले दिन हम देखते हैं कि यूजे अभी उन दोनों बच्चों के साथ खेल रहा था, तभी अचानक से उसे कुछ आवाज सुनाई देती है। हमें जानने को मिलता है कि लू लॉन्ग सेट का वो मास्टर अभी कुछ गार्ड्स के साथ वहाँ उस इनविजिबल बैरियर के बाहर पहुँच चुका था। वो मास्टर यहाँ इस विलेज की एनर्जी को महसूस कर पा रहा था। वो कहता है कि शायद ये उसी एंशिएंट फिनिक्स बीस्ट की एनर्जी है और इसके बाद वो डिसाइड करता है कि वो यहाँ यूजे और मिस लैन को भी पकड़ेंगे और साथ में उस ट्रेजर को भी साथ ले जाएंगे। अब वहाँ विलेज के अंदर यूजे और मिस लैन जब बाहर आकर देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि कोई उस इनविजिबल बैरियर को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहा है, मगर ये जो बैरियर है ये इतना ज्यादा पावरफुल है कि कोई इसे ऐसे ही डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता। वहाँ बाहर अभी उस मास्टर को ऐसा करने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन फिर वो अपने स्पिरिचुअल बीस्ट का इस्तेमाल करता है, जिसके बाद वो उस बैरियर को डिस्ट्रॉय करने में कामयाब हो जाता है। लेकिन अब तभी वो गांव वाले भी वहाँ आगे आकर अपनी पार से एक और बैरियर क्रिएट करते हैं। ये भी पहले वाले की तरह पावरफुल था, लेकिन उस मास्टर ने एक बार फिर अपने स्पिरिचुअल बीस्ट का इस्तेमाल कर कर इस बैरियर को भी डिस्ट्रॉय कर दिया था। इस चीज से गांव के सभी लोग समझ चुके थे कि ये जो भी है वो बहुत ताकतवर है, लेकिन ये जानकर भी विलेज लीडर आके लड़ने के लिए आ जाते हैं, लेकिन तभी वो मास्टर उन पर हमला कर कर उन्हें इंजर्ड कर देता है। साथ ही उनकी तलवार भी टूट चुकी थी, पर इतने में ही मिस लैन वहां पर आकर उन्हें बचा लेती है। लेकिन इस दौरान विलेज लीडर बेहोश हो चुके थे। अब बाकी जो गार्ड्स थे वो यहाँ मिस लैन के ऊपर भी हमला करने वाले थे, पर मिस लैन उनके अटैक से बचती है और अपनी पूरी पावर से उन पर हमला करती है। लेकिन अब इतने में ही एक गार्ड पीछे से आकर उस पर हमला कर कर उसे नीचे गिरा देता है। साथ ही अब वो फिर से उस पर हमला करने वाले थे, लेकिन अब गांव के लोग भी उसकी मदद करते हैं और मिस लैन को बचाने लगते हैं, मगर वो भी उन गार्ड्स के सामने ज्यादा देर नहीं टिक पाते। लेकिन तभी वहां पर यूचे आ जाता है और अपनी गन से उन्हें शूट करने लगता है। ये देखकर वो मास्टर हैरान था, लेकिन वो कहता है कि वो अब यूचे को अपने साथ जिंदा पकड़ कर ले जाएगा। इसके बाद वो तुरंत ही यूचे पर हमला करने के लिए आगे बढ़ने वाला था, लेकिन इतने में ही यूचे वहाँ पहले की तरह ही एक बॉम्ब को ब्लास्ट कर देता है। इस ब्लास्ट के बाद वो मास्टर और उसके सारे साथी वहाँ से बाहर फेंक गए थे, जिसके बाद यूजे सभी गांव वालों से कहता है कि हमें फिर से एक बैरियर क्रिएट करना होगा। और वो लोग बात मानकर एक बैरियर क्रिएट कर लेते हैं। ये भी पहले की तरह ही स्ट्रॉन्ग था, लेकिन फिर भी वो जानते थे कि ये जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
अब यूजे उन सभी से कहता है कि हमारे पास एक ही तरीका है, हमें उस गुफा में जाना होगा जहाँ पर आप लोग उस फिनिक्स बीस्ट के ट्रेजर को प्रोटेक्ट करते हो। लेकिन अब ये सुनकर गांव वाले कहते हैं कि हमें इस चीज की परमिशन नहीं है। पर तभी विलेज लीडर का बेटा कहने लगता है कि मेरे फादर अभी बेहोश हैं, इसका मतलब मैं ही तब तक के लिए इस विलेज का लीडर हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग यूजे जो कह रहा है वो बात मानो। वैसे यूजे की बात सही थी, क्योंकि अगर वो यहाँ रहे तो जो महिलाएं हैं और जो बच्चे हैं वो भी मारे जाएंगे, इसलिए अब वो सभी बात मान लेते हैं और उस गुफा की तरफ जाने लगते हैं। अब जब वो वहाँ अंदर आ रहे थे तभी वो मास्टर भी वहाँ पहुँच चुका था, लेकिन उस गुफा के बाहर एक बना हुआ बैरियर उन्हें रोक लेता है। ये वाला बैरियर इतना ताकतवर था कि इस बैरियर को वो मास्टर और उसके गार्ड्स मिलकर भी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। वैसे इस बैरियर को यूजे और बाकी सभी ने विलेज लीडर की बेटी की पार की वजह से खोला था, क्योंकि सिर्फ फिनिक्स ब्लड लाइन के लोग ही उस बैरियर को हटा और लगा सकते हैं। अब ये लोग अंदर आ चुके थे और फिर कुछ ही देर में विलेज लीडर को भी होश आने लगा था। यूजे उनसे पूछता है कि कहीं इस गुफा में आने का कोई दूसरा रास्ता तो नहीं, जिस पर विलेज लीडर कहता है कि नहीं, यहाँ आने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। पर अब जब बात निकली ही है, वो यहाँ यूजे को सब बात बताने का फैसला करते हैं, क्योंकि यूजे ने एक बार फिर से उनकी जान बचाई है। असल में फिनिक्स बर्ड का ट्रेजर कोई कीमती चीज नहीं है, बल्कि ये तो एक श्राप है। असल में बहुत पहले फिनिक्स बर्ड यहाँ पर आए और वो इस गुफा में रहने लगी। साथ ही वो यहाँ के लोगों से खुश थे, इसलिए उसने यहाँ इस गुफा के आने के दो ट्रायल टेस्ट सेट किए। अगर कोई भी इन दोनों टेस्ट को पूरा करता है तो उसे फिनिक्स बर्ड की पार मिलेगी। लेकिन तब के टाइम पर जब यहाँ इस विलेज का लीडर था, उसने बहुत बड़ी गलती की और उसने बार-बार इस ट्रायल को देते हुए खुद को बहुत स्ट्रॉन्ग बना लिया। लेकिन क्योंकि फिनिक्स बर्ड को इस पर गुस्सा आ गया था, इसलिए उसने फिनिक्स ब्लड लाइन वाले सभी लोगों को श्राप दे दिया, जिसकी वजह से अब इन लोगों की पार बिल्कुल बढ़ नहीं सकती। उनकी पार बस एक ही स्टेज पर रुक जाती है और फिर उसे बढ़ाने का कोई भी दूसरा रास्ता भी नहीं है। वो यहाँ यूजे से कह रहे थे कि तुम हमारी ब्लड लाइन से नहीं हो, ये श्राप सिर्फ हमारी ब्लड लाइन के लिए है। इसका मतलब अगर तुम उन दोनों टेस्ट को पार करते हो तो तुम्हें उसकी पार मिल सकती है और फिर तुम तुम्हारी जान भी बचा पाओगे। वो यूजे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि वो उस ट्रायल को पास करके और एक बार फिर उनकी जान बचा ले। अब यूजे भी उनकी बात मान लेता है और जब यूजे उस जगह पर जाता है तो वहाँ सबसे पहले उसे फिनिक्स बर्ड की आवाज सुनाई देती है, जो कि उससे कह रही थी कि ये दोनों टेस्ट बहुत खतरनाक होने वाले हैं और इसमें यूजे की जान भी जा सकती है, इसलिए अगर वो लौटना चाहे तो लौट सकता है। पर यूजे उससे कहता है कि नहीं, उसे ये ट्रायल पास करना ही है। अब इसके बाद ट्रायल स्टार्ट होता है। अभी यूजे की तरफ बहुत सारी छोटी-छोटी फायर फिनिक्स बर्ड की स्पिरिट बढ़ रही थी। ये बहुत ज्यादा थी और इन सभी में आग लगी हुई थी। यूजे जानता है कि उसे आग से कुछ नहीं होगा, लेकिन ये आग थोड़ी अलग तरह की थी।
जिस वजह से उसे थोड़ा पेन सहना पड़ रहा था। यूजे के लिए ये इतना ज्यादा भी मुश्किल नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे जैसे वो फिनिक्स बर्ड बढ़ते जा रही थी, यूजे का दर्द भी बढ़ते जा रहा था और यही दर्द उसकी इविल गॉड पावर के साथ अटैच हो जाता है, जिसकी वजह से अचानक से इविल गॉड की पावर रिलीज होने लगती है और इसी वजह से वो सभी नॉर्मल फायर फिनिक्स बर्ड बड़े ही आसानी से खत्म हो जाती हैं। लेकिन अब इसके बाद वहाँ सामने लावा में से एक बहुत बड़ी फिनिक्स बर्ड निकल कर आती है, जो कि यूजे पर हमला कर रही थी। पर अब यूजे ने भी उसे बहुत ही आसानी से बीच में से काट दिया था, जिस वजह से वो फिर से लावा में गिर जाती है। लेकिन अब जब वो फिर से निकलती है तो वो फिर से ठीक हो चुकी थी और इस बार वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो चुकी थी। यूजे समझ गया था कि इस तरह से उसे नहीं मारा जा सकता। तभी जैस्मीन कहती है कि इस बर्ड के सर पर कुछ क्रिस्टल जैसी चीज है, शायद हम उस क्रिस्टल को डिस्ट्रॉय कर कर इसे खत्म कर सकते हैं। अब यूजे वैसा ही करता है, पर इसका भी कोई फायदा नहीं था क्योंकि फिनिक्स बर्ड फिर से लावा में गिरकर ठीक हो चुकी थी और साथ ही अब वो पिछली दोनों बार से दुगनी ताकतवर भी हो चुकी थी। अब यूजे को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तभी जैस्मिन उससे कहती है कि हमें इस फिनिक्स बर्ड के हार्ट पर हमला करना होगा क्योंकि वही इसकी पावर पॉइंट है और उसी से इसे एनर्जी मिल रही है। इसके बाद यूजे फिर से उसकी बात मान लेता है, लेकिन ऐसा करना थोड़ा मुश्किल था, पर फिर भी किसी तरह से यूजे आगे बढ़कर अपनी तलवार को वहाँ उस फिनिक्स बर्ड के हार्ट में इंजेक्ट करने में कामयाब हो जाता है। फिनिक्स बर्ड अब हिल भी नहीं सकती थी, इस वजह से यूजे इस चीज का फायदा उठाते हुए उसके हार्ट को ही डिस्ट्रॉय कर कर उस फिनिक्स बर्ड को हरा देता है। उसे लग रहा था कि उसने दोनों ट्रायल पूरे कर लिए क्योंकि उसके हिसाब से ये दो ट्रायल थे, लेकिन ये बस एक ही टेस्ट था। अब तभी अचानक से जमीन क्रैक होने लगती है और यूजे वहाँ से नीचे गिर जाता है, जिसके बाद जब वो नीचे आता है तो फिनिक्स बर्ड उससे कहती है कि बहुत अच्छे, तुमने पहला ट्रायल पार कर लिया, लेकिन दूसरे ट्रायल में तुम्हारी पार काम नहीं आएगी, बल्कि इस बार तुम क्या डिसीजन लेते हो और तुम्हारा दिल कितना साफ है ये देखा जाएगा। इसके बाद अब जब ये ट्रायल स्टार्ट होता है तो यूजे एक दूसरी जगह पर आ चुका था। यहाँ वो आसपास देख ही रहा था कि तभी अचानक एक लड़की वहाँ आती है। ये लड़की असल में वही है जिसे यूजे अपनी पिछली लाइफ में प्यार करता था, लेकिन इसे कुछ बुरे लोगों ने मार दिया था। इसे देखते ही यूजे को अपना बहुत पुराना प्रॉमिस याद आता है। यूजे ने इससे कहा था कि वो उसे हमेशा प्रोटेक्ट करेगा, लेकिन यूजे ऐसा कर नहीं पाया। अभी ये दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश थे और तुरंत ही गले लग गए थे, लेकिन अचानक से वो लड़की एक चाकू निकालकर यूजे पर हमला कर देती है। यूजे उसे ऐसा करता देख लेता है, लेकिन वो उसे रोकता नहीं है, बल्कि वो उसे खुद को चाकू मारने देता है। इस वजह से यूजे वहाँ पर मारा जा चुका था, इसलिए अब वो वापस यहाँ फिनिक्स बर्ड के सामने आ गया था। यहाँ फिनिक्स बर्ड उससे पूछती है कि तुम चाहते तो आराम से उस अटैक से बच सकते थे, तुमने बेवकूफी क्यों दिखाई? तो इस पर यूजे कहने लगता है कि पिछली लाइफ में मैंने उसे प्रॉमिस किया था कि मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगा, लेकिन फिर भी मैं उसे प्रोटेक्ट नहीं कर पाया और इस चीज को मैं इस लाइफ में भी नहीं भुला पाया हूँ। इस वजह से मैं चाहता था कि वो मुझे मारे, जिससे मेरा थोड़ा सा गिल्ट कम हो जाए।
अगर तुम चाहो तो फिर से मुझे वहाँ भेज सकती हो, लेकिन मैं इस बार भी खुद को नहीं बचाऊंगा। अब ये सुनकर फिनिक्स बर्ड हैरान थी, पर फिर वो यूजे को बताती है कि यूजे ने इस ट्रायल को पास कर लिया है क्योंकि यूजे ने बिल्कुल सही फैसला लिया। अब यहाँ वो यूजे को अपनी ब्लड लाइन की पार दे देती है, साथ ही बाकियों के मुकाबले वो यूजे को तीन गुना पार देती है क्योंकि उसे पता है कि यूजे रीइंकार्नेट हुआ है। साथ ही साथ यूजे के पास हेवनली पॉइजनस पर्ल की पार है। वो यहाँ यूजे को एक स्पिरिट पिल भी देती है और इसके बाद वो एक टेक्निक बताती है जिसका यूज यूजे कर सकता है, लेकिन यहाँ के सिर्फ विलेज वालों को बचाने के लिए वो इस टेक्निक को बाद में यूज नहीं कर पाएगा। साथ ही ये टेक्निक अधूरी थी, इस वजह से यूजे को उसे सीखने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, पर उसे खुद ही इसे कंप्लीट करना होगा। वैसे अभी वहाँ बाहर करीबन दो दिन बीत चुके थे, इस वजह से खाने की कमी हो रही थी और सभी भूख के मारे परेशान थे। ये देखते हुए मिस लैन फैसला करती है कि वो बाहर जाकर खाना लेकर आएगी। अभी उस मास्टर ने गांव का सारा खाना एक जगह इकट्ठा कर लिया था, जिससे कि अगर कोई उसे लेने आए तो वो उसे पकड़ सके। अब जब मिस लैन वहाँ पहुँचती है तो अचानक से एक गार्ड उस पर हमला कर देता है। अभी वो सभी बस सोने का नाटक कर रहे थे। यहाँ मिस लैन पकड़ी जाती है, लेकिन इतने में ही वहाँ पर यूजे फिनिक्स बर्ड के क्लोन के साथ आ जाता है। ये क्लोन उसने खुद क्रिएट किया है क्योंकि ये पार खुद उसे फिनिक्स बर्ड ने दी है। यहाँ पर यूजे मिस लैन को बचा लेता है। साथ ही अभी बाकी वो लोग जिनके ऊपर यूजे ने फिनिक्स बर्ड के क्लोन से हमला किया था वो सारे जलकर मर जाते हैं। ये देखने के बाद वो मास्टर समझ चुका था कि वो यूजे को कुछ नहीं कर सकता, इसलिए वो वहाँ से भाग जाता है। अब यूजे अपनी पार से बाकी जितने भी लोग थे उन्हें भी खत्म कर देता है। इसके बाद फिनिक्स बर्ड वहाँ आकर सिर्फ यूजे से बात करते हुए कहती है कि कांग्रेचुलेशन, तुमने मेरी पार को पा लिया है और तुमने उस सीक्रेट टेक्निक को भी सीख लिया है। अभी वो यूजे से भी बहुत खुश थी, इसलिए वो कहती है कि तुम मुझसे जो चाहो मांग सकते हो। अब इतना सुनकर यूजे कहता है कि अगर हो सकता है तो आप इन गांव वालों के ऊपर से अपना श्राप हटा दो। अब फिनिक्स बर्ड ने प्रॉमिस कर दिया था, इस वजह से वो मान जाती है और गांव वालों से उस श्राप को हटा देती है। अगले ही दिन यूजे अपने फिनिक्स बर्ड के क्लोन के साथ सभी गांव वालों को बताता है कि उनके ऊपर से ये श्राप हट चुका है। इससे सभी लोग बहुत ज्यादा खुश थे और सभी यूजे का शुक्रिया कह रहे थे। पर इसके बाद यूजे और मिस लैन वहाँ से जाने को कहते हैं क्योंकि अब उन्हें जल्द से जल्द इंपीरियल सिटी पहुँचना है। असल में उस सिटी में मिस लैन का घर है। वैसे अब वो वहाँ से निकल चुके थे, लेकिन इंपीरियल सिटी बहुत दूर है, इस वजह से उन्हें रास्ते में कई बार रूम रेंट पर लेना पड़ता है जिससे वो वहाँ रात गुजार सके। मगर वो जिस भी होटल में जाते वहाँ उन्हें सिंगल रूम ही मिलता है, जिस वजह से उन्हें साथ में ही रात गुजारनी पड़ रही थी। असल में यूजे पहले से ही होटल मैनेजर से डील कर कर फिक्स कर लेता था कि वो मिस लैन के सामने यही कहे कि उनके होटल में एक ही रूम है, इससे अब धीरे धीरे वो दोनों ही बहुत करीब आने लगे थे। पर अब इस तरह से आगे बढ़ते हुए वो कुछ ही दिनों में इंपीरियल सिटी पहुंच चुके थे। यहाँ पर आने के बाद उनकी सबसे पहले सेक्ट लीडर से मुलाकात होती है। हमें जानने को मिलता है कि यहाँ उन्हें सभी मास्टर केन कहकर बुलाते हैं। तो अब मास्टर केन यहाँ मिस लैन को देखकर बहुत खुश थे। वो तुरंत ही उसके पास आकर उससे पूछते हैं कि तुम ठीक तो हो, जिस पर मिस लैन कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ। वैसे उन्होंने अभी यूचे को इग्नोर कर दिया था। यहाँ यूचे को तो अभी कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, पर ऐसा लग रहा था जैसे कि मास्टर केन को मिस लैन की कुछ ज्यादा ही चिंता थी। अब मिस लैन भी उनसे पूछती है कि उसके फादर की तबीयत अब कैसी है, तो इस पर मास्टर केन कहते हैं कि हाँ वो पहले से ठीक है, लेकिन उन्होंने मिस लैन के गुम जाने की बात उन्हें नहीं बताई थी। इस पर मिस लैन उन्हें थैंक यू कहती है। अब तभी वहाँ यूएन बाओ आ जाता है। वो यूचे को देखकर बहुत खुश था और वो उसे बार बार ब्रदर इन लॉ कह रहा था। यूचे उसे फिर से समझाता है कि किसी लड़की के सामने मुझे ब्रदर इन लॉ मत कहा करो। अब यूएन बाओ ने हाँ कर दी थी। इसके बाद वहाँ मुरोंग भी आता है। वो यहाँ मिस लैन के पास आकर उससे कह रहा था कि मुझे तुम्हारी बहुत चिंता हो रही थी और इसलिए मैंने खाना पीना छोड़ दिया था। मिस लैन जानती थी कि वो नाटक कर रहा है, इस वजह से वो उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देती। वैसे वो यहाँ मास्टर केन से कहती है कि यूचे अब शेनफेंग एकेडमी को ज्वाइन करने की सोच रहा है। इस पर मास्टर केन कहते हैं कि ये तो अच्छी बात है। वैसे अब इसके बाद वो वहाँ से जाने लगी थी। यूजे पूछता है कि तुम कहाँ जा रही हो, तो वो बताती है कि वो अपने फादर से मिलने के लिए जा रही है। अब यूजे भी साथ चलने को कहता है, पर मिस लैन उसे मना कर देती है और अब उसके जाने से पहले यूजे उसे वो गन्स दे देता है जो उसने वहाँ ट्रेजर पेविलियन के अंदर से चुराई थी। अब मिस लैन उसे थैंक यू कहती है और वहाँ से चली जाती है। अभी उन दोनों को इतना पास देखकर मूरोंग अंदर से बहुत जल रहा था। मिस लैन के जाने के बाद वो यूचे से पूछने लगता है कि आखिर तुम दोनों के बीच चल क्या रहा है। इस पर यूजे कहता है कि तुम्हें इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं, ये हमारे बीच की बात है। और इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगा था, पर फिर मूरोंग उसे फिर से रोकता है। इस चीज से यूजे थोड़ा इरिटेट हो गया था, इस वजह से वो उल्टा मूरोंग को ही चढ़ाने लगता है। इससे मूरोंग को गुस्सा आ गया था, इसलिए उसने तुरंत ही यूजे पर हमला कर दिया था। इसके बाद उन दोनों के बीच बहुत खतरनाक लड़ाई होती है और अंत में यूजे उसे बहुत आसानी से हराकर नीचे गिरा देता है। मूरोंग समझ गया था कि वो यूजे को नहीं हरा सकता, पर फिर भी वो यूजे को धमकी देकर वहाँ से चला गया था। अब इस चीज से मास्टर केन को चिंता होने लगती है। वो यूजे को बताते हैं कि मूरोंग का भाई बहुत ही ज्यादा पावरफुल डिसाइपल है। यहाँ हमें जानने को मिलता है कि शेंगफेंग एकेडमी असल में तीन अलग अलग पार्ट में डिवाइडेड है, जिसमें इनर डिसाइपल, आउटर डिसाइपल और सेंट्रल डिसाइपल्स आते हैं। वो बताते हैं कि जो आउटर डिसाइपल्स होते हैं वो सबसे स्ट्रॉन्ग है और इनर डिसाइपल्स आउटर डिसाइपल्स के बाद आते हैं। यहाँ उनके एकेडमी में टोटल हंड्रेड इनर डिसाइपल्स हैं, जिसमें मूरोंग का भाई 73 पोजीशन पर आता है। वो ये भी कहते हैं कि वो यूजे से बहुत ज्यादा ताकतवर हैं। इस पर यूजे कहता है कि मुझे भी स्ट्रॉन्ग बनना है।
आखिर मैं शेंग फैंग अकेडमी को ज्वाइन कैसे कर सकता हूँ? इस पर मास्टर केन कहने लगते हैं कि इसके लिए तुम्हें एक टेस्ट देना होगा, तुम पहले से स्ट्रांग हो, इस वजह से अगर तुम सिर्फ उस टेस्ट को पास कर लेते हो तो तुम्हें एक सेंट्रल डिसाइपल बना दिया जाएगा और तुम्हारी किस्मत अच्छी है क्योंकि वो टेस्ट आज ही हो रहा है। अब यूजे युआन बाओ को लेकर वहाँ से जाने लगा था। इसके बाद हम मिस लान को देखते हैं, वो अभी अपने फादर के पास आती है। हमें जानने को मिलता है कि यहाँ की जो सबसे बड़ी रॉयल फैमिली है मिस लैन, उसी फैमिली की प्रिंसेस है और मिस लैन का असली नाम किंग यू है, इसलिए अब से हम उसे मिस यू ही कहेंगे। अब अभी जब वो अपने फादर से मिलती है तो उसके फादर उससे मिलकर अभी बहुत खुश थे, पर तबीयत खराब होने की वजह से वो अभी अच्छे से चल नहीं पा रहे थे। दूसरी तरफ यूजे वहाँ उस टेस्ट के लिए पहुँच चुका था। वो देखता है कि अभी दो डिसाइपल्स लड़ रहे थे, तभी वो पहला डिसाइपल उस दूसरे डिसाइपल को वहाँ बहुत बुरी तरह पीट कर वहाँ से बाहर फेंक देता है। इस चीज से उस दूसरे डिसाइपल को भी बहुत ज्यादा चोट आई थी, उसे आगे चलकर कल्टीवेशन में बहुत प्रॉब्लम होने वाली थी। लेकिन फिर यूचे उसकी थोड़ी मदद करता है और फिर उस दूसरे लड़के से कहता है कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया। इस पर वो सामने वाला डिसाइपल कहने लगता है कि मेरी कोई गलती नहीं है, ये लड़ाई ही ऐसी है। यहाँ यूजे को बहुत गुस्सा आ रहा था, इसलिए अब वो उस लड़के को सबक सिखाने के लिए उसे चैलेंज करता है। वैसे उस लड़के का नाम फेंग है और ये सेंट्रल डिसाइपल्स रैंक पर है। अब जब यूजे उसे लड़ने के लिए आगे आता है तभी वहाँ पर मास्टर केन आते हैं। यहाँ उनके साथ एक दूसरा डिसाइपल भी आ रहा था। ये डिसाइपल इनर डिसाइपल रैंक पर है और इसका नाम सी कॉन्ग है। ये यहाँ आकर यूजे से कहता है कि तुम्हें इसकी चाल में नहीं फंसना चाहिए, ये लड़का ऐसे ही सभी को भड़काता है जिससे कि ये उनसे फाइट कर सके। ये एक खास फैमिली से बिलोंग करता है, इनके पास एक बहुत ही पावरफुल टेक्निक है। यूजे कहता है कि मुझे इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे इससे फाइट कर कर उसे इसकी गलती समझानी है। इसके बाद अब उन दोनों में लड़ाई शुरू होती है, जिसके दौरान अभी फेंग यहाँ अपने सामने उसी बैरियर को क्रिएट करता है जो उसकी खास टेक्निक है। इसकी खासियत है कि इस पर जो भी अटैक करो वो उतनी ही तेजी से वापस उसी पर आ जाता है जिसने वो अटैक किया हो। लेकिन अब यूजे आगे बढ़कर एक ही अटैक में उसे डिस्ट्रॉय कर देता है। यूजे का अटैक पावरफुल था, इस वजह से वो बैरियर उसके अटैक को नहीं रोक पाया। अभी जब यूजे फिर से अटैक करने के लिए बढ़ रहा था तो इस बार फैंग अपने सामने उस बैरियर की तीन लेयर्स को क्रिएट करता है, लेकिन यूजे ने इसे भी डिस्ट्रॉय कर दिया था। ये देखकर फेंग और बाकी सभी बहुत हैरान थे, लेकिन अभी फेंग ने हार नहीं मानी थी। वो फिर से यूचे को आगे बढ़ने को कहता है और इस बार वो अपने ब्लड के साथ कनेक्ट करते हुए उस बैरियर का लास्ट स्ट्रॉन्गेस्ट फॉर्म क्रिएट करता है। ये फॉर्म बहुत पावरफुल है, लेकिन अगर ये गलती से डिस्ट्रॉय हो जाए तो इससे फेंग की जान भी खतरे में आ सकती है। अब यूजे उस पर हमला करता है, जिस दौरान हम देखते हैं कि यूजे इस बार उस बैरियर को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाया था, लेकिन फिर वो अपनी इविल गॉड की पावर को थोड़ा सा रिलीज करता है, जिसकी वजह से ये बैरियर भी डिस्ट्रॉय हो जाता है और फेंग सीधा एरिना के बाहर की तरफ गिरता है। वैसे अब वहाँ फेंग का मास्टर भी आ गया था। वो कह रहा था कि ये तुमने बहुत गलत किया, तुम्हें किसी पर भी इस तरह से अटैक नहीं करना चाहिए। लेकिन अब यूजे भी उससे कहता है कि गलती इसकी है, मेरी नहीं।
अब इतने में ही वहाँ पर मुरोंग और उसका भाई भी आ चुका था। मुरोंग का भाई यहाँ यूजे पर हमला करने लगता है, लेकिन तभी सी कॉन्ग आगे आकर उसे रोक लेते हैं। वो कहते हैं कि तुम सीनियर डिसाइपल हो, इसलिए तुम्हें किसी जूनियर डिसाइपल पर हमला नहीं करना चाहिए। पर अब यूजे आगे आकर उसे रोक देता है और कहता है कि आपको आगे आने की जरूरत नहीं, ये मेरी वजह से यहाँ आया है तो इससे मैं ही लड़ूंगा। पर अब यूजे भी जानता था कि ये लड़का बहुत स्ट्रांग है, इस वजह से वो अभी इससे नहीं लड़ सकता। यूजे कहता है कि मुझे तीन महीने का टाइम चाहिए, जिसके बाद हम लड़ाई कर सकते हैं। अब मूरोंग का भाई भी जानता था कि यूजे कमजोर है और तीन महीने में वो उसकी बराबरी नहीं कर सकता, इस वजह से मूरोंग का भाई मान जाता है और उनके बीच में ये शर्त लग जाती है कि जो भी शर्त हारेगा उसे सामने वाले की बात माननी होगी। अब इतने में ही वहाँ शेंगफेंग एकेडमी के एक और मास्टर की एंट्री होती है। ये है मास्टर वू और अब वो ये सब देखकर बहुत ज्यादा खुश थे क्योंकि ऐसे चैलेंजेस से डिसाइपल आपस में ही और ज्यादा स्ट्रांग बनते हैं। वो कहते हैं कि ये लड़ाई फेयर तो नहीं होगी क्योंकि यूजे अभी बहुत कमजोर है, लेकिन अब हम उसे सभी सुविधा देंगे जिससे कि वो खुद को स्ट्रांग बना सके। वो कहते हैं कि यूजे उनके ट्रेजर पेवेलियन के अंदर से जो भी चीज चाहे ले सकता है। साथ ही साथ सेंट्रल डिसाइपल और इनर डिसाइपल्स को जो जो पर्क्स मिलते हैं वो भी यूजे को मिलने चाहिए। अब यहाँ पर जैस्मिन ये चीज देखकर बहुत खुश थी। वैसे मास्टर वू के जाने के बाद वहाँ सी कॉन्ग यूजे से कहने लगते हैं कि तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी, तुम्हें पता भी है कि वो लड़का एक इनर डिसाइपल है। इस पर यूजे कहता है कि कोई बात नहीं, मैं उसे हराऊंगा। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि अभी मिस यू अपने फादर के पास खड़ी हुई थी। यहाँ हमें जानने को मिलता है कि उसके फादर रॉयल फैमिली के एम्परर हैं और उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। मिस यू उनसे कह रही थी कि चिंता मत कीजिए फादर, आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। लेकिन इतने में ही अब वहाँ पर एक लड़का आता है। हमें जानने को मिलता है कि ये मिस यू का बड़ा भाई है। वो अभी यहाँ पर अपने फादर की हेल्थ देखने आया था। असल में उसे एम्परर की पोजीशन चाहिए, इस वजह से वो यही चाहता है कि उसके फादर मारे जाएं, क्योंकि इसके बाद ये सारा राज्य उसे ही मिलेगा। वो यहाँ आकर यही कह रहा था कि आज भी आप जिंदा मिले। यहाँ मिस यू को तो उसे देखकर बहुत गुस्सा आ रहा था। उसका भाई अब उनके छोटे भाई मतलब थर्ड प्रिंस की बात निकालता है। वो बताता है कि वो भी दूसरे सेक्टर का सपोर्ट ले रहा है खुद को स्ट्रांग बनाने के लिए, लेकिन वो नहीं जानता कि मेरा साथ कौन दे रहा है। अब उसकी बातें सुनते हुए मिस यू को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो तुरंत आगे आती है और अपनी तलवार निकालकर उसकी गर्दन पर रख देती है, जिसके बाद अब उसके भाई को वहाँ से जाना ही पड़ता है। अभी मिस यू के फादर उससे कह रहे थे कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मुझे समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं, मैं तुम्हें भी अपनी पोजीशन नहीं दे सकता और इन दोनों को देने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि उसके बाद हमारी रॉयल फैमिली कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं बचेगी। अब मिस यू उनसे कहती है, चिंता मत कीजिए, मैं एक लड़के को अपने साथ लेकर आई हूँ, वो बहुत स्ट्रांग है, वो हमारी मदद कर सकता है। इस पर उसके फादर कहते हैं कि काश जैसा तुमने सोचा है वैसा ही हो। इसके बाद अब मिस यू वहाँ से चली गई थी। अगले सीन में हम यूजे और सीकोंग को देखते हैं जो कि ट्रेजर पेवेलियन के बाहर आ चुके थे। अब जब वो अंदर आते हैं तो यहाँ पर उन्हें बहुत सारे स्वॉर्ड बॉक्स दिखते हैं।
सी कॉन्ग कह रहा था कि तुम इनमें से किसी भी एक स्वॉर्ड को चुन सकते हो। हर डिसाइपल एक ही स्वॉर्ड चुन सकता है, क्योंकि यहाँ से एक ट्रेजर ले जाने की परमिशन है। अब वो यूचे को बहुत सी तलवार दिखाता है, लेकिन यूचे को कोई सी पसंद नहीं आती। लेकिन तभी यूचे को एक स्वॉर्ड दिखती है, जिसके अंदर से बहुत ही डेंस एनर्जी निकल रही थी। यूचे तुरंत ही उसे लेने को कहता है। ये देखकर सी कॉन्ग उसे वार्न करता है और कहता है कि इस तलवार को कोई नहीं चुनता। अब यूचे जब उसे उठाकर देखता है तो उसे पता चलता है कि ये तलवार बहुत ही भारी है, इसलिए कोई इसे नहीं चुनता, क्योंकि कोई इसे उठा ही नहीं सकता। अब यूचे कैसे तैसे उसे उठा तो पा रहा था, पर उसे वो ज्यादा देर तक उठाकर नहीं रख पाता। सी कॉन्ग कहता है कि तुम्हें दूसरी तलवार देख लेनी चाहिए, यहाँ पर बहुत सारी पावरफुल तलवार हैं, लेकिन अब यूचे ने मन बना लिया था। वो कहता है कि मुझे यही चाहिए। सी कॉन्ग ये देखकर बहुत हैरान थे, पर वो कुछ कह नहीं सकता था। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि रात हो चुकी थी। यूजे अभी उस तलवार को लेकर थोड़ी प्रैक्टिस कर रहा था, जिससे वो कम से कम उसे उठा तो पाए। अब धीरे धीरे इसमें वो थोड़ा कामयाब भी हो रहा था, क्योंकि अब उसे वो तलवार थोड़ी कम भारी लग रही थी। अब तभी वहाँ जैस्मीन आती है और उससे पूछती है कि आखिर तुमने यही तलवार क्यों चुनी? तो इस पर यूजे कहने लगता है कि ये तलवार मुझे बहुत खास लग रही थी और ये बहुत भारी भी है, इस वजह से अगर मैं इसके थ्रू सही से अटैक करना सीख जाऊं तो सामने वाला डिसाइपल मुझे अपनी तलवार से रोक ही नहीं सकता। और वो ये भी कहता है कि जब मैं पावरफुल बन जाऊंगा फिर हमें डरने की और फिर से इस तरह से भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, साथ ही फिर मैं तुम्हें प्रोटेक्ट भी कर सकता हूँ। अब उसकी बातें सुनकर जैस्मीन थोड़ी सी उदास हो गई थी। यूजे को ये चीज समझ नहीं आती, पर जैस्मीन बताती है कि यूजे बिल्कुल उसके भाई की तरह बातें कर रहा है। अब यूजे ये बात सुनकर हैरान था कि जैस्मीन का कोई भाई भी है। जैस्मीन बताती है कि उसका भाई बहुत अच्छा था और बहुत स्ट्रांग भी था। उसके पास भी इसी तरह की एक हैवी स्वॉर्ड थी जिसे वो गार्डियन स्वॉर्ड कहता था। वो इतना पावरफुल था कि उसे हरा पाना अच्छे अच्छे की बस की बात नहीं थी और वो हमेशा यही कहता था कि वो हमेशा जैस्मीन और उसकी मदर को प्रोटेक्ट करेगा। अब आगे क्या होगा ये तो हमें नहीं पता, पर जैस्मीन यहाँ बात को थोड़ा सा बदलते हुए कहती है कि उसे कई सारी टेक्निक्स पता है जो कि वो यूचे को सिखा सकती है। यूचे इस चीज से बहुत खुश था, जिसके बाद वो दोनों वापस अपने कमरे में आ जाते हैं। यहाँ पर आकर अभी जैस्मीन यूजे के माइंड में उसी टेक्निक को डाल देती है। इस टेक्निक का नाम ग्रेट दाओ बुद्धा टेक्निक है। अब यूजे ये देखकर खुश था कि उसे इस टेक्निक की प्रैक्टिस वगैरह नहीं करनी पड़ेगी, पर फिर जैस्मीन बताती है कि अभी उसे इस टेक्निक को मास्टर भी करना होगा। इस चीज में उसके भाई को करीबन एक महीना लगा था, लेकिन यूजे को इसमें उसके हिसाब से ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि यूजे उसके भाई से कम लेवल पर है। अब वो कोशिश करता है, लेकिन इसके बाद वो एक अलग सी जगह पर आ चुका था जहाँ वो बादलों के ऊपर था और तभी अचानक से वो नीचे गिरने लगता है और होश में आ जाता है।
जैस्मिन कहती है कि तुम्हें इसमें बहुत टाइम लगने वाला है। तभी वहाँ पर मिस यू आती है। वो थोड़ी चिंता में लग रही थी। वैसे वो यूजे को यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशंस कहने के लिए आई थी क्योंकि उसने शेंग फेंग एकेडमी को ज्वाइन कर लिया है, पर साथ ही साथ अभी उसे यूजे की चिंता भी हो रही थी क्योंकि यूजे ने मूरोंग के भाई को चैलेंज किया है जो कि बहुत पावरफुल डिसाइपल है। यूजे कहता है कि चिंता मत करो, मैं उसे हरा दूंगा। अब जब मिस यू वहाँ से जाने वाली थी तो उसके पहले वो यूजे को एक जेड क्रिस्टल देती है और कहती है कि अगर तुम इसे कभी भी डिस्ट्रॉय करोगे तो मुझे तुम्हारे बारे में पता चल जाएगा और मैं तुरंत वहाँ पर आ जाऊंगी। अब यूजे उसे थैंक यू कहता है। वैसे यूजे को अभी वो थोड़ी टेंशन में लग रही थी। अब वो उससे इसकी वजह पूछता है तो इस पर मिस यू बताती है कि उसका फादर बीमार है, इस वजह से वो थोड़ी टेंशन में है। यूजे कहता है कि चिंता मत करो, मैं दो मिनट में उनकी बीमारी का पता लगा लूंगा। लेकिन अब मिस यू कहने लगती है कि नहीं, उनके पास बहुत सारे डॉक्टर्स हैं और अभी वो इलाज करा रहे हैं। असल में वो यूजे को अपनी असली आइडेंटिटी बताना नहीं चाहती थी, पर इसके बाद भी यहाँ यूजे को भी अब थोड़ा सा डाउट होने लगा था। वैसे अब अगले दिन हम देखते हैं कि सी कॉन्ग अभी यूजे को वहाँ उस सिटी के एक एनर्जी टावर के अंदर लेकर आया था जहाँ पर सभी कल्टीवेटर्स कल्टीवेट करने के लिए आते हैं। यहाँ पर एनर्जी का फ्लो बहुत ज्यादा है, इस वजह से उन्हें कल्टीवेशन में बहुत हेल्प मिलती है। अब यहाँ आने के बाद यूजे सामने एक बड़ा सा क्रिस्टल देखता है जिस क्रिस्टल पर पूरे सौ नाम लिखे हुए थे। ये इस एकेडमी के हंड्रेड ग्रेट डिसाइपल्स का नाम है, जिसमें से एक नाम सिर्फ सत्रह साल के लड़के का था। लेकिन यूजे को जानने को मिलता है कि भले ही उस लड़के ने खुद को बहुत स्ट्रांग बना लिया था, लेकिन एक लड़ाई हार जाने के बाद से उसे अभी तक किसी ने नहीं देखा है। इसके बाद अभी यूजे आगे बढ़ते हुए कुछ हैरानी से सोच रहा था। ये देखकर सी कॉन्ग कहने लगता है कि मैं जानता हूँ तुम हैरान हो क्योंकि तुमने एक नॉर्मल सी एकेडमी में इतने पावरफुल डिसाइपल होने का एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। लेकिन अब वो बताता है कि हर पावरफुल डिसाइपल का सपना होता था कि वो शेंग फेंग एकेडमी को ज्वाइन कर सके, लेकिन अभी धीरे धीरे शेंग फेंग एकेडमी की ग्लोरी थोड़ी सी कम हो गई है क्योंकि यहाँ की जो रॉयल फैमिली है उसमें एम्परर बनने के लिए फर्स्ट प्रिंस और थर्ड प्रिंस आपस में लड़ाई कर रहे हैं। लेकिन अब वो यूचे से इस बारे में ज्यादा ना सोचने को कहता है। इसके बाद हम देखते हैं कि अगले सीन में यूचे उस जगह पर आ चुका था जहां वो कल्टीवेशन कर सकता है। यहाँ वो सोचता है कि उसे भी उसी टेक्निक की प्रैक्टिस करनी चाहिए जो उसे जैस्मीन ने दी है। अब उस ग्रेट दाओ बुद्धा टेक्निक का यूज करते वक्त वो फिर से उन्हीं क्लाउड्स के बीच आ चुका था जहां उसे इस बार एक स्पिरिट दिखती है। वो स्पिरिट कहती है कि तुमने बहुत कुछ झेला है, तुम्हारी पिछली लाइफ भी बिल्कुल अच्छी नहीं थी और ये लाइफ भी कुछ खास नहीं जा रही है। यहाँ यूचे को भी अभी वही सारी मेमोरीज दिखाई दे रही थी और यूचे इससे दुखी भी हो गया था। अब वो स्पिरिट कहती है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें इस सब बुरी यादों से दूर करा सकती हूँ, तुम्हें बस मेरे बनाए एक गेट से होकर गुजरना होगा, बाद में तुम्हारे साथ हर चीज अच्छी होने लगेगी, साथ ही तुम एक नॉर्मल लाइफ जी पाओगे। अब यूजे कहता है कि नहीं, उसे नॉर्मल लाइफ नहीं जीनी। ये देखकर वो स्पिरिट भी हैरान थी और अब सही डिसीजन लेने की वजह से यूजे को फाइनली ग्रेट दाओ बुद्धा टेक्निक सीखने की ऑफिशियल परमिशन मिल जाती है।
अब जब यूचे ही बाहर आता है तो जैस्मिन उससे कहती है कि तुमने टेस्ट को पास कर लिया है, अगर तुम एक आसान रास्ता चुनते तो कभी भी इस टेक्निक को नहीं सीख पाते। यहाँ वो ये भी बताती है कि इस खास टेक्निक में कई सारे लेवल्स हैं, जैसे अभी यूचे को ये टेक्निक मिली है तो अभी वो इसके फर्स्ट लेवल पर है। वैसे जैस्मिन उससे ये भी कहती है कि कमाल है, तुमने सिर्फ तीन दिन के अंदर इस टेक्निक को पा लिया। ये सुनकर यूचे थोड़ा हैरान था। वो कहता है कि तीन दिन, तो इस पर जैस्मिन कहने लगती है कि हाँ, तुम्हें उस वर्ल्ड में तीन दिन बीत चुके हैं। अब यहाँ से सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि अभी मास्टर वू और मास्टर केन साथ में बैठे हुए थे और बात कर रहे थे, जहाँ मास्टर वू को अभी थोड़ी चिंता हो रही थी क्योंकि यूचे को तीन दिन हो चुके हैं उस एनर्जी टावर में गए हुए। इस पर मास्टर केन कहते हैं कि आप चिंता मत कीजिए। वैसे इसके बाद अब हम वापस से यहाँ एनर्जी टावर के अंदर आ जाते हैं। अभी यूचे कल्टीवेशन कर रहा था और उसी टेक्निक को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा रहा था। कुछ देर में वो ब्रेक थ्रू कर लेता है, लेकिन अब उसकी एनर्जी धीरे धीरे कम पड़ने लगी है। उसे जानने को मिलता है कि इस टेक्निक की वजह से ही ऐसा हो रहा है। जैस्मीन कहती है कि तुम्हें जल्द से जल्द मैजिक क्रिस्टल ढूंढने होंगे, उनसे तुम अपनी एनर्जी रिकवर कर सकते हो। अब वो तुरंत ही वहाँ से निकलने लगा था। बाहर आने के बाद उसे युआन बाओ मिलता है जो कि यूचे से ही मिलने के लिए आ रहा था। वो यहाँ यूचे को देखकर बहुत खुश था। यूचे भी बातों बातों में पूछता है कि आजकल तुम्हारी ट्रेनिंग कैसी चल रही है। इस पर युआन बाओ कहता है कि हाँ, मेरी ट्रेनिंग अच्छी चल रही है और मेरे दोस्त भी मेरी मदद कर रहे हैं। लेकिन अब तभी यूचे देखता है कि युआन बाओ को तो थोड़ी सी चोट लगी हुई है। यूचे समझ गया था कि उसकी किसी के साथ लड़ाई हुई है, लेकिन युआन बाओ खुद से किसी से लड़ने वालों में से नहीं है। इस वजह से यूचे वजह पूछता है तो युआन बाओ पहले तो नहीं बता रहा था, लेकिन फिर वो बाद में उसे वजह बता देता है, जिसके बाद वो दोनों वहीं उस जगह पर पहुंच चुके थे जहां वो लड़के थे जिन्होंने युआन बाओ को मारा था। अब यहाँ आकर यूचे उन्हें बहुत बुरी तरह पीटता है। एक लड़का कह रहा था कि वो किसी फेमस ग्रुप का मेंबर है और वो यहाँ अपना बैच भी यूचे को दिखाता है। यूचे को उस ग्रुप के बारे में इतनी ज्यादा नॉलेज नहीं थी, लेकिन फिर भी वो बैच को रख लेता है क्योंकि इसे लग रहा था क्योंकि उसे लग रहा था कि ये बैच फ्यूचर में शायद उसके काम आ सकता है। इसके बाद वो बाहर आकर युआन बाओ को समझाता है कि उसे खुद को स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। अब युआन बाओ भी हाँ करके वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद जैस्मिन यूचे से कह रही थी कि ये स्ट्रॉन्ग शायद ही बन पाएगा क्योंकि इसकी कल्टीवेशन बहुत स्लो है, जिस वजह से इसे स्ट्रॉन्ग बनने में टाइम लगेगा। साथ ही ये बहुत सीधा है, इस वजह से लोग इसका फायदा उठाते हैं। तुम्हें भी इसकी ज्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए, वरना इससे अपने ऊपर ही ध्यान नहीं दे पाओगे। मगर अब उसकी इन बातों में यूचे को और ज्यादा चिंता होने लगी थी। अगले सीन में हम देखते हैं कि यूचे वहाँ पहुँच चुका था जहाँ पर उसे वो क्रिस्टल मिल सकता है। अब यहाँ उसे क्रिस्टल के बारे में पता चल गया था कि वो इन्हीं के पास है, लेकिन वो आदमी कह रहा था कि मैं तुम्हें ये क्रिस्टल नहीं दे सकता, पर तभी यूचे वो बैच दिखाता है, जिसके बाद वो आदमी तुरंत ही उसे वो क्रिस्टल दे देता है। अब जब यूचे वहाँ से बाहर आ रहा था तभी उसे एक लड़की दिखती है। यूचे उसे देखकर हैरान सा लग रहा था क्योंकि इस लड़की के अंदर से बहुत ही ज्यादा पावरफुल एनर्जी निकल रही है।
जैस्मिन कहती है कि तुम्हें इस पर ध्यान नहीं देना चाहिए, ये तुमसे बहुत ताकतवर है। लेकिन यूजे कहता है कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे अब जब यूजे आगे बढ़ने वाला था, तभी वो लड़की वहाँ आकर यूजे से पूछती है कि क्या वो क्रिस्टल तुमने खरीदा है? असल में वो उसी क्रिस्टल को खरीदने आई थी क्योंकि उसे उनकी बहुत ज्यादा जरूरत है। अब ये सुनते ही यूजे ने तुरंत ही उसकी बीमारी का पता लगा लिया। वो कहता है कि अच्छा, तो अपनी बीमारी के लिए इन्हें लेना चाहती हो। इस पर वो लड़की बहुत हैरान थी, मगर अब वो डबल कीमत देने को कहती है। लेकिन यूजे इस पर भी मना कर देता है और कहता है कि इससे तुम्हारी वो बीमारी ठीक नहीं हो सकती। और अब इतना कहकर वो वहाँ से चला जाता है। अब यूजे जब घर पहुँचता है तो देखता है कि वो वहाँ भी पहुँच चुकी थी। वो यूजे से कह रही थी कि क्या तुम्हें इस बीमारी का इलाज पता है, और अगर नहीं तो मुझे वो क्रिस्टल दे दो, मैं यहाँ से चली जाऊंगी। यूजे कहता है कि ये क्रिस्टल तुम्हारे कोई काम का नहीं, लेकिन चिंता मत करो, मैं इस बीमारी को ठीक कर सकता हूँ, लेकिन इसके बदले में मेरी तीन शर्त होंगी। अब पहली शर्त ये कि उस लड़की को अपना नाम बताना होगा, लेकिन इस शर्त के लिए वो लड़की साफ मना कर देती है, जिसके बाद यूजे कहता है कि ठीक है, पर फिर मैं तुम्हें लिटिल फेयरी कहकर बुलाऊंगा। और अब दूसरी शर्त में वो उससे उसके चेहरे का मास्क हटाने को कहता है, पर इस बार भी वो लड़की मना कर देती है। यूजे कहता है कि तुम मेरी कोई भी बात नहीं मान रही, लेकिन अब यूजे थोड़ा सोच समझकर कुछ काम की बात करता है। वो कहता है कि उसे कुछ मंथ तक की प्रोटेक्शन चाहिए। अब इस चीज के लिए लिटिल फेयरी ने तुरंत ही हाँ कर दी थी। यहाँ यूजे अपनी थर्ड शर्त नहीं बताता। वो कहता है कि वो शर्त मैं वक्त आने पर तुम्हें खुद बता दूंगा। अब यूजे उसकी नर्व्स चेक करता है तो यूजे को समझ आ जाता है कि आखिर वो किस प्रॉब्लम में फंसी है। उसकी एक खतरनाक आइस बीस्ट के साथ फाइट हुई थी और ये उसी आइस बीस्ट का स्पिरिट पॉइजन है। अब यूजे समझ गया था कि लिटिल फेयरी को ठीक करने के लिए उसे उस स्पिरिट को लिटिल फेयरी के अंदर से बाहर निकालना होगा। अब यूजे तुरंत ही उसके फेस को टच करता है, लेकिन अब लिटिल फेयरी थोड़ा गलत समझ लेती है और गुस्से में तुरंत ही अटैक करते हुए यूजे को वहाँ से बहुत दूर फेंक देती है। इस चीज से यूजे बेहोश हो चुका था, लेकिन उसने उस स्पिरिट को बाहर निकाल लिया था। अब तीन दिन बाद यूजे को होश आता है। यूजे देखता है कि लिटिल फेयरी वहीं पर बैठी हुई है। वो कहती है कि तुम सच में कमाल के हो, तुमने सिर्फ तीन दिन में हील कर लिया, जबकि मेरे अटैक के बाद कोई इतना जल्दी हील नहीं कर पाता। अब वो यूजे से उसके असली आइडेंटिफिकेशन पूछती है, पर यूजे तो अभी अलग ही बात कर रहा था। वो उससे कहता है कि तुमने मुझ पर अटैक किया, जबकि मैं तो तुम्हारी मदद कर रहा था। इस पर लिटिल फेयरी कहने लगती है कि हाँ, मुझे बाद में पता चला और अभी तुम इसी वजह से जिंदा हो। अब यूजे उसे कहने लगता है कि वैसे तुम जितना बुरा बनने का नाटक करती हो उतनी बुरी हो नहीं, तुम उस दिन से मेरा यहाँ पर ख्याल रख रही हो। इस पर लिटिल फेयरी कहती है कि हाँ, क्योंकि गलती मेरी थी। अब इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगी थी। यूजे उसे रोकता है और पूछता है कि क्या तुम अभी जा रही हो, जिस पर वो कहती है कि चिंता मत करो, मैं अपना प्रॉमिस नहीं भूलूंगी। इतना कहकर अब वो वहाँ से चली जाती है। यूजे अभी उसी के बारे में सोच रहा था, क्योंकि यूजे जब उसकी बीमारी चेक कर रहा था तो उसे पता चला था कि लिटिल फेयरी की जो मिस्टिक वेन्स है वो बहुत ही ज्यादा अच्छे लेवल पर है। इसका मतलब वो बहुत ताकतवर है।
अब तभी वहाँ पर जैस्मीन आती है और यूजे पर गुस्सा करते हुए कहती है कि तुम खुद से प्रॉब्लम क्यों क्रिएट करते हो, तुम इससे मारे भी जा सकते थे, अभी तुम सिर्फ ग्रेट द बुद्धा टेक्निक की वजह से जिंदा बचे हो। अब यूजे उससे माफी मांगता है। वैसे अब यूजे वापस लौटने वाला था, लेकिन जैस्मीन कहती है कि तुम्हें ट्रेनिंग करनी चाहिए। वो तुरंत ही उसे दूसरे वर्ल्ड में ले आती है, जहां यूजे कुछ ही टाइम में उस ग्रेट दाओ बुद्धा टेक्निक को मास्टर कर लेता है। उसने यहाँ से फर्स्ट लेवल को मास्टर किया था, लेकिन इससे वो अपनी कल्टीवेशन की भी सेकेंड लेवल पर पहुंच चुका था। अभी जैस्मिन उसकी तारीफ कर रही थी और इससे यूजे भी बहुत खुश था। लेकिन जैस्मिन बताती है कि अभी तुम्हें सिर्फ इस तलवार को उठाने की पार मिली है, अभी तक तुम्हें तलवार चलाने के लिए कोई भी स्किल्स नहीं आती। इसके बाद जैस्मिन उसे बताती है कि वो उसे अच्छी अच्छी स्पॉट टेक्निक सिखा सकती है, लेकिन उन्हें मास्टर करने के लिए तुम्हें बहुत मेहनत करनी होगी। अब क्योंकि वो हमेशा अपने भाई को ऑब्जर्व करती थी, इस वजह से उसे वैसे तो कई स्वॉर्ड टेक्निक्स पता है, लेकिन अभी वो यूजे को ऐसी टेक्निक सिखाती है जो वो उस कंपटीशन के दिन तक सीख पाए। अब इसके बाद कुछ दिन इसी तरह से बीत जाते हैं और अब वही दिन आ चुका था जिस दिन यूजे का मूरोंग के भाई के साथ मैच होने वाला है। यहाँ अभी यूजे और मूरोंग का भाई दोनों आमने सामने थे। बाकी सभी लोग भी वहाँ आ चुके थे और सभी इस मैच के लिए बहुत एक्साइटेड हैं, लेकिन सभी को पता था कि मूरोंग के भाई को यूजे नहीं हरा पाएगा। अब यहाँ एरिना में लड़ाई शुरू होती है। इस लड़ाई के दौरान मूरोंग का भाई अभी अपने वेपन को बाहर नहीं निकाल रहा था, इस वजह से यूजे ने भी अपनी तलवार नहीं निकाली थी। लड़ाई के दौरान जब मूरोंग का भाई यूजे पर पहला हमला करता है तो यूजे उसे बहुत ही आसानी से डॉज कर लेता है। ये देखकर सभी हैरान थे और कह रहे थे कि यूजे तो बहुत फास्ट है, लेकिन मूरोंग के भाई को यूजे की तारीफ सुनकर थोड़ा गुस्सा आ रहा था। अब वो तुरंत ही एक और अटैक करता है, लेकिन इसे भी यूजे डॉज कर लेता है, पर मूरोंग के भाई का गुस्सा इससे और ज्यादा बढ़ते जा रहा था। इसी वजह से अब वो फाइनली अपनी बहुत पावरफुल टेक्निक, जिसे वो गोल्डन ड्रैगन कहता है, उसका यूज करता है। अभी तक उसने जिस जिस पर इस टेक्निक का इस्तेमाल किया है उसमें से कोई भी अभी तक इस टेक्निक को डॉज नहीं कर पाया है। अभी यूजे भी पहले इसे डॉज नहीं कर पा रहा था, लेकिन बाद में वो वापस से खड़ा हो जाता है, मतलब उसने इस टेक्निक को सरवाइव कर लिया था। ये देखकर सभी हैरान थे, पर अब उन दोनों में फिर से लड़ाई शुरू हो जाती है। लेकिन इस दौरान मूरोंग का भाई बड़े ही चालाकी से अपने वेपन को बाहर निकालते हुए यूजे पर हमला कर देता है। उसने पहले अपना वेपन बाहर निकाला था, जिस वजह से यूजे ने भी तलवार का यूज नहीं किया। अब जबकि वो ये सीनियर है, लेकिन फिर भी इसने ये अटैक बिल्कुल चुपचाप किया था, जिससे यूजे इसके लिए तैयार ना रहे। अभी ये चीज देखते हुए वहाँ मास्टर वू को बहुत गुस्सा आ रहा था। वो कह रहे थे कि ये बहुत गलत बात है, एक सीनियर को कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन अब वो देखते हैं कि यूजे ने उसके इस अचानक से किए अटैक को सरवाइव कर लिया था। अब वो कहता है कि बहुत बढ़िया, आखिर तुमने अपना वेपन निकाल ही लिया, अब मैं भी तुम्हें अपना वेपन दिखा सकता हूँ। इसके बाद यूजे तुरंत ही अपने उस हैवी स्वॉर्ड को वहाँ पर ले आता है।
इसे देखकर सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान थे। मास्टर वू कह रहे थे कि मैं जानता था कि यूजे इसे बाहर तो निकालेगा ही, लेकिन क्या उसने सच में इसे मास्टर कर लिया? अभी मूरोंग भी यूजे की तलवार देखकर हैरान था, लेकिन वो कह रहा था कि ये बहुत भारी है, इसे रख दो, तुम इसे उठा नहीं सकते। पर यूजे तुरंत ही उसे उठा लेता है, जिसके बाद यहाँ मूरोंग का भाई फिर से अपने गोल्डन ड्रैगन का इस्तेमाल करता है और वहाँ यूजे अपने स्पिरिचुअल वॉल्व का इस्तेमाल करता है। ये टेक्निक जैस्मीन ने उसे सिखाई है। अब दोनों के अटैक बहुत ही ताकत से टकराते हैं, जिस वजह से वहाँ बहुत ही तेज ब्लास्ट होता है। इस ब्लास्ट के बाद अब मूरोंग का भाई हार चुका था और अब मास्टर वू यूजे को कांग्रेचुलेशन कहते हैं। हमें जानने को मिलता है कि उसने अभी जिस टेक्निक का इस्तेमाल किया वो वही टेक्निक है जो उसे जैस्मीन ने सिखाई थी, लेकिन ये उस टेक्निक का सिर्फ दस परसेंट था। यूजे जैसे जैसे प्रैक्टिस करेगा वो इस टेक्निक का उतना ही अच्छी तरह से यूज कर पाएगा। अब यूजे को परमानेंटली इनर डिसाइपल बना दिया जाता है। सभी लोग उससे बहुत ज्यादा इम्प्रेस थे। अगले सीन में हम देखते हैं कि अभी मिस यू यूजे को पट्टी लगाने आई थी, क्योंकि यूजे को इस मैच के दौरान कुछ चोट लगी थी। यहाँ पर पट्टी लगाते वक्त सिचुएशन थोड़ी रोमांटिक होने लगी थी। शायद सीरीज की पहले किस हमें देखने को मिलने ही वाली थी, लेकिन उसी दौरान वहाँ पर मास्टर केन आ जाते हैं। वो इन्हें देखकर थोड़ा सा शर्मा गए थे। उन्होंने तुरंत ही अपना मुंह नीचे की तरफ कर लिया था, लेकिन यहाँ मिस यू को भी थोड़ी सी शर्म आ जाती है, जिस वजह से वो वहाँ से भाग जाती है। अब यहाँ पर मास्टर कैन यूजे पर गुस्सा हो रहे थे क्योंकि वो मिस यू से प्यार करने लगा है, जबकि उसे तो मिस यू की असलियत भी नहीं पता। यूजे जानता था कि ये लोग उससे बहुत टाइम से कुछ छुपा रहे हैं, इसलिए अब वो कहने लगता है कि हम प्यार करते हैं, इसलिए मुझे किसी चीज से फर्क नहीं पड़ता। मिस यू का बैकग्राउंड कुछ भी हो, लेकिन मैं फिर भी उसे नहीं छोड़ूंगा। अब ये सुनकर मास्टर कैन हैरान थे। इसके बाद वो उसे पूरी बात बताते हैं। वो कहते हैं कि मिस यू असल में यहाँ की प्रिंसेस है, उसके फादर इस पूरी शेंग फैंग एकेडमी को चलाते हैं। दूसरी मेन बात, उसके भाइयों में अपने फादर की सीट के लिए लड़ाई चल रही है। साथ ही वो ये भी बताते हैं कि मिस यू पहले उसे यहाँ सिर्फ अपनी मदद के लिए ला रही थी, लेकिन अब उसे भी यूजे से प्यार हो गया है। इस वजह से वो नहीं चाहती कि यूजे उसके बारे में ज्यादा कुछ जाने या फिर उसकी फैमिली मैटर में पड़े। मास्टर कैन उसे यहाँ तो लेटर भी देते हैं, जो कि असल में फर्स्ट प्रिंस और थर्ड प्रिंस की तरफ से थे। इसमें लिखा हुआ था कि यूजे चाहे तो उन्हें ज्वाइन कर सकता है, यूजे सिर्फ किसी एक को चुन सकता है। देखा जाए तो ये उसके लिए और ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है। अभी वो रात में उस घर की छत पर बैठा सोच रहा था कि वो क्या करे। तभी वहाँ पर मिस यू आती है। वो कहती है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। अब यूजे उसे बात बताता है कि उसे फर्स्ट प्रिंस या थर्ड प्रिंस में से किसी एक को चुनना है और उसे समझ नहीं आ रहा कि वो किसका साथ दे। ये सुनते ही मिस यू उससे कहती है कि वो इन सब चीजों में ना पड़े, बल्कि उसे तो तुरंत यहाँ से कहीं भाग जाना चाहिए। लेकिन इस पर यूजे कहता है कि नहीं, मुझे पावरफुल बनना है, हर कोई प्रिंसेस या प्रिंस थोड़ी होता है। अब मिस यू ये सुनकर समझ जाती है कि यूजे को सब कुछ पता चल चुका है। वो यूजे से माफी मांगने लगती है और कहती है कि वो उससे कुछ भी छुपाना नहीं चाहती थी, लेकिन यूजे तो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। अब मिस यू उसके पीछे नहीं जा सकती थी, प्लस यूजे उससे बहुत गुस्सा था, इसलिए वो वहीं बैठकर रोने लगती है। लेकिन फिर कुछ देर बाद यूजे वहाँ पर आता है।
मिस यू उसे बस अभी तक इसलिए ये सब नहीं बता रही थी क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि यूजे इस सब में पड़े। अब इसी वजह से यूजे उसे माफ कर देता है, लेकिन वो कहता है कि अब की बार से मुझसे कुछ भी छुपाना मत। साथ ही वो उसे प्रॉमिस करता है कि वो इन सब सिचुएशन से निकलने में उसकी मदद करेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि अगले दिन ही मिस यू यूचे को अपने फादर के पास ले आती है। अभी यूचे तो उनकी बीमारी देखने आया है, लेकिन किंग अपनी बीमारी यूचे को बताना नहीं चाहते थे क्योंकि वो जानते हैं कि उनका इलाज इस वर्ल्ड का सबसे बेस्ट डॉक्टर कर रहा है। पर फिर मिस यू के कहने पर वो मान जाते हैं। अब जब यूचे उनकी नर्व्स चेक करता है तो उसे पता चलता है कि इनकी बॉडी में पॉइजन है, जिसके बाद वो उनसे अपना शर्ट उतारने को कहता है। अभी उनके चेस्ट पर एक कट लगा हुआ था जो कि उन्हें उसी डॉक्टर ने लगाया था जो उनका इलाज कर रहा है। अब यूचे अपनी हेवनली पॉइजनस पल की एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए उस कट के अंदर से उस इंसेक्ट को निकालता है जो कि वो पॉइजन फैला रहा है। ये देखकर सभी हैरान थे, लेकिन यूचे फिर से उस इंसेक्ट को उनकी बॉडी में डाल देता है। वो बताता है कि अगर हमने इस इंसेक्ट को निकाला तो किंग मारे जाएंगे। ये इंसेक्ट धीरे धीरे बॉडी को कमजोर करता है और इसका लाइफ स्पैन करीबन पाँच साल का होता है। अभी किंग पहले से ही तीन साल से बीमार है, इस वजह से यूजे के हिसाब से उनके पास सिर्फ दो साल का ही टाइम बचा हुआ है। अब यहाँ किंग और मिस यू दोनों ही समझ गए थे कि ये सब उसी डॉक्टर की चाल थी जो उनका इलाज कर रहा है। वैसे यूजे को एक चीज समझ नहीं आई थी। वो उनसे पूछता है कि अगर फर्स्ट प्रिंस और थर्ड प्रिंस दोनों ही उन्हें मारना चाहते हैं तो वो डायरेक्ट किसी असासन का इस्तेमाल क्यों नहीं करते। इस पर एम्परर बताते हैं कि वो चाहकर भी ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उनकी प्रोटेक्शन तियानजियान मेनियोर के अंडर आती है, इसी वजह से उन्हें मारना मुश्किल है। अभी यूजे बात को समझ तो रहा था, लेकिन वो पूछता है कि क्या सच में तियानजियान मेनियोर के लोग इतने ज्यादा पावरफुल हैं, जिस पर एम्परर कहते हैं कि हाँ, थ्री मेजर सेक्ट भी उनके सामने कुछ नहीं कर सकते। अब तभी वहाँ एक गार्ड आकर कहता है कि तियानजियान मिनियोर से कुछ लोग पैलेस आ चुके हैं। अभी एम्परर उनसे नहीं मिल सकते थे क्योंकि उनकी तबीयत खराब है और वो नहीं चाहते कि ये बात बाहर जाए, इससे उनके लिए खतरा भी पैदा हो सकता है। इसलिए अब यूचे और मिस यू ही तियानजियान मिनियोर से आए हुए लोगों से मिलने का फैसला करते हैं। अभी जाते हुए मिस यू यूचे से अपने फादर की जान बचाने का कोई रास्ता पूछ रही थी, जिस पर यूचे बताता है कि अगर वो कहीं से सोल डेवरिंग फ्लावर ढूंढ ले तो वो एम्परर को बचा सकते हैं। वैसे अब तभी वो सामने देखते हैं तियानजान मिनियोर से आए दो लोग वहाँ पहुँच चुके थे। इनमें से एक का नाम लिंग युन है और उस छोटे वाले का लिंगजी। अभी उसकी एज छोटी है इसलिए हम उसे लिटिल जी कहकर बुलाएंगे। वैसे अभी वो जैसे ही यहाँ मिस यू को देखता है तो उससे कहने लगता है कि तुम तो बहुत सुंदर हो, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? अब ये सुनकर मिस यू और यूचे दोनों ही बहुत हैरान थे, पर फिर यूचे उससे कहता है कि तुम थोड़ा लेट हो चुके हो क्योंकि मिस यू तो मुझे प्यार करने लगी है। अब ये सुनकर लिटिल जी शॉक हो जाता है और कहने लगता है कि शायद तुम्हें कुछ गलतफहमी हो गई होगी क्योंकि मैं तो तुमसे ज्यादा ताकतवर हूँ। अब ये सुनकर यूचे उससे कहता है कि नहीं, तुम अभी बहुत छोटे हो। लेकिन इसके बाद लिटिल जी यूचे को ही लड़ने के लिए चैलेंज करने लगता है, जिसे यूजे ने एक्सेप्ट कर लिया था। लेकिन बाद में जासमीन और लिंग यून उसे बताते हैं कि तुम्हें इससे नहीं लड़ना चाहिए, ये ऑलरेडी तुमसे ज्यादा लेवल पर है। लेकिन अब यूजे ने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया था, इसलिए वो मना नहीं कर सकता। अब उनके बीच का ये बैटल स्टार्ट होता है। अब यहाँ लिटिल सी यूजे पर पहला अटैक करता है, पर यूजे ने उस अटैक को बहुत ही आराम से रोक दिया था। लेकिन इसके बाद लिटिल जी को थोड़ा गुस्सा आ जाता है, जिसकी वजह से वो पहले से थोड़ा पावरफुल अटैक करता है, लेकिन यूजे किसी तरह से इससे भी बच जाता है। अब यहाँ लिटिल जी ने डिसाइड कर लिया था कि वो अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल करेगा और इसी वजह से वो तुरंत ही अपनी स्पिरिचुअल स्पॉट को समन कर लेता है और उससे अटैक करने लगता है। ये अटैक वैसे तो पावरफुल था, लेकिन यूजे ने बहुत स्पीड के साथ वहाँ से मूव करते हुए इसे भी डॉज कर लिया था। पर फिर पर फिर लिटिल जी अपनी तलवार को घुमाते हुए दूसरी तरफ से यूचे पर हमला करने लगता है। उसका ये अटैक पावरफुल था, लेकिन यूचे उसके पास उससे भी ज्यादा तेज आकर उसकी इस तलवार को डिस्ट्रॉय कर देता है। साथ ही साथ वो लिटिल जी के ऊपर भी हमला कर कर उसे भी वहाँ से दूर फेंक देता है। पर फिर उसे लग रहा था कि कहीं उसने कुछ गलत तो नहीं कर दिया, क्योंकि लिटिल जी भले ही स्ट्रांग है पर असल में तो वो बच्चा ही है। पर तभी लिटिल जी यूचे के पास आकर उसकी तारीफ करने लगता है। यूचे को यकीन ही नहीं हो रहा था, पर यहाँ लिटिल जी तो उसकी तारीफ ही करते जा रहा था। साथ ही वो यूचे से पूछता है कि क्या यूचे उसका मास्टर बनेगा। इस पर यूचे कहता है कि मैं सोच के बताऊंगा। पर अब तभी लिटिल जी का भाई लिंग यून यूचे की तरफ देखता है और तुरंत ही लिटिल जी को वहाँ से लेकर भाग जाता है। ये देखकर अभी मिस यू को कुछ भी समझ में नहीं आया था, लेकिन तभी अचानक से यूचे के मुंह से खून निकलने लगता है। वो कहता है कि ये फाइट बहुत खतरनाक थी और लिटिल जी भी सच में बहुत ताकतवर है। शायद लिंग यून उसे इसलिए इतनी तेजी से ले गया जिससे कि लिटिल जी मेरी चोटों को नोटिस ना कर पाए। वैसे इसके बाद अब यूजे भी वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जब वो घर लौट रहा था तभी उसे फील होता है कि जैसे उस पर कोई नजर रख रहा हो। अब वो वहाँ से थोड़ा दूर एक सुनसान रास्ते पर आकर कहता है कि कौन है जो मुझ पर नजर रख रहा है। इसके बाद हमें जानने को मिलता है कि यूजे पर जो नजर रख रहा था उस लड़के का नाम बाय है और ये असल में मूरोंग का भाई का दोस्त है। अभी ये यूजे से बदला लेना चाहता था, इसलिए ये यूजे पर नजर रख रहा था। यूजे जानता था कि बिना लड़े वो इससे छुटकारा नहीं पा सकता, इस वजह से यूजे उसे तुरंत ही लड़ने के लिए चैलेंज कर देता है। अभी भाई अपनी पॉइजनस स्नेक्स का यूज कर रहा था, लेकिन यूजे उससे बचते हुए अपनी फिनिक्स फायर का इस्तेमाल करते हुए उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है और इसके बाद बाई को वहाँ से दूर फेंक देता है। अब वो बाई को खत्म करने वाला था, लेकिन इससे पहले ही बाई यहाँ अपने अंकल को आवाज लगा देता है, जिसके बाद उसके अंकल भी वहाँ आ चुके थे। साथ ही उन्होंने यूजे को भी वहाँ से दूर फेंक दिया था। जैस्मिन यूजे को बताती है कि हम इससे नहीं लड़ सकते, ये हमसे बहुत ज्यादा पावरफुल है। यूजे के पास अब कुछ भी चारा नहीं था, लेकिन अचानक से उस मास्टर की बॉडी वहीं पर जम जाती है और टूटकर बिखर जाती है। ये काम लिटिल फेयरी का था। वो यूजे पर इतने टाइम से नजर रख रही थी। अब जब बाई वहाँ से भागने वाला था तो यूजे आगे बढ़कर उसे भी खत्म कर देता है, जिसके बाद यहाँ लिटिल फेयरी उससे कहती है कि मेरा वादा पूरा हुआ, मैंने कहा था मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी, जो कि मैंने तुम्हें किया। अब हमारी डील यहीं पर खत्म होती है।
और इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि यूजे बाई का रूप बदलकर वहाँ मूरोंग के भाई के पास आया था, जहाँ वो उसके कमरे में आने के बाद उसे बताता है कि उसने यूजे को खत्म कर दिया है। साथ ही इसके बाद वो उसे एक पिल देते हुए कहता है कि तुम इससे ठीक हो जाओगे, लेकिन जब मूरोंग का भाई उसे खाता है तो उसकी बोलती बंद हो जाती है, वो कुछ भी नहीं बोल सकता था। इसलिए अब यूजे तुरंत ही भाई की तलवार निकालते हुए इसे भी मार देता है। अगले दिन ये खबर पूरी इंपीरियल सिटी में फैल चुकी थी, लेकिन किसी को भी नहीं पता था कि ये काम यूजे का है। वैसे इसके बाद हम यूजे को देखते हैं। यूजे इस वक्त अपने कमरे में बैठकर ड्रैगन पिल्स को रिफाइन कर रहा था, लेकिन अब तभी वहाँ लिटिल फेयरी आती है और पिल्स को देखकर कहती है कि ये तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल पिल्स हैं, आखिर तुमने इन्हें रिफाइन कैसे कर लिया? तुम्हारा लेवल तो बहुत कम है। अब यूजे यहाँ उसे एक टेक्निक का नाम बताता है जो असल में एग्जिस्ट ही नहीं करती, पर यहाँ जैस्मिन उससे कह रही थी तुम्हें इसे झूठ नहीं कहना चाहिए। असल में जैस्मिन जानती थी कि यूजे ने हेवनली पॉइजनस पर्ल की एनर्जी की मदद से ही उन्हें रिफाइन किया है। वैसे अभी लिटिल फेयरी थोड़ा हैरान थी, पर वो पूछती है कि तुमने मुझे ये सब इतनी आसानी से क्यों बता दिया? क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? मैं तो ये सारी बातें आराम से रिवील कर सकती हूँ। इस पर यूजे कहता है कि नहीं, मुझे तुमसे डर नहीं लग, क्योंकि तुमने एक महीने बाद भी अपना प्रॉमिस पूरा किया है, जबकि तुम्हें ऐसा करने की जरूरत नहीं थी। अभी यूजे उसकी बहुत तारीफ कर रहा था, पर उसी दौरान वो उससे पूछता है कि तुम्हारी एनर्जी से मुझे लगता है कि तुम आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस से बिलोंग करती हो। इस पर लिटिल फेयरी वहीं हाँ कर देती है, जिसके बाद यूजे तुरंत ही क्विंगयू का नाम लेता है और पूछता है कि क्या तुम क्विंगयू को भी जानती हो? तो इस पर लिटिल फेयरी हाँ कर देती है। अब यूजे उसे बताता है कि वो भी क्विंगयू को जानता है। वैसे वो ये नहीं बताता कि उन दोनों की शादी भी हो चुकी है, लेकिन यूजे लिटिल फेयरी से बहुत ही चालाकी से क्विंगयू के हस्बैंड के बारे में जरूर पूछ लेता है। तो अब लिटिल फेयरी कहती है कि हाँ, वो एक बेवकूफ लड़का है जो कि क्विंगयू को बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करता था, लेकिन फिर भी उनकी शादी हो गई। वैसे अब वो इतना सब बताकर वहाँ से चली गई थी, पर अभी यूजे इस बात से दुखी था कि क्विंगयू ने आखिर उसके बारे में ये सब बातें सभी को क्यों बताई। वैसे यूजे को पता है कि क्विंगयू आने वाले रैंकिंग कंपटीशन में हिस्सा लेने वाली है, क्योंकि शेंगफेंग एकेडमी से भी कुछ डिसाइपल वहां जाने वाले हैं। इसलिए अब यूजे भी फैसला करता है कि वो उस रैंकिंग कंपटीशन को ज्वाइन करेगा। अब रात को वो इसी टेंशन में बैठा हुआ था, तभी उसके पास मिस यू आती है। यूजे उससे बात करते हुए कहता है कि मुझे खुद को स्ट्रांग बनाना है, लेकिन मैं यहाँ पर रहकर खुद को स्ट्रांग नहीं बना सकता। अभी मिस यू जानती थी कि वो ये क्या कह रहा है। यूजे कहता है कि मुझे यहाँ से जाना होगा, पर मिस यू ऐसा नहीं चाहती थी, लेकिन फिर भी यूजे की भलाई के लिए वो हाँ कर देती है। यूजे प्रॉमिस करता है कि वो अपना ख्याल रखेगा और फिर से उससे मिलने आएगा। अब अगले ही दिन वो अपने सफर पर निकल पड़ता है।
इस सफर में उसे कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं, पर अब वो जंगल में अंदर की तरफ बढ़ते जा रहा था और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है वैसे वैसे ही उसे अच्छे लेवल के बीस्ट मिलते जाते हैं, जिन्हें हराकर वो पहले से और ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो चुका था। उसकी मिस्टिक एनर्जी हर रोज बढ़ती जा रही थी और वो यहाँ हर एक बीस्ट को हरा रहा था। तभी उसके सामने एक ड्रैगन बीस्ट आता है जो कि बहुत ताकतवर था, लेकिन यूचे पहले ही अपने फिनिक्स फायर का इस्तेमाल करते हुए उसकी टेक्निक को रोक लेता है और इसके बाद अब वो आगे बढ़कर उसे एक ही अटैक में खत्म कर देता है। यूचे अभी खुश था कि उसकी कल्टीवेशन यहाँ हर दिन बढ़ रही है, लेकिन लगातार बीस्ट से लड़ते हुए उसकी एनर्जी भी खत्म हो रही है, जिससे अभी उसे थोड़ा थका थका फील हो रहा था। लेकिन अब इतने में ही एक ईगल उसकी तरफ हमला करती है, लेकिन अब यूचे उससे बच गया था, पर तभी उस ईगल के नाखून में यूचे का लॉकेट फंस जाता है। पहले यूचे ने ये चीज नोटिस नहीं की थी, पर जब वो ईगल वहाँ से थोड़ी दूर चली जाती है तब यूचे देखता है कि उसके गले में उसका लॉकेट नहीं है। उसे याद आता है कि उसके ग्रैंडफादर ने कहा था कि यूचे किसी भी कीमत पर इस लॉकेट को ना खोए, क्योंकि यही लॉकेट उसे उसके पेरेंट्स तक पहुंचा सकता है। अब यही याद करते हुए यूचे तुरंत लिटिल फेयरी को आवाज लगाता है, क्योंकि वो जानता था कि लिटिल फेयरी अभी भी यहीं कहीं है। अब जब लिटिल फेयरी सामने आती है तो यूचे उसे सारी बात बताता है, लेकिन अब लिटिल फेयरी उसे तुरंत ही मना कर देती है और कहती है कि मेरा प्रॉमिस सिर्फ एक बार की मदद के लिए था। लेकिन अब यूचे उससे कहता है कि नहीं, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। इसके बाद मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हारे थ्री मेरिडियंस पॉइंट्स अनलॉक कर दूंगा। वैसे यूचे के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लिटिल फेयरी के लिए ये बड़ी बात है, क्योंकि इससे उसकी कल्टीवेशन बहुत ज्यादा तेज हो सकती है। अब वो तुरंत ही हाँ कर देती है और यूचे के हाथ पकड़कर सीधा वहाँ से उसी की तरफ जाने लगती है जहाँ वो बर्ड जा रही थी। अब कुछ ही देर में वो लोग बहुत ही दूर आ चुके थे और उन्हें वो ईगल भी दिख गई थी, लेकिन अभी वो ईगल इनसे काफी ज्यादा तेज थी। पर लिटिल फेयरी भी अपनी पूरी स्पीड से उनका पीछा करना शुरू कर देती है। इस चीज में आसपास की चीजें जमने लगती हैं और अब वो उस ईगल के पास पहुंचने ही वाले थे, लेकिन इतने में ही लिटिल फेयरी को और जैस्मीन को बहुत ही ज्यादा पावरफुल एनर्जी महसूस होती है। ये किसी बहुत पावरफुल ड्रैगन की एनर्जी थी, जिसके बाद वो ड्रैगन सामने आता है और उसकी वजह से वो ईगल वहाँ से नीचे गिर जाती है। साथ ही अभी वो ड्रैगन यूचे और लिटिल फेयरी पर भी हमला करने वाला था, लेकिन इसके पहले ही लिटिल फेयरी यूचे को नीचे की तरफ फेंक देती है। यूचे नीचे आकर तुरंत ही उस ईगल के पास जाता है और अपना वो लॉकेट वापस ले लेता है। इसके बाद जैस्मीन उससे कहती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि लिटिल फेयरी कभी इस ड्रैगन को नहीं हरा सकती। इस पर यूजे कहता है कि वो किसी भी कीमत पर यहाँ से नहीं जाएगा और ना ही इस लिटिल फेयरी को धोखा देगा। लेकिन अब तभी वहाँ पर एक और ड्रैगन आ जाता है और वो अभी यूचे पर हमला करने वाला था, लेकिन तभी उस ड्रैगन को रोकने के लिए लिटिल फेयरी वहाँ से इस ड्रैगन पर हमला कर देती है, जिसके बाद वो दोनों ड्रैगन ही हवा में आ चुके थे। हमें जानने को मिलता है कि वो यहाँ अपने ट्रेजर को प्रोटेक्ट करने के लिए इनसे लड़ रहे हैं।
अभी लिटिल फेयरी जानती थी कि वो इतनी आसानी से इन्हें नहीं हरा सकती क्योंकि वो दोनों उससे कहीं ज्यादा लेवल पर हैं, लेकिन फिर वो अपनी फॉरबिडन टेक्निक का इस्तेमाल करने लगती है। वैसे वो ये भी जानती है कि इसमें उसकी बहुत ज्यादा एनर्जी लगने वाली है, लेकिन फिर भी वो इसका इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर अपना आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन क्रिएट कर लेती है। इस फॉर्मेशन की एनर्जी से उसने एक फीमेल ड्रैगन को भी जमा दिया था। अब यहाँ वो मेल ड्रैगन गुस्से में लिटिल फेयरी से कहता है कि इसे आजाद करो, नहीं तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। पर फिर लिटिल फेयरी उस फीमेल ड्रैगन को खत्म कर देती है, जिस वजह से उस मेल ड्रैगन को बहुत गुस्सा आ जाता है। यहाँ लिटिल फेयरी की लगभग पूरी एनर्जी खत्म हो चुकी थी, जिस वजह से वो वहाँ से नीचे गिरने लगती है। पर अब यूचे तुरंत ही उसे बचाने के लिए जाता है। साथ ही वो जैस्मीन से हेल्प भी मांगता है। जैस्मीन हेल्प तो नहीं करना चाहती थी क्योंकि उसने पहले ही यहाँ से जाने के लिए कहा था, लेकिन अब अगर उसने मदद नहीं की तो यूचे अपनी जान गंवा देगा, इसलिए अब वो तुरंत ही बाहर निकलते हुए उस ड्रैगन की पूरी बॉडी पर स्लैश करते हुए उसे खत्म कर देती है। वैसे यहाँ अभी लिटिल फेयरी को यूचे ने बचा लिया था, पर वो इतनी ज्यादा इंजर्ड थी कि उसका ठीक हो पाना नामुमकिन लग रहा था। जैस्मिन यूचे के पास आकर कहती है कि तुम फालतू में कोशिश कर रहे हो, इसके मेरिडियन पॉइंट्स पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, इसका मतलब अब ये कल्टीवेशन नहीं कर पाएगी। लेकिन इस पर यूचे कहता है कि नहीं, मैं इसे बचा कर रहूंगा। पर अब तभी अचानक से वहाँ पर एक गैस फैलने लगती है जो कि बहुत ज्यादा पॉइजनस थी। अब यूजे तुरंत ही लिटिल फेयरी को उठाकर वहाँ से भागता है, लेकिन अब वहाँ की चट्टानें भी नीचे गिरने लगती हैं, जिस वजह से वो एक खाई में गिर जाता है। मगर अभी वो जिस खाई में गिरा था वहीं वो ड्रैगन का स्पेशल ट्रेजर रखा हुआ है। अब जब यूचे वहाँ आता है तो अचानक फिनिक्स बर्ड की केव की तरह यहाँ भी उसके सामने दो आंखें अपीयर हो जाती हैं। असल में यहाँ उस ड्रैगन की स्पिरिट रहती है जिसका ये ट्रेजर है, और ये ट्रेजर भी सेम फिनिक्स बर्ड की तरह यूचे को ट्रायल मतलब ड्रैगन स्पिरिट का दिया हुआ टेस्ट कंप्लीट करने से मिलेगा। अभी वो ड्रैगन नोटिस करता है कि यूचे के पास फिनिक्स बर्ड के ब्लड लाइन की पार है और इस चीज से वो थोड़ा सा हैरान था। तभी यूचे उससे हेल्प मांगता है कि वो लिटिल फेयरी को ठीक कर दे, लेकिन इस पर ड्रैगन कहता है कि नहीं, मैं हेल्प नहीं कर सकता, लेकिन अगर तुम मेरी पार ले पाए तो तुम खुद ही इसे ठीक कर सकते हो, पर उसके लिए पहले तुम्हें इस ट्रायल को पास करना होगा। अब इस पर यूचे ने हाँ कर दी थी, जिसके बाद वो ड्रैगन लिटिल फेयरी को वहाँ से ले जाने लगता है, लेकिन यूचे उसे मना कर देता है क्योंकि अभी लिटिल फेयरी उसके मिस्टिक वेन्स के साथ कनेक्टेड है। पर फिर अब ड्रैगन कहता है कि अगर तुम इसे भी अपने साथ ले जा रहे हो तो तुम्हें दो गुना मुश्किलों का सामना करना होगा। अब यूचे इसके लिए तैयार था। लिटिल फेयरी भी उसे मना करती है, लेकिन यूचे उसकी बात नहीं मानता, जिसके बाद अब ये ट्रायल स्टार्ट होता है। ये तीन लेवल में डिवाइड है, यहाँ तीन टेस्ट होंगे। अब पहला टेस्ट स्टार्ट होता है और इसमें यूजे पर कई सारे फायर मॉन्स्टर्स ने हमला कर दिया था। अब यूजे उन्हें हरा तो रहा था, लेकिन जब भी वो उन्हें मारता तो उनकी गिनती दुगनी हो जाती, जिस वजह से यूजे को बहुत परेशानी हो रही थी। और साथ ही साथ अभी वो लिटिल फेयरी को भी उठाए हुए था। उसी दौरान अचानक से एक फायर मॉन्स्टर का फेंका हुआ भाला यहाँ यूजे को लग जाता है। साथ ही तभी अचानक से जमीन के अंदर से भी किसी तरह की चीज निकलकर यूजे का पैर पकड़ लेती है। इसी वजह से वो अभी हिल नहीं सकता था।
सभी फायर मॉन्स्टर्स उसकी तरफ एक साथ बढ़ते हैं और अपने भाले से उसके ऊपर हमला कर देते हैं, लेकिन अब वो झुकते हुए लिटिल फेयरी को एक भी अटैक नहीं लगने देता और सभी अटैक्स अपने ऊपर ले लेता है। वैसे अब वो इसके बाद वहाँ से हटकर उन फायर मॉन्स्टर्स को खत्म करने लगा था, लेकिन उनकी गिनती फिर भी बढ़ते जा रही थी। तभी यूचे रुककर लिटिल फेयरी से कहता है कि क्या अब तुम मुझे अपना नाम बता सकती हो? ये सुनकर लिटिल फेयरी हैरान थी, पर फिर वो बताती है कि उसका नाम यूचेन है। अब यूचे उससे कहता है कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। और अब इतना कहकर वो तुरंत ही फिनिक्स बर्ड की पावर को अनलॉक करते हुए हवा में आ जाता है और अपनी एनर्जी को रिलीज करता है, जिसकी वजह से वहाँ सभी फायर मॉन्स्टर्स खत्म होते जा रहे थे। लेकिन तभी उस ड्रैगन की आवाज आती है। वो कहता है कि अभी तक ये लेवल पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है और अब इसके बाद यूचे वापस से नीचे गिर जाता है और तभी वहाँ की जमीन हिलने लगती है, जिसके बाद एक बड़ा सा गोलेम बीस्ट वहाँ पर बाहर आ जाता है। वो बहुत ताकतवर लग रहा था। जैस्मिन यूजे को बताती है कि ये फिफ्थ लेवल पर है और तुम अभी सिर्फ सेकंड लेवल पर हो। उसके कहने का मतलब ये था कि यूजे इस बीस्ट को नहीं हरा सकता, लेकिन तभी वो बताती है कि अब सिर्फ तुम्हारी तलवार ही कुछ कर पाएगी, क्योंकि वो भी फिफ्थ लेवल पर है। और अब इसके बाद यूजे और उस गोलम में लड़ाई शुरू हो जाती है। यूजे ने पहले तो लिटिल फेयरी को वहीं रख दिया था जिससे कि उसे चोट न लगे, लेकिन फिर वो गोलेम अपने कुछ सोल्जर्स को वहाँ पर समन करते हुए लिटिल फेयरी पर हमला करने लगता है। लेकिन अब यूजे तुरंत ही उसके पास आकर उसे बचा लेता है। लिटिल फेयरी कह रही थी कि तुम्हें मुझे छोड़ देना चाहिए क्योंकि तुम मुझे साथ रखते हुए इस गोलम को कभी नहीं हरा सकते, लेकिन तभी यूजे उसे बोलने से मना कर देता है। अब इस बीस्ट को हराने का कोई तरीका नहीं था, इस वजह से यूजे को ना चाहते हुए भी अपनी इविल गॉड की पावर का पूरी तरह से इस्तेमाल करना पड़ता है। इस चीज की वजह से इविल गॉड की पावर उस पर हावी हो रही थी। इससे उसकी आंखें भी लाल हो चुकी थी, लेकिन बहुत ही जल्द उसने उस गोलेम को हरा दिया था, जिसके बाद वो किसी तरह से उस पार को सहन करता है, पर तभी अचानक से बेहोश भी हो जाता है। अभी लिटिल फेयरी को भी बहुत ही ज्यादा चिंता हो रही थी, लेकिन इतने में ही वो गोलेम वहाँ फिर से खड़ा हो गया था। उसे देखकर लिटिल फेयरी तुरंत ही अपनी बची हुई पार से एक बैरियर क्रिएट करती है, लेकिन अभी वो बैरियर भी ज्यादा देर तक नहीं टिक सकता था। यहाँ जैस्मिन को भी अभी यूजे की ही चिंता हो रही थी। हम देखते हैं कि यूजे अभी नहीं है, मगर वो बेहोश है, पर बेहोशी की हालत में भी उसके मन में चल रहा था कि उसने मिस यू से प्रॉमिस किया है कि वो जिंदा बचकर उसके पास वापस आएगा, लेकिन अभी अगर वो यहाँ पर मारा जाता है तो उसका प्रॉमिस इस लाइफ में भी टूट जाएगा। दूसरी तरफ हम मिस यू को देखते हैं। अभी उसका बड़ा भाई और वो लड़का जो मिस यू को पसंद करता है वो उससे मिलने आए थे। अब वो लड़का बताता है कि मिस यू के फादर को ठीक किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें एक सोल डेवरिंग फ्लावर चाहिए होगा जो कि वो उसे लाकर दे सकता है, लेकिन इसके लिए मिस यू को उससे शादी करनी होगी। मिस यू ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी क्योंकि वो यूचे को पसंद करती है, इस वजह से वो तुरंत ही मना कर देती है और वहाँ से चली जाती है। लेकिन उसके मना करने की वजह से यहाँ इस लड़के को बहुत गुस्सा आ रहा था। वो मिस यू के बड़े भाई से कहता है कि मुझे मिस यू पर शक हो रहा है, जरूर वो किसी और को पसंद करने लगी है। इस पर मिस यू का भाई कहता है कि हाँ, शायद मैं उस लड़के को जानता हूँ। अब वो लड़का फैसला करता है कि वो उस लड़के को छोड़ेगा नहीं जिसे मिस यू पसंद करती है।
इसके बाद सीन चेंज होता है। हम यहाँ यूजे को देखते हैं। उसने मान लिया था कि अब कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन अब उसकी इसी चिंता की वजह से अचानक से उसकी इविल ब्लड की पावर एक्टिवेट होती है और वो ग्रेट डॉग बुद्धा टेक्निक के सेकंड लेवल पर पहुँच जाता है। और ये देखकर जास्मीन और लिटिल फेयरी दोनों ही बहुत ज्यादा हैरान थी। इसके बाद यूजे पूरी पार से उस गोलम के ऊपर हमला कर देता है। वो गोलम यहाँ यूजे की पार का सामना नहीं कर पा रहा था, इस वजह से अचानक से उस गोलम के हाथ से उसकी वो स्पेशल तलवार नीचे गिर जाती है, जिसके बाद यूजे उस तलवार को अपने पास रख लेता है और उसकी तलवार की मदद से उस गोलम को हरा देता है, क्योंकि उसकी तलवार एक हाई लेवल हेवनली स्वॉर्ड है। इसके बाद अब ड्रैगन वहाँ पर आकर बताता है कि तुमने पहला ट्रायल पास कर लिया है और अब तुम्हारा नेक्स्ट ट्रायल शुरू होता है, लेकिन ध्यान रखना इसके लिए तुम्हारे पास बस एक साल है। अब हम देखते हैं कि अचानक से वहाँ धुआं फैलता है, जिसके बाद यूजे किसी जंगल टाइप के इलाके में आ चुका था, जहाँ उसे खुद को और लिटिल फेयरी को सरवाइव करवाते हुए एक साल के अंदर यहाँ पर जितने स्पिरिचुअल बीस्ट हैं उन्हें खत्म करना है। साथ ही यहाँ ड्रैगन भी उन्हें बताता है कि इस जंगल के अंदर टोटल एक लाख स्पिरिचुअल बीस्ट हैं। अब यहाँ से सीन चेंज होता है और हम मिस यू को देखते हैं। वो अभी मास्टर केन से पूछ रही थी कि क्या यूजे की कोई खबर मिली है, जिस पर मास्टर केन बताते हैं कि वो ड्रैगन वैली की तरफ गया था और फिर उसे पाँच महीने से किसी ने भी नहीं देखा है। अब इसके बाद हम यूजे को देखते हैं, जिसे उस जंगल में करीबन साढ़े चार महीने बीत चुके हैं। वैसे अब वो पहले से बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो चुका है, पर अभी तक उसने सिर्फ सोलह हजार स्पिरिचुअल बीस्ट ही खत्म किए हैं। यहाँ अभी भी उसे बहुत सारे स्पिरिचुअल बीस्ट मारने हैं। अब रात के टाइम उसे एक आइडिया आता है, जिसके बाद वो लिटिल फेयरी को उठाकर वहाँ से जंगल में चारों तरफ भागना चालू कर देता है। इससे सभी बीस्ट अभी उसे देखते हुए उसका पीछा कर रहे थे। जब वो पूरे जंगल के बीस्ट को एक जगह पर इकट्ठा कर लेता है तो उसके बाद वो अपने हेवनली डेमन लोटस टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जो कि वो फिनिक्स फायर की मदद से क्रिएट करता है। इसकी वजह से वो सारे स्पिरिचुअल बीस्ट एक बार में खत्म हो चुके थे। इसके बाद वहाँ से धुआं भी हट जाता है और वो वहाँ उस ड्रैगन के सामने आ जाता है। यहाँ पर ड्रैगन बताता है कि यूजे ने तीन और ट्रायल को पास कर लिया है। असल में तीसरे ट्रायल के दौरान उसके कैरेक्टर को चेक करा जाता है, लेकिन यूजे ने शुरुआत से ही लिटिल फेयरी को प्रोटेक्ट करते हुए दो ट्रायल को पास किया है। इस वजह से ड्रैगन ऑलरेडी उसका कैरेक्टर समझ चुका है। अब वो यूजे को तीसरे ट्रायल में भी पास मानता है और तुरंत उसे अपनी सिक्स ब्लड ड्रॉप दे देता है, जिन्हें एब्जॉर्ब करने में यूजे को अभी प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन फिर भी वो किसी तरह से उसे सहता है। दूसरी तरफ ड्रैगन अभी जैस्मीन के पास आकर कहता है कि मुझे लगा नहीं था कि तुम इस लड़के के सोल सी में मिलोगे। असल में जैस्मीन ट्वेल्व स्टार गॉड्स में से एक है। वैसे यहाँ वो ड्रैगन उससे सिर्फ एक तलवार के बारे में पूछने आया था, क्योंकि उस खास तलवार के अंदर उस ड्रैगन की सोल है। अभी जैस्मीन बताती है कि नहीं, वो तलवार अभी तक किसी को भी नहीं मिली है। अब इससे वो ड्रैगन बहुत खुश होता है, पर अब वो वहाँ से जाए इससे पहले वो जैस्मीन से कहता है कि यूजे एक अच्छा लड़का है, तुम उसका ख्याल रखना।
आगे चलकर वो बहुत ताकतवर बनेगा। अब यहाँ हम देखते हैं कि यूचे ने इस पूरे प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया था, जिसके बाद उसके पास उस ड्रैगन की पावर आ चुकी थी। वो पूछता है कि वो लिटिल फेयरी को किस तरह से ठीक कर सकता है, जिसके बाद ड्रैगन बताता है कि इसके लिए उन्हें अपनी बॉडी को कंबाइन करना होगा। अब यूजे इसके लिए तैयार था, लेकिन लिटिल फेयरी इसके लिए तैयार नहीं थी। अब यूजे उसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकता था, इसलिए वो मना नहीं करता। ये पूरी प्रोसेस के बाद हम देखते हैं कि यूजे बेहोश हो चुका था। लिटिल फेयरी होश में आती है तो वो देखती है कि उसकी कल्टीवेशन फिर से नॉर्मल हो चुकी है, जिसके बाद ड्रैगन उससे कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। अब जब यहाँ यूजे को होश आता है तो वो देखता है कि लिटिल फेयरी वहाँ नहीं है, साथ ही उसके पास ना जाने कैसे पर आइस एनर्जी भी आ चुकी है। लेकिन अब ड्रैगन उसे वार्न करता है कि वो कभी भी आइस एनर्जी और फायर एनर्जी दोनों को साथ में यूज ना करे। साथ ही वो ये भी बताता है कि लिटिल फेयरी पूरी तरह से ठीक हो चुकी थी, इसलिए वो यहाँ से चली गई। वैसे ड्रैगन अभी यूचे के मदद करने के बदले एक चीज माँगता है। यूचे पूछता है कि कौन सी चीज, तो ड्रैगन कहता है कि मुझे एक तलवार चाहिए। वो अब यूचे को तलवार के बारे में बताता है, लेकिन दूसरी तरफ वहाँ शेनफेंग एकेडमी में दो वॉरियर्स को चुन लिया गया था रैंकिंग कंपटीशन के लिए। अभी वो निकलने ही वाले थे, लेकिन इतने में ही यूचे वहाँ पर पहुँचता है। मिस यू अभी यूचे को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश थी, पर बाकी सभी बहुत हैरान लग रहे थे। वो भी यूचे की एनर्जी को महसूस करते हुए आपस में कह रहे थे कि ये लड़का पहले से ज्यादा ताकतवर हो चुका है। अब यूजे उनसे कहता है कि कहीं मैंने देर तो नहीं कर दी, जिस पर मास्टर केन बताते हैं कि तुम थोड़ा लेट हो चुके हो क्योंकि हमने ऑलरेडी दो वॉरियर चुन लिए हैं रैंकिंग कंपटीशन में जाने के लिए। लेकिन इस पर यूजे कहता है कि अगर मैं उन्हें हरा दूं तो क्या मैं उनकी जगह वहाँ तो क्या मैं उनकी जगह वहाँ जा सकता हूँ? ये सुनकर सभी हैरान थे। ये अगेंस्ट The God सीरीज का पार्ट 25 है। बाकी पार्ट्स ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड हो चुके हैं, इसलिए आप उन्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से देख सकते हो। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि यूचे को अब आइस एनर्जी की पावर भी मिल चुकी थी, लेकिन जब वो वापस चेंगफेंग एकेडमी में आता है तो वहाँ उसे पता चलता है कि रैंकिंग कंपटीशन के लिए ऑलरेडी दो डिसाइपल को चुन लिया है, पर फिर वो उन्हें ही चैलेंज करने लगता है। अब इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि अभी वो दोनों डिसाइपल जो कि रैंकिंग कंपटीशन के लिए जाने वाले थे, वो वहाँ यूचे की बात सुनकर हंसने लगे थे। साथ ही उनमें से एक यूचे से कहता है कि तुम हमें चैलेंज कर कर बहुत बड़ी गलती कर रहे हो क्योंकि तुम हमें नहीं हरा सकते। अब वो यूचे का मजाक भी उड़ा रहे थे, इसलिए अब यूचे उन दोनों को ही एक साथ लड़ने के लिए चैलेंज कर देता है। ये सुनकर मिस यू यूचे से कहती है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, पर अब यूचे ने इन दोनों को चैलेंज कर दिया था, इसलिए वो दोनों वहां से आगे आकर यूचे पर हमला करने लगे थे। लेकिन यूचे बहुत ही तेज स्पीड के साथ उन्हें डॉज करते हुए उन दोनों के पीछे आ जाता है। अब उन दोनों को लग रहा था कि यूचे पीछे से उनकी तरफ हमला करेगा, लेकिन इतने में ही यूचे वहां से हवा में आ जाता है और तुरंत ही अभी मिस्टिक एनर्जी से उनके ऊपर पंच करने लगता है। लेकिन उन दोनों लड़कों ने यूचे के अटैक से पहले ही अपनी पावर को कंबाइन करते हुए एक बैरियर बना लिया था, पर अब यूचे की पावर के सामने वो बैरियर नहीं टिक पाता और डिस्ट्रॉय हो जाता है।
साथ ही अब इसकी वजह से वहाँ जो एनर्जी फैलती है उनके प्रेशर से वो दोनों ही वहाँ से दूर फेंक जाते हैं। लेकिन अब ये चीज देखकर सभी हैरान थे, क्योंकि यूचे ने सिर्फ एक ही अटैक से उन दोनों को हरा दिया था। वैसे अब इसके बाद यूचे मास्टर वू के पास आता है और उनसे कहता है कि मैंने इन दोनों को ही हरा दिया है, क्या अब मैं रैंकिंग कंपटीशन के लिए जा सकता हूँ? जिस पर मास्टर यू हाँ कहते हैं और कहते हैं कि बिल्कुल, तुमने स्पिरिचुअल फेज में मैसिज्म के दो कल्टीवेटर्स को ही एक अटैक में हरा दिया, तुम्हें ना जाने देना ये बहुत बड़ी गलती होगी। अब तभी मिस यू वहाँ आगे आती है और कहने लगती है कि रैंकिंग कंपटीशन बहुत खतरनाक होगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत हाई लेवल के लोग आते हैं। अब इस पर यूचे कुछ भी कहे इसके पहले ही हम देखते हैं कि वहाँ युआन बाओ उड़ते हुए आता है। अभी उसकी हालत बहुत खराब लग रही थी। ये देखकर यूचे उनसे पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ? लेकिन अब तभी एक और लड़का वहाँ पर आता है जो कि असल में स्काई बर्निंग सेक्ट का यंग मास्टर है और इसका नाम जू शेन है। अभी इसी ने युआन बाओ को मारा था। ये अभी यूचे से कह रहा था कि युआन बाओ मेरे रास्ते में खड़ा था, इस वजह से मुझे उसे सजा देनी पड़ी। अब ये सुनकर यूचे को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो तुरंत ही उससे कहता है कि तुम्हें अभी के अभी युआन बाओ से माफी मांगनी होगी, जिस पर जू शेन तुरंत ही मना कर देता है। अब बाकी लोग भी यूचे को रोकना चाहते थे क्योंकि यूचे नहीं जानता कि ये स्काई बर्निंग सेक्ट का यंग मास्टर है। लेकिन फिर यहाँ यूचे जू शेन से कहने लगता है कि अगर तुमने अभी माफी नहीं मांगी तो तुम्हें दस बार माफी मांगनी होगी। यूचे की हिम्मत देखकर जू शेन को भी गुस्सा आ जाता है और वो तुरंत ही यूचे को लड़ने के लिए चैलेंज कर देता है। यहाँ जू शेन ने पहले अटैक में ही अपनी बहुत ज्यादा पार लगा दी थी, लेकिन यूचे बहुत ही आसानी से उसकी एनर्जी को रोक लेता है और जू शेन को वापस से पीछे की तरफ हटा देता है। इसके बाद अब यूचे वहां से अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। अभी यहाँ जू शेन ने भी अपनी एनर्जी से एक बैरियर क्रिएट कर लिया था, लेकिन वो यूचे को रोक नहीं पाता और उसका बैरियर डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिस वजह से सभी लोग अभी हैरान थे क्योंकि जियोशन यूचे से ज्यादा लेवल पर है। लेकिन अब मास्टर वू और बाकी लोग समझ जाते हैं कि यूचे ने सिर्फ अपनी कल्टीवेशन पर ही काम नहीं किया, बल्कि इन कुछ मंथ्स में उसने खुद को भी स्ट्रांग बना लिया है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जियोशन खुद को हारता देख अपना वेपन यूज करने का डिसाइड करता है। जियोशन के पास एक स्काई बर्निंग स्वॉर्ड है जिसे बहुत पावरफुल माना जाता है। अब वो यहाँ यूचे पर हमला कर रहा था, लेकिन यूचे अभी अपनी तलवार नहीं निकालता, बल्कि वो अपना हाथ आगे करते हुए स्काई बर्निंग स्वॉर्ड को बहुत ही आसानी से रोक लेता है। साथ ही जियोशन की स्वॉर्ड से जो फायर एनर्जी निकल रही थी वो भी यूचे बहुत ही आसानी से एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर लास्ट में उस एनर्जी को रिलीज करते हुए जूशन को वहां से दूर फेंक देता है। अभी सब लोग ये देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो चुके थे, लेकिन वहाँ जूशन ने हार नहीं मानी थी। वो एक बार फिर अपनी पूरी पावर से लॉन्ग रेंज अटैक करता है, लेकिन इस बार यूचे भी उसकी एनर्जी को रोकने के लिए अपनी हेवनली स्वॉर्ड वहां बाहर निकाल लेता है और अब उसे सीधा जमीन में मार देता है।
इसके बाद यूचे अपनी तलवार को उठाकर एक स्लैश अटैक करते हुए उसके साथ साथ ज्यूशन की तरफ बढ़ रहा था। इस वजह से ज्यूशन का अटैक बीच में से डिस्ट्रॉय होते जाता है और लास्ट में वो स्ट्राइक सीधा जाकर ज्यूशन को लगती है। साथ ही वहाँ यूचे भी तुरंत ही जूशन की स्काई बर्निंग स्वॉर्ड पर अपनी हैवी स्वॉर्ड से हिट कर देता है, जिससे उस स्काई बर्निंग स्वॉर्ड के कई टुकड़े हो जाते हैं और इसके बाद जूशन भी वहाँ से दूर फेंक जाता है। लेकिन अब तभी यूचे तुरंत उसके पीछे आते हुए उसे लात मारकर सीधा युआन बाओ के पैरों की तरफ गिरा देता है और फिर उसके पास आकर उनके ऊपर अपना पैर रखते हुए युआन बाओ से माफी मांगने को कहता है। अभी युआन बाओ तो मना कर रहा था, पर यूचे नहीं मानने वाला था। वो कहता है कि इसे माफी तो मांगनी ही पड़ेगी। अब यहाँ जियोशन उठने की कोशिश करते हुए बहुत गुस्से में कहता है कि तुम ये अच्छा नहीं कर रहे हो, मैं युआन बाओ से कभी माफी नहीं मांगने वाला। लेकिन इसके बाद यूजे उसे उछालते हुए लात मारकर वहां से दूर फेंक देता है। साथ ही इसके बाद उससे कहता है कि अभी हमें कहीं जाने की जल्दी है, लेकिन अगर अगली बार तुमने कभी भी ऐसी कोई गलती की तो फिर मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा खतरनाक सजा दूंगा। अभी इस बात से ज्यूशन को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था। अब वो खड़े होकर वहां से जाने तो लगता है, लेकिन यूचे को धमकाते हुए जाता है कि वो इस चीज का बदला यूचे से लेकर रहेगा। अब उसके जाने के बाद यहाँ मास्टर वो यूचे से कह रहे थे कि तुमने सच में बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि ये लड़का स्काई बर्निंग सेक्ट का यंग मास्टर था। इसका मतलब अब वो लोग तुमसे बदला जरूर लेंगे। इस पर यूचे कहता है कि अगर मैं उसे सबक नहीं सिखाता तो कोई और सिखाता, इसलिए इस चीज को हमें भूल जाना चाहिए। वैसे अब तभी युआन बाओ वहां आगे आते हुए पहले तो यूचे को थैंक यू कहता है और अब इसके बाद उसे ऑल द बेस्ट कहने लगता है। लेकिन इस पर यूचे कहने लगता है कि क्या तुम हमारे साथ नहीं चल रहे? ये सुनकर युआन बाओ शौक था और वो भी यूचे के साथ जाना चाहता था। इस वजह से वो मास्टर वू से कहता है कि क्या मैं यूचे के साथ जा सकता हूँ, जिस पर मास्टर वू कहने लगते हैं कि तुम्हें मना करने का कोई कारण बनता है, लेकिन बस वहाँ ध्यान रखना कि कोई भी ऐसी गलती वहाँ ना हो, क्योंकि वहाँ पर इस तरह से फाइट करने से तुम डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हो और साथ ही वहाँ बहुत ज्यादा पावरफुल लोग भी होंगे। अब युआन बाओ हाँ कर देता है और मास्टर उसे परमिशन दे देते हैं। इसके बाद अब वो लोग वहां से मिस यू के स्पिरिचुअल बीस्ट के ऊपर बैठकर निकल जाते हैं, जिसके बाद अगले सीन में हम तियान जुआन कॉन्टिनेंट के तियान जियान माउंटेन को देखते हैं, जहां तियान जियान मैनर में धीरे धीरे सभी सेक्ट आना स्टार्ट हो रहे थे। सबसे पहले वहां पर स्काई बर्निंग सेक्ट आता है। अभी यहाँ जो स्काई बर्निंग सेक्ट के मास्टर हैं वो आगे बढ़ते हुए अपने डिसाइपल से कह रहे थे कि फ्रंट लाइन में कंपटीशन को रिप्रेजेंट जूशन करने वाला है, उसे कहना होगा कि वो कोई भी गलती ना करे, पर क्या वो अभी तक पहुंचा नहीं? जिस पर उनके डिसाइपल बताते हैं कि वो अभी तक नहीं आया है और ना ही उसकी कुछ खबर मिली है। ये सुनकर मास्टर कहने लगते हैं कि जल्द से जल्द पता करो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि जियाओ सेक्ट हमें पीछे छोड़ दे। ये कंपटीशन में जीतना हमारे लिए बहुत जरूरी है।
इस पर उनके साथ ही जा रहा एक लड़का जो कि जूशन का भाई है, वो कहता है कि चिंता मत कीजिए, मैं इस कंपटीशन को जीतकर मिस यू को प्रपोज करूंगा। अब तभी जब वो आगे बढ़ रहे थे, इतने में ही वहाँ जियाओ सेक की भी एंट्री होती है, इसलिए अब ये लोग भी रुक जाते हैं, जिसके बाद यहाँ जियाओ सेक के फर्स्ट मास्टर इन्हीं की तरफ बढ़ रहे थे। अभी चलते हुए वो उनके बेटे जियाओ ली से कह रहे थे कि बाकी लोगों से ज्यादा उसे जियाओ जैन से बचकर रहना होगा। जियाओ जैन सेकंड मास्टर का बेटा है, पर एक ही फैमिली के होते हुए भी इन दोनों मास्टर की आपस में ज्यादा नहीं बनती है। अभी वहाँ पीछे वो दूसरे मास्टर और जियाओ जैन भी जब यहाँ आ रहे थे तो वो दूसरे मास्टर जियाओ जैन से कहते हैं कि उसे कुछ भी कर कर जियाओ ली को हराना होगा, जिस पर जियाओ जैन उनसे कहते हैं कि चिंता मत कीजिए फादर, जियाओ ली मुझे कभी नहीं हरा सकता। अब इसके बाद ये दोनों भी आगे बढ़ गए थे। अब जब जियाओ सेक्ट वहाँ स्काई बर्निंग सेक्ट के सामने आता है तो माहौल गर्म होने लगता है, क्योंकि दोनों ही सेक्ट रॉयल फैमिली के साथ कनेक्शन बनाने के लिए अपने अपने यंग मास्टर के मिस यू के साथ कराना चाहते हैं और इसलिए वो दोनों प्रिंस मतलब मिस यू के भाइयों को अलग-अलग सपोर्ट कर रहे हैं। वैसे अब यहाँ दोनों तरफ के मास्टर्स की फाइट हो सकती थी, लेकिन इतने में ही तियानजियन पैलेस के गेट से बहुत ही ज्यादा पावरफुल एनर्जी निकलती है और फिर अंदर से तियानजियन मैनर के मास्टर लिंग और उनकी वाइफ जुआन युआन बाहर आते हैं। अभी जुआन युआन को देखकर यहाँ स्काई बर्निंग सेक्ट और जियाओ सेक्ट के डिसाइपल के साथ साथ मास्टर्स हैरान थे, क्योंकि जुआन युआन बहुत ही ज्यादा सुंदर है। वैसे यहाँ अभी मास्टर लिंग सभी को वेलकम करते हुए कह रहे थे कि ये बहुत बड़ा इवेंट है, इसलिए हमें इस तरह से लड़ना नहीं चाहिए और वैसे भी हमें हमारी ताकत दिखाने का मौका जल्द ही रैंकिंग कंपटीशन में मिलेगा। अब इसके बाद जुआयान भी आगे आते हुए कहती है कि सभी डिसाइपल्स थक चुके होंगे, साथ ही अब कुछ ही समय में रैंकिंग कंपटीशन स्टार्ट होने वाला है, इसलिए अब सभी डिसाइपल्स को आराम कर लेना चाहिए। लेकिन अब इतने में ही वहाँ बर्फ गिरना शुरू हो जाती है। सब समझ जाते हैं कि आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस भी अब यहाँ आ रहा है। वो सभी तुरंत ही पीछे मुड़कर देखते हैं, जहाँ लिटिल फेयरी मतलब यू शन सभी को लीड करते हुए आगे आ रही थी। यहाँ अभी हम विंग यू को भी देखते हैं। वैसे आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस की हर डिसाइपल बहुत ही ज्यादा सुंदर है, जिस वजह से अभी स्काई बर्निंग सेट का एक डिसाइपल कंफ्यूज होकर अपने मास्टर से पूछता है कि आखिर इनका लीडर कौन है, जिस पर वो मास्टर बताता है कि Yu Shen ice cloud immortal palace की सेवन इमॉर्टल में से एक है, इसलिए अभी वही मास्टर के तौर पर आई है। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि इसे तियान जुआन कॉन्टिनेंट की सबसे सुंदर लड़की कहना गलत नहीं होगा, इसलिए मास्टर लिंग भी इसे पसंद करती हैं, लेकिन ये उन्हें भाव नहीं देती। अब यहाँ मिस्टर लिंग तो यूजे को देख रहे थे, इस वजह से जुआन युआन बहुत जेलस फील कर रही थी। वो तुरंत ही यूजे की तरफ बढ़ने लगती है, लेकिन ये देखकर मास्टर लिंग भी उसे रोकते हुए कहने लगते हैं कि आप भी बहुत थक गए होंगे, इसलिए सभी को अब आराम कर लेना चाहिए। जिसके बाद अब यहाँ यूशन और बाकी सभी वहाँ से जाने लगते हैं।
जाते हुए एक लड़की यूशन से कहती है कि सीनियर, आप कुछ टाइम से थोड़ी चिंता में लग रही हो, पर अब यूशन उन्हें कुछ नहीं बताती और कहने लगती है कि शायद ट्रेनिंग की वजह से मैं थोड़ी थक गई हूँ। वैसे अब इसके बाद अब वो किंग यू को आगे बुलाते हुए उसे एक लॉकेट देती है और कहती है कि त्यानसियान मैनर से निकलने के पहले तुम इसे मत उतारना। इस पर क्विंग यू हाँ करती है और फिर वो लोग जाने लगते हैं। पर तभी हम देखते हैं कि मिस यू का स्पिरिचुअल बीस्ट वहाँ पर पहुँच चुका था, जिसके बाद अब यूजे, मिस यू, युआन बाओ और मास्टर गेन यहाँ आगे आ रहे थे। अभी यूजे की एनर्जी को फील करते हुए वहाँ यू चेन भी तुरंत पीछे देखती है। साथ ही यहाँ क्विंग यू और उसकी दोस्त भी यूजे को ही देख रहे थे। अब क्विंग यू की दोस्त क्विंग यू से कहती है कि ये लड़का वही तो नहीं जिसके बारे में तुमने बताया था। इस पर क्विंग यू कहती है कि नहीं, ये वो नहीं हो सकता क्योंकि उसकी मिस्टिक वेन्स तो बहुत पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं। यहाँ अभी यूशन भी उनकी बातें सुन रही थी। वो पूछती है कि आखिर तुम किस बारे में बात कर रही हो, जिस पर क्विंग यू की दोस्त उसे बताती है कि ये लड़का बिल्कुल उसी लड़के की तरह दिखता है जैसे क्विंग यू का हस्बैंड दिखता है। अब ये बात सुनकर यूशन सब समझ जाती है, जिस वजह से उसे थोड़ा गुस्सा भी आता है। अभी वहाँ सभी लोग इन्हीं की तरफ देखने लगे थे, इसलिए यूशन सभी से चलने को कहती है। अब इस तरफ हम देखते हैं कि अभी मास्टर लिंग थोड़े हैरान लग रहे थे। वो कहने लगते हैं कि रॉयल फैमिली को देखकर अचानक आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस इतना सीरियस क्यों हो गया। पर अब इसके बाद वो पूछने लगते हैं कि एम्परर की तबीयत अब ठीक तो है, जिस पर मिस यू कहती है कि हाँ अब वो ठीक है। और फिर अब वो उन्हें बताती है कि यूचे जो कि उसका जूनियर है वो रॉयल फैमिली को रिप्रेजेंट करेगा। इस पर मास्टर लिंग कहते हैं कि ये बहुत अच्छी बात है, पर शायद आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस इस बार कुछ ज्यादा ही सीरियस लग रहा है, आप लोगों को थोड़ा ध्यान देना होगा। इस चीज पर मिस यू कहती है कि हमें उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो वैसे भी यहाँ जीतने के लिए आए हैं। अब ये सुनकर स्काई बर्निंग सेक्ट और जियाओ सेक्ट दोनों के मास्टर बहुत ही ज्यादा हैरान हो चुके थे। वैसे अब मास्टर लिंग कहते हैं कि आप सभी बहुत मोटिवेटेड हो और मैं इस मोटिवेशन को खत्म नहीं करना चाहता, लेकिन अभी के लिए आप लोगों को रेस्ट कर लेना चाहिए क्योंकि कल ही क्वालिफिकेशन टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा और इसके बाद सीन सीधा नाइट के टाइम पर शिफ्ट होता है। हम देखते हैं कि मिस यू अभी बैठे-बैठे ही सो गई थी, पर तभी यूचे गेट नॉक करता है। अब मिस यू गेट खोलती है और यूचे के अंदर आने के बाद यूचे से कहती है कि आखिर तुम इतनी रात में यहाँ क्या कर रहे हो। इस पर यूचे कहता है कि ट्रेनिंग पूरी करने के बाद मैं थोड़ा लेट हो गया था, जिस वजह से वहाँ शेंगफेंग एकेडमी में भी हम बात नहीं कर पाए और इसके बाद यहाँ आकर भी मैं सब कुछ भूल ही गया। अब मिस यू उससे पूछती है कि तुम क्या भूल गए। अब इतने में ही यूचे उसे तुरंत ही किस कर देता है।
इस चीज से मिस यू बहुत ही ज्यादा शर्मा गई थी, इसलिए वो तुरंत यूचे को गेट खोलकर बाहर निकाल देती है और कहती है कि कल सिलेक्शन स्टार्ट हो रहा है, तुम पहले सिलेक्ट हो जाओ, देन मुझसे मिलना। इस पर यूचे कहता है कि ठीक है, लेकिन बस तुम अपना प्रॉमिस याद रखना। और अब इतना कहकर वो वहां से चला जाता है। पर तभी हम देखते हैं कि अभी वहां मिस यू के घर की छत पर ज्यूशन का भाई बैठा हुआ था, जिसने इनकी सब बातें सुन ली थी। इसके बाद अब सीन सीधा सुबह पर आ जाता है और अब तियानजियान मैनर के स्वॉइड लाइटनिंग स्टेज के पास सारी तैयारियां कंप्लीट हो चुकी थी। सभी डिसाइपल भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। तभी यहाँ नीचे तियानजियान मैनर के एल्डर लिंग वो सभी का वेलकम करते हैं। यहाँ वो इस कंपटीशन के बारे में बहुत बातें बताते हैं, जैसे कि पहले फाइव राउंड्स के बाद टॉप हंड्रेड डिसाइपल्स को सिलेक्ट किया जाएगा। साथ ही यहाँ अभी तियान we sword रीजन, जो कि पूरे कॉन्टिनेंट के चार होली लैंड में से एक है, वहाँ के एल्डर कुन भी अभी इस कंपटीशन को देखने के लिए आए हैं और उनका यहाँ होना ये सभी के लिए बहुत ही ज्यादा बड़ी बात है। अभी यहाँ युआन बाओ जब यूचे से पूछता है तो यूचे कहता है कि तुम ऐसा समझ लो कि तियान we sword region Tianjian manor से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। वैसे अब वहाँ एल्डर लिंग वो कहते हैं कि तियान we sword रीजन की तरफ से इस रैंकिंग कंपटीशन में फर्स्ट आने वाले को एक हेवनली फेस मास्टर्सिज्म का वेपन मिलेगा। ये सुनकर हर कोई बहुत ज्यादा हैरान हो गया था, लेकिन इस तरफ स्काई बर्निंग सेक्ट के मास्टर कह रहे थे कि यंग मास्टर लिंग यू के होते हुए ये किसी और को मिलना नामुमकिन है। पर अब जो भी हो, लेकिन एल्डर लिंग वू ने इस सिलेक्शन राउंड को स्टार्ट करने का अनाउंस कर दिया था। इसका मतलब नेक्स्ट पार्ट बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग होने वाला है। हम देखते हैं कि एल्डर लिंग वो सभी के सामने एक स्टोन को समन करते हैं और सभी को बताते हैं कि उन्हें इस स्टोन को टच करना है, जिसके बाद उनकी असली एज और कल्टीवेशन सभी के सामने आएगी और फिर ये फाइनल किया जाएगा कि वो इस कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए क्वालिफाई है कि नहीं। अब यहाँ एक एक कर कर वो अलग अलग सेक्ट के सभी डिसाइपल्स को बुला रहे थे। इस दौरान हमें जानने को मिलता है कि हमने जिन जिन सेक्ट्स को पिछले पार्ट में देखा था, उनके अलावा भी कई सारे सेक्ट यहाँ ज्वाइन कर चुके हैं। हर डिसाइपल की एक एक करके क्वालिफिकेशन चेक की जाती है। अब जब आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस की बारी आती है तो यहाँ युआन बाओ जोर से चिल्लाने लगता है और यूचे से कहता है कि वो देखो, सिस्टर की बारी आ गई। वैसे यूचे अभी उसे ही देख रहा था, इसलिए मिस यू उससे पूछती है कि क्या यही तुम्हारी वाइफ है, जिस पर यूचे हाँ करता है। अब मिस यू कहने लगती है कि क्या तुम्हारे मन में अभी भी क्योंग्यू के लिए फीलिंग्स हैं? इस पर यूचे कहता है कि नहीं, मैं बस उसके लिए थोड़ा थैंकफुल हूँ क्योंकि उसने मेरे ग्रैंडफादर को बचाया था। इस बात पर मिस यू कहने लगती है कि तुम शुरुआत से ही रैंकिंग कंपटीशन में आने के लिए बहुत एक्साइटेड थे, कहीं इसकी वजह किंग यू ही तो नहीं? जिस पर यूजे कहता है कि हाँ, यहाँ आने की एक वजह किंग यू भी है, क्योंकि मैं उसे साबित करना चाहता हूँ कि उस दिन उसने हमारी शादी के सर्टिफिकेट को ना फाड़कर सही डिसीजन लिया था। वैसे अभी दूसरी तरफ हम फेंग को देखते हैं जो कि इन्हें देखकर जल रहा था और उसे बहुत गुस्सा भी आ रहा था। वो अपने भाई से कहता है कि यूजे की फाइट जिससे भी हो उनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स निकालो और उन्हें यूजे को खत्म करने का कह दो।
अब यहाँ नीचे जब किंग यू उस स्टोन पर हाथ रखती है तो हमें पता चलता है कि वो स्पिरिचुअल फेस मैसिज्म के लेवल एट पर है। अभी ये देखकर सभी हैरान थे क्योंकि किंग यू अभी सिर्फ़ अठारह साल की है। अब यहाँ तियान जैन मैनर के डिसाइपल्स को बुलाया जाता है। अभी जब लिटिल जी स्टोन को टच करता है तो पता चलता है कि वो स्पिरिचुअल फेस मासिज्म के लेवल सिक्स पर है। अब ये देखने के बाद सभी डिसाइपल्स और ज़्यादा हैरान हो चुके थे, क्योंकि लिटिल जी की एज बहुत कम है, जबकि वहाँ कई उससे ज़्यादा एज के डिसाइपल्स भी अभी तक स्पिरिचुअल फेस मासिज्म पर पहुँचे ही नहीं है। अब इसके बाद तियान जियान मैनर के ही दूसरे डिसाइपल फेंग यू की बारी आती है और जब वो उस स्टोन को टच करता है तो सब और ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो अभी अर्थ फेस मासिज्म के लेवल थ्री पर है। ये देखकर डिसाइपल्स के साथ साथ यहाँ सभी सेक्ट के मास्टर भी हैरान थे। वैसे इसके बाद अब फाइनली वहाँ पर यूजे को बुलाया जाता है। सभी ये देखकर शौक कि रॉयल फैमिली के सिर्फ़ एक ही कल्टीवेटर पार्टिसिपेट कर रहा है। वैसे अब जब यूचे उस स्टोन को टच करता है तो पता चलता है कि वो असल में ट्रू फेस मासिज्म के लेवल टेन पर है। ये देखकर सभी डिसाइपल्स ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे थे, क्योंकि अभी तक जितने भी डिसाइपल्स यहाँ आए थे, उन सभी का लेवल यूचे से ज़्यादा ही था। सभी यहाँ उस पर हंस रहे थे, इसलिए मिस यू को यूचे के लिए बुरा लग रहा था। पर अब इसके साथ ही यहाँ सभी के लेवल चेक हो चुके थे, इसलिए इसके बाद उन्हें एक एक टोकन दिया जाता है और बैटल स्टार्ट करने की अनाउंसमेंट की जाती है। सब डिसाइपल्स को आपस में बैटल करने के लिए उनकी नंबर प्लेट से डिसाइड किया जाएगा। इसमें लेवल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता मतलब किसी की भी फाइट किसी के साथ हो सकती है। तो अब हम देखते हैं कि कई सारे डिसाइपल्स की फाइट शुरू हो गई थी। इसी दौरान यहाँ हम किंग यू को भी देखते हैं। जब उसका ओपोनेंट उसकी तरफ़ हमला करने के लिए आगे बढ़ रहा था तो उसे देखते हैं किंग यू तुरंत फ्रीजिंग ड्रॉप का यूज़ करते हुए उसे हवा में ही जमा देती है। उसकी इस टेक्निक को देखकर सभी लोग हैरान हो चुके थे और इस तरफ़ युआन बाओ भी सिस्टर की पार देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। अब तभी यूजे की नेम प्लेट भी ग्लो करने लगती है। इसका मतलब अब अगला मैच उसी का है, इसलिए अब वो तुरंत ही वहाँ एरिना में आ जाता है। अब उसकी फाइट यहाँ सदर्न सिटी के किंग यून नाम के डिसाइपल से होनी है। वहाँ कुछ डिसाइपल तो ये देखते हुए ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे और कह रहे थे कि अब तो यूजे फ़र्स्ट बैटल में भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा। दूसरी तरफ़ फेंग का भाई भी फेंग से कहता है कि ब्रदर यूजे क्विंग यू से नहीं बच पाएगा, इसलिए अब आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब वहाँ यूजे का पहला मैच स्टार्ट होता है। अभी क्विंग यून यूजे से कह रहा था कि तुम बहुत अनलकी हो, जो तुम्हारी पहली फाइट ही मुझसे हो रही है। लेकिन अब इस बात पर यूजे ज़्यादा ध्यान नहीं देता और हमला करने को कहता है, जिससे किंग यून को गुस्सा आ जाता है और वो तुरंत ही आगे बढ़ते हुए अपनी एनर्जी को रिलीज़ कर कर अपनी तलवार सीधा यूजे की गर्दन की तरफ़ चलाता है। अभी यूजे ये देखकर समझ चुका था कि क्विंग यून उससे लड़ नहीं रहा, बल्कि वो उसे जान से मारने की कोशिश कर रहा है। इसलिए ये देखते हुए यूजे तुरंत पहले उसके अटैक को डॉज करता है और झुकते हुए उसके चेस्ट पर अपनी कोनी मारकर उसकी एनर्जी को सील कर देता है। इससे अब क्विंग यून वही नीचे गिर गया था और अब वो अपनी एनर्जी को भी यूज़ नहीं कर पा रहा था, इसलिए उसे हार माननी पड़ती है।
ये देखकर सभी हैरान थे। दूसरी तरफ फेंग अपने भाई से कह रहा था कि तुम ये किस कचरे को उठा लाए। इस पर उसका भाई कहने लगता है कि ब्रदर आप चिंता मत कीजिए, ये बस पहला मैच था, अभी बारह मैच है और वैसे भी हमेशा तो यूचे का अलग काम नहीं कर सकता ना। अभी यहाँ नीचे यूचे क्विंग यून से कह रहा था कि तुमने मुझे जान से मारने की कोशिश की, इसका मतलब जरूर तुम ऐसा किसी के कहने पर कर रहे होगे। अब मैं ये तो नहीं जानता कि वो कौन है, लेकिन उसे जाकर ये जरूर बता देना कि मैं उसके चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूँ। अगर उसमें दम है तो मुझे हरा कर दिखाए। अब इसके बाद यहाँ से सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि अब रात हो चुकी थी, इसलिए बैटल को रोक दिया जाता है। अभी जब यूचे और बाकी सभी वापस रेस्ट के लिए जा रहे थे, तभी रास्ते में उसकी मुलाकात आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस के सभी डिसाइपल से होती है। यहाँ क्विंग यू और यूचे भी थी। अभी युआन बाओ तो अपने सिस्टर को देखकर तुरंत ही वहाँ आगे आ गया था। अब क्विंग यू उससे पूछती है कि क्या रॉयल फैमिली के साथ तुम भी आए हो, जिस पर युआन बाओ कहता है कि हाँ मैं भी आया हूँ और मेरे साथ ब्रदर इन लॉ भी आए हैं। ये सुनकर क्विंग यू हैरान हो जाती है। उसे पहले लगा नहीं था कि वो लड़का सच में यूचे है। अब यहाँ यूचे भी आगे आता है और क्विंग यू से उसका हाल चाल पूछता है, जिस पर क्विंग यू कहती है कि वो अच्छी है। तभी एक दूसरी डिसाइपल आगे आते हुए कहने लगती है कि हमें पहले नहीं पता था कि तुम क्विंग यू के हस्बैंड हो, लेकिन अब तुम एक बात ध्यान रखना, तुम यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं करोगे जिससे क्विंग यू को शर्मिंदा होना पड़े। इस पर यूचे प्रॉमिस करता है कि क्विंग यू और बाकी सभी को इस चीज की टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अब यूचे सभी से चलने को कहता है, जिसके बाद वो सभी वहाँ से चली जाती हैं और यहाँ क्विंग यू भी युआन बाओ से अपना ख्याल रखने को कहकर वहाँ से चली जाती है। अभी उसे जाता देख यूचे मन में सोच रहा था कि क्विंग यू अब पहले से और भी ज्यादा खूबसूरत हो चुकी है और शायद अब वो पहले से ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। इसके बाद अब वो भी वहाँ से चला जाता है और अब अगले सीन में हम देखते हैं जहाँ फिर से फाइट स्टार्ट हो चुकी थी। एक मैच के दौरान अभी यूचे की फाइट किंग कॉन्ग सेक्ट से आए हुए टोंग नाम के डिसाइपल से हो रही थी। कहा जाता है कि इस लड़के की बॉडी लोहे की तरह स्ट्रांग है और इसलिए वहाँ फेंग का भाई उससे कह रहा था कि ब्रदर अब टेंशन करने की बिल्कुल बात नहीं है, टोंग यूचे को जान से नहीं भी मार पाया तो भी कम से कम उसके हाथ पैर तो तोड़ ही देगा। अब यहाँ फाइट के दौरान एरिना में यूचे टोंग से कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारी बॉडी लोहे की तरह मजबूत है, अब तो मैं भी देखना चाहता हूँ कि तुम मेरे पंच के सामने कितनी देर तक टिक पाते हो। अब इस बात पर टोंग को गुस्सा आ जाता है और वो तुरंत अपनी पूरी बार लगाकर यूचे पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। अभी वो यूचे को पंच करने वाला था, लेकिन इसके पहले यूचे उसके हाथ पर पंच करता है, जिसकी वजह से टोंग की जो मैजेस्टिक एनर्जी थी वो वहीं ब्रेक हो जाती है और साथ ही साथ टोंग के हाथ की हड्डी भी टूट जाती है। इस वजह से अब वो एक हाथ यूज नहीं कर पा रहा था और अब इस चीज का फायदा उठाते हुए यूजे एक के बाद एक उसे पंच करना शुरू कर देता है और इस वजह से टोंग वहीं नीचे गिर गया था। और अब यूजे फाइनली उस पर बहुत पावरफुल पंच करने वाला था, पर उससे पहले ही टोंग हार मान लेता है और इसी के साथ अब बैटल भी यूजे ने बहुत ही आसानी से जीत लिया था, जिस वजह से वहाँ फेंग को और ज्यादा गुस्सा आ रहा था। इसके बाद हमें और भी लोगों की फाइट दिखाई जाती है, वैसे लास्ट में हम यूचे को देखते हैं, जिसकी फाइट अभी स्काई बर्निंग सेक्ट के एक डिसाइपल से हो रही थी। इस वक्त फेंग को बहुत ज्यादा उम्मीद थी, पर यूचे इस डिसाइपल को भी एक ही अटैक के साथ हरा देता है, जिस वजह से फेंग फिर से बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाता है। दूसरी तरफ एल्डर लिंग वो अनाउंस करते हैं कि यूचे ने पूरे 12 मैच लगातार जीत लिए हैं, जिस वजह से अब उसे सेकंड राउंड के लिए सिलेक्ट किया जाता है। अब ये सुनकर यहाँ मिस यू, मास्टर केन और युआन बा तीनों ही बहुत ज्यादा खुश थे। दूसरी तरफ मास्टर लिंग अभी कह रहे थे कि ये लड़का सच में कमाल का है, इसकी कल्टीवेशन अभी बहुत कम लेवल पर है, लेकिन इसकी फिजिकल स्ट्रेंथ बहुत ही ज्यादा है, इस वजह से इसने लगातार 12 डिसाइपल्स को हरा दिया। इस तरफ जब यूचे वहाँ मिस यू और बाकियों के पास आता है तो अभी वो सभी बहुत ज्यादा खुश थे। अब तभी यूचे वहाँ स्काई बर्निंग सेक्ट की तरफ देखता है, जहाँ फेंग इस वक्त बहुत गुस्से में था और अब उसे और चिढ़ाने के लिए यहाँ आकर यूचे मिस यू से कहता है कि वो अब सेकंड राउंड में पहुँच चुका है, इसके लिए उसे इनाम तो मिलना ही चाहिए। जिस पर मिस यू शर्माते हुए कहती है कि तुम्हें क्या चाहिए, जिस पर यूचे अपना गाल आगे करता है, जिसके बाद मिस यू उसके गाल पर किस करती है और वहाँ फेंग इससे और ज्यादा जल भुन जाता है। और वैसे अभी युआन बाओ यूचे और मिस यू को ही देख रहा था, इसलिए मास्टर केन उस पर चिल्लाते हुए उसे वहाँ से दूर ले जाते हैं। वैसे अब सेकंड राउंड में यूचे की फाइट उन्हें डिसाइपल्स के साथ होगी, जिन्होंने बारह-बारह डिसाइपल्स को हरा दिया है। इस वजह से मिस यू को अभी यूचे की बहुत चिंता हो रही थी। वो यूचे से कहती है कि देखो, तुम्हें प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, हमारे 12 मैचेस बहुत अच्छे गए हैं, जिस वजह से अगर तुम टॉप 100 में नहीं भी आते तो भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। इस पर यूचे उससे कहता है कि उसे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, वो खुद को संभाल लेगा। और इसके बाद अब वो तुरंत ही वहाँ एरिना में आ जाता है। यहाँ अभी उसकी लड़ाई ली ज़ैनतियान नाम के एक डिसाइपल से होने वाली थी, जिसके पास दो बड़े-बड़े हैमर्स हैं। दूसरी तरफ अभी फेंग का भाई उससे कह रहा था कि यूचे किसी भी कीमत पर इस ली ज़ैनतियान को नहीं हरा सकता, क्योंकि ये स्पिरिचुअल फेस मासिज्म के लेवल 6 पर है। अब यहाँ ली ज़ैनतियान यूचे से कहता है कि लड़के, अब तुम और अपने लक की वजह से नहीं जीत सकते, लेकिन इस पर यूचे उसे कोई जवाब नहीं देता और लड़ने के लिए बुलाता है, जिसके बाद ली ज़ैनतियान उस पर हमला करने आगे बढ़ता है। यहाँ पर वो अपने दोनों हैमर का यूज कर रहा था, लेकिन यूचे बस उन्हें पंच करते हुए हटा रहा था। साथ ही अब वो अपनी पूरी पावर से यहाँ ली ज़ैनतियान को पीछे की तरफ भी हटा देता है, जो देखकर सभी लोग बहुत ही ज्यादा हैरान हो गए थे और खुद ली ज़ैनतियान भी ये देखकर हैरान था, मगर उसे अब और ज्यादा गुस्सा भी आ रहा था। वो कह रहा था कि लगता है कि तुम मुझे नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन तैयार हो जाओ क्योंकि मैं अब तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। यहाँ वो अपनी एनर्जी रिलीज करते हुए फिर से अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। आगे बढ़ते हुए उसने अपनी सेक्ट की स्पेशल टेक्निक का भी यूज किया था, जिसकी वजह से उसके हैमर से अभी थंडर लाइटनिंग निकल रही थी। लेकिन ये देखकर यूचे तुरंत ही थोड़ा पीछे आ जाता है और अपनी हेवी स्वॉर्ड को निकालते हुए उस लाइटनिंग को वहीं रोक देता है। साथ ही वो कहता है कि तुम्हारा ये अटैक सच में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, लेकिन अब मेरे अटैक की बारी है। और इतना कहते हुए वो अपनी हेवी स्वॉर्ड को लेकर आगे बढ़ता है।
ये देखकर ली जेन तियान भी यहाँ अपने हैमर से उसके ऊपर हमला करता है, लेकिन अब उसके अटैक करने से पहले ही यूजे अपनी तलवार से उसके दोनों हैमर को तोड़ देता है और इसी वजह से ली जेन तियान भी वहाँ से दूर फेंक जाता है। अब यहाँ यूचे उसके पास आकर उससे पूछता है कि क्या तुम अभी भी लड़ना चाहते हो, जिस पर ली जेन तियान कहता है कि नहीं, मैं हार मानता हूँ। अब ये देखकर वहाँ पर हर कोई बहुत ज्यादा हैरान हो गया था, क्योंकि यूचे ने ट्रू फेस मैसिज्म पर होते हुए भी एक स्पिरिचुअल फेस मैसिज्म के कल्टीवेटर को हरा दिया है। अब इस तरफ अभी फेंग को और ज्यादा गुस्सा आने लगा था और वो गुस्से में अभी अपने भाई को ही देख रहा था। वैसे इसके बाद हमें यूचे की कई सारी फाइट्स दिखाई जाती हैं, जिनके दौरान यूचे एक एक कर कर सभी कल्टीवेटर्स को हरा रहा था, जो कि पहले वाले से भी ज्यादा ताकतवर थे। अब लास्ट में एल्डर लिंग वो अनाउंस करती हैं कि रॉयल फैमिली ने, मतलब यूचे ने टोटल 15 कल्टीवेटर्स को सेकंड राउंड में हरा दिया है, इसलिए उसे अब सेकंड राउंड से सीधा नॉकआउट राउंड के लिए सिलेक्ट किया जाता है। अब ये चीज सुनकर हर कोई हैरान था। यहाँ पर मास्टर केन बहुत ही ज्यादा खुश लग रहे थे और कह रहे थे कि यूचे ने कर दिखाया, मुझे यकीन नहीं होता कि वो टॉप 32 में पहुंच चुका है। वहाँ मिस यू भी कह रही थी कि फादर, काश आप यहाँ पर होकर यूचे को लड़ते हुए देखते, हमारी रॉयल फैमिली की इज्जत फिर से लौटने लगी है। वहाँ मास्टर लिंग भी अभी यूचे की तारीफ करते हुए कह रहे थे कि इस लड़के में कुछ तो खास बात है। दूसरी तरफ अभी फेंग का भाई बहुत हैरान था, लेकिन अब फेंग उससे कहता है कि कोई बात नहीं, अब मैं उम्मीद करता हूँ कि यूचे एक भी राउंड ना हारे, क्योंकि अब मैं खुद उसे अपने हाथ से हराऊंगा और सबक भी सिखाऊंगा। इसके बाद यहाँ से सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि अब फिर से रात हो चुकी थी और इस टाइम यूचे घर पर एक लेटर लिख रहा था अपने ग्रैंडफादर और लिंगजी के लिए, जिसमें वो लिखता है कि उसे सिटी छोड़े बहुत टाइम हो चुका है, लेकिन अब वो जल्द ही वापस सिटी में लौटेगा। अब जब वो ये सब लिख रहा था तभी वहाँ पर युआन बाओ गेट नॉक करता है। अब यूचे बाहर जाकर गेट खोलता है तो युआन बाओ उसे एक बॉक्स देते हुए कहता है कि मुझे क्विंग यू ने तुम्हें ये देने को कहा था। अब जब यूचे उस बॉक्स को ओपन करता है तो उसमें वही मेडिसिन थी जो उसने सीरीज के शुरुआत में किंग यू से मांगी थी। अब वो युआन बाओ से पूछता है कि क्विंग यू कहाँ है, जिस पर युआन बाओ कहता है कि सिस्टर वापस अपने रूम की तरफ लौट रही है। अब यूचे तुरंत ही वहाँ से भागता है और क्विंग यू को रोकता है। वो क्विंग यू से पूछता है कि वो आइस क्लाउड इमॉर्टल पैलेस में खुश तो है, जिस पर क्विंग यू हाँ करती है। अब यूचे कहने लगता है कि सिटी में मैंने तुम्हें हमारा जो मैरिज सर्टिफिकेट दिया था, क्या वो अभी भी तुम्हारे पास है? ये सुनकर क्विंग यू तुरंत ही उस सर्टिफिकेट को बाहर निकाल लेती है और यूचे को दे देती है। अब यूचे उससे पूछता है कि तुमने इस सर्टिफिकेट को अभी तक संभाल क्यों रखा है, जबकि तुम उसे फाड़ भी सकती थी। इस चीज पर क्विंग यू कहती है कि मैं इस सवाल का जवाब नहीं दे सकती। अब यूचे उससे पूछता है कि आखिर क्यों, तो क्विंग यू कहने लगती है कि तब मेरे मन में क्या चल रहा था मुझे नहीं पता, मैं वो सब भूल चुकी हूँ। अब यूचे उससे कहता है कि क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछ सकता हूँ, जिस पर क्विंग यू हाँ कर देती है।
तो अब यूजे पूछता है कि जब हम पहली बार मिले थे तब तुम किस लेवल पर थी? इस पर क्विंग्यू कहती है कि जिस लेवल पर तुम अभी हो मैं सेम उसी लेवल पर थी। उसका मतलब है कि अभी यूजे ट्रू फेस मासिज्म के लेवल टेन पर है, तो तब वो भी इतने ही लेवल पर थी। अब इतना कहते हुए वो बोलती है कि अब बहुत रात हो चुकी है और कल से फिर से मैचेस स्टार्ट होंगे, इसलिए तुम्हें अभी रिकवरी के लिए आराम करना चाहिए। अब इतना कहते हुए वो वहां से जाने लगी थी, लेकिन यूजे उसे रोकते हुए कहता है कि कल नॉकआउट राउंड में शायद हमारा भी बैटल हो सकता है, इसलिए मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर ऐसा हो तो तुम मुझ पर दया मत दिखाना। अब यहाँ इस बात पर क्विंग्यू कुछ नहीं कहती और वहां से चली जाती है।
यहीं पर खत्म हो जाता है।